Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to let's learn. Hopefully आप सभी बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। आज हम Piaget Vygotsky और कोहलबर्ग करेंगे, जो ऐसा कोई भी टीचिंग का एग्जाम नहीं है जहां पर टीचर्स का सिलेक्शन या टेट भी, जो आपका टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट भी है, देश भर में ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जहां टीचिंग की बात हो, Piaget Vygotsky Kohlberg ना पूछा जाए। तो समझेंगे, स्पेशली अगर हम बात सीटेट की कर रहे हैं तो कम से कम भी पाँच से छह नंबर में ये तीन थियरीज आती हैं। इंपॉर्टेंट है इनको समझना, क्योंकि अगर आप इन थियरीज को समझ लेते हैं तो, लेते हैं तो लगभग जितने भी आपके डेवलपमेंट या pedagogy के भी बहुत सारे क्वेश्चंस सॉल्व हो जाते हैं। और Piaget Vygotsky Kohlberg क्रक्स है एक तरह से आपके सिलेबस के अगर हम देखें। स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, what you feel connected with. कल छुट्टी रही, कल हमारा पावर कट जैसा कुछ प्रॉब्लम था, बार बार जो है इलेक्ट्रिसिटी कट था, और कुछ लोग इतने मजेदार हैं, मतलब उनको कमेंट में बस मजे लेने होते हैं। लेकिन हिमांशु मैम ने ना वो नहीं किया, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे नहीं किया, इसलिए बिजली कट गई है, है ना। तो खतरनाक लोग हैं, मतलब मेरे को कमेंट पढ़ते हुए हंसी आती है। मैं कल इन्फॉर्म कर रही थी तो मैंने देखा ऐसा भी कोई कमेंट है। तो इस तरह के अजीबो गरीब कमेंट्स चलते रहते हैं। और वैसे तो आप लोग पढ़ने के लिए आ ही गए हैं। स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। ईवीएस और मैथ्स pedagogy के नोट्स आपको जल्दी ही मिल जाएंगे। एक बार ये मैराथन खत्म होने दो और फिर हम आगे की कहानी शुरू करेंगे। आज हल्का सा फीवरिश महसूस हो रहा है बट काम चल जाएगा। और कुछ लोग कमेंट पे ध्यान देने से ज़्यादा कोशिश करें कि थियरीज समझें, इंपॉर्टेंट थियरीज हैं, इनमें दिमाग लगता है समझने में, बट एक बार समझ लेंगे तो हमेशा के लिए फ्री हो जाएंगे, क्योंकि ये सीटेट से लेके आपके केंद्रीय विद्यालय से लेकर के डी ट्रिपल एस बी से लेकर के जहाँ पे भी आप आगे एग्जाम्स देंगे वहाँ एज it is help करेंगे, क्योंकि इन थियरीज में ऐसा नहीं है कुछ और बना देगा कोई भी पेपर अलग से। और कुछ लोग जो कमेंट्स में इंटरेस्टेड है, वैसे ही हमारी निशा जी बैठी हुई हैं आज, क्योंकि इनको पोल तो लगाना नहीं है, क्वेश्चन तो है नहीं, तो थियरी चलनी है, तो इनको बैठ करके आराम से देखना है कि क्या चल रहा है कमेंट्स में। चलिए स्टार्ट करते हैं। और इसका एक नुकसान ये भी है, कोई भी अगर ज़रूरत से ज़्यादा ख़राब कमेंट अगर आएगा तो उसको हम टाटा बाय बाय भी करा सकते हैं, है ना। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर देंगे जैसे जैसे आप आते जाएंगे। ये रिचुअल है, डेली कहना ही होता है एक बार। और टेलीग्राम पर पीडीएफ, ये जितने भी नोट्स हैं इंपॉर्टेंट है ना, पचास पेज के नोट्स हैं सीडीपी के, जो आपको हर पेपर के लिए पढ़ के जाने हैं, फ्री नोट्स हैं, आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। और Telegram channel let's learn squad, किसी भी फेक चैनल से नहीं जुड़ना है। अच्छा, मैंने एक दो मेल और देखे आ, कल में और परसों में कि कई लोगों को लग रहा है कि अभी तैयारी शुरू किया, किसी के बीएड के एग्जाम खत्म हुए मान लीजिए, तो क्या आपसे तैयारी हो जाएगी सीटेट की? बिल्कुल हो जाएगी। मैराथन सेशन सिर्फ, और उसके साथ साथ क्या करना है, उसके साथ साथ आपके जो भी नोट्स आपको मिले हैं वो पढ़ लीजिए, पेपर नहीं रुकेगा। ठीक, तो Piaget से शुरुआत करते हैं। Piaget Vygotsky Kohlberg, तीनों को डिटेल में समझेंगे। बहुत सारी कंफ्यूजन और गलत चीजें या भ्रांतियां हम इन तीनों थियरीज के बारे में, स्पेशली Piaget और वाइगोत्स्की के बारे में बना लेते हैं, वो आपकी क्लियर होंगी। इसके अलावा अगर आप केंद्रीय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो करियर पर बैच जो है आपका भी लाइव है, आप एडमिशन ले सकते हैं। उदय सर ने सारी डिटेल्स आपको दे दी होंगी होपफुली। और जो लोग ऑफलाइन क्लास की हम लोग बात कर रहे थे ना, तो ऑफलाइन क्लास इस संडे होगी दिल्ली में, एड्रेस आपके साथ कल मैं शेयर कर दूंगी।
संडे मतलब 11 दिसंबर को, और एक बजे से चार बजे तक, हो सकता है छह बजे तक भी चले, डिपेंड करता है क्या कहानी रहेगी, तो वो सेशन आपका रहेगा। तो आप लोग बिल्कुल जितने भी लोगों को अलग अलग जगह से आना है वो बिल्कुल अपनी कुर्सी की पेटी बांध के उड़ान भर सकते हैं दिल्ली की तरफ, या दिल्ली से जिन लोगों को आना है वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो वो क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है ऑनलाइन में आप कितनी भी कोशिश कर लो सारे डाउट कोई नहीं ले सकता, तो ऑफलाइन में कोशिश करेंगे कि आपके डाउट्स की भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। आप लोग आ जाइए, ये शेयर जरूर कर दीजिएगा सेशन, क्योंकि ये कल होना था तो ऐसा हो सकता है कि नोटिफिकेशन ना जाए इसकी। ठीक, स्टार्ट करते हैं आज की कहानी, पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग। अच्छा, इसमें एक चीज ध्यान रखनी है, हमने डेवलपमेंट के समय पे एक वर्ड पढ़ा है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, यानी संज्ञानात्मक विकास। दोनों ने थियरी जो है वो संज्ञानात्मक विकास की ही दी है, चाहे वो पियाजे हो चाहे वो वाइगोत्स्की हो। कोहलबर्ग की नैतिक विकास की थियरी है वो डिफरेंट हो जाएगा आपका मॉरलिटी, ठीक है, वो सोशल डेवलपमेंट से जुड़ा हुआ है। ये दोनों कॉग्निटिव यानी हमारे संज्ञानात्मक विकास से जुड़े हुए हैं। संज्ञानात्मक विकास क्या है? हमारा बौद्धिक विकास, हमारी बुद्धि का विकास, हमारी मेंटल स्किल्स यानी मानसिक क्षमताओं का विकास, हमारा सोचना, समझना, तर्क करना, पूछना, मतलब जितनी भी चीजें दिमाग से होती हैं, thinking, reasoning, problem solving, decision making, attention, memory, perception, जो भी काम आप दिमाग से कर सकते हैं वो सब जो है संज्ञान के अंदर आता है, जिसके बारे में पियाजे ने एक थियरी दी है और जिसके बारे में वाइगोत्स्की ने एक थियरी दी है। पियाजे की अगर हम बात करें तो इन्होंने स्टेजेस और एलिमेंट्स पे बात की है, वाइगोत्स्की ने कोई भी स्टेजेस नहीं दी हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है कि वाइगोत्स्की क्या कहते हैं, विकास को कॉन्टिन्यूस यानी सतत मान, मानते हैं। सीटेट में पहली बार पूछा गया, हालांकि हम ये पहले से ही डिस्कस करते थे। तो वाइगोत्स्की क्या है, कॉन्टिन्यूस मानते हैं वाइगोत्स्की डेवलपमेंट को, पियाजे डिसकॉन्टिन्यूस मानते हैं। ये सबसे पहली बात हुई। ठीक, पियाजे की थियरी का नाम ही पियाजे's कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, यानी पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। एक नंबर में क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है। और जो वाइगोत्स्की की थियरी का नाम है वो संज्ञानात्मक विकास नहीं है, बट इन्होंने बात संज्ञानात्मक विकास की ही की है। इनकी थियरी का नाम है सोशियो कल्चरल अप्रोच, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत या परिप्रेक्ष्य। लेकिन आपको याद रखना है कि थियरी किसकी है, संज्ञानात्मक विकास की ही है। स्टार्ट करते हैं पियाजे से, और पियाजे जो हैं बहुत फेमस हैं आप लोगों के बीच, है ना। कई लोगों ने तो पेजेस बनाए हुए हैं, कमेंट्स में कई लोग कमेंट करते हैं पियाजे चचा स्विट्जरलैंड वाले। तो ये स्विस मनोवैज्ञानिक थे। मनोवैज्ञानिक क्या, ये साइकोलॉजिस्ट भी थे, बायोलॉजिस्ट भी थे, इन्होंने इंटेलिजेंस पे भी काम किया अल्फ्रेड बिने और थियोडोर साइमन जैसे लोगों के साथ। बहुत डिफरेंट डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने काम किया। अपने आप में एक प्रोडिजी जिसको हम बोलते हैं, बहुत ही कम उम्र में पीएचडी वीएचडी पेपर वेपर इन्होंने पब्लिश किए, तो खतरनाक इंसान हम कह सकते हैं। अब तो ऐसे लोग खैर मर के भी नहीं मरते हैं, मतलब जीवित ही मानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं संज्ञानात्मक विकास पियाजे। मतलब पंद्रह सोलह साल में इनके पेपर वेपर और दुनिया भर की चीजें पब्लिश हो गई थी। पियाजे's कॉग्निटिव डेवलपमेंट या पियाजे's कॉग्निटिव डेवलपमेंट थियरी, पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। ठीक है बात, कोई दिक्कत नहीं है। कोई कह रहा है अगर आपके सिर्फ नोट्स ही पढ़ रहे हैं तो एक सौ दस आ जाए, अभी तो और भी नोट्स और बाकी हैं, तो सोचो क्या होने वाला है। अभी धीरे धीरे चीजें बढ़िया बनेंगी। देखिएगा बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल सुकून से चलेंगे क्योंकि मैं इन डेप्थ इसीलिए चल इसीलिए लेकर के चल रही हूँ क्योंकि अभी पेपर कॉन्सेप्चुअल है। आप दस चीजें एक एक बार पढ़ें, इससे ज्यादा जरूरी है कि आप एक चीज कम से कम भी दस बार रिवाइज करें। पियाजेज कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत पियाजे के द्वारा दिया गया। संज्ञान का मतलब सिंपल है, थिंकिंग, रीजनिंग, जितनी भी चीजें दिमाग से होती हैं। कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट आपके संप्रत्यों का विकास, संप्रत्य कहाँ हाथों में बन रहे हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई कर्णम मलेश्वरी के बारे में बताइए, तो ये एक तरह का कॉन्सेप्ट है जो आपके दिमाग में है, आपके स्कीमा में होगा, कहीं ना कहीं आपके ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में होगा, ब्रेन के एग्जिस्टिंग नॉलेज में कहीं पे रखा हुआ होगा। तो कॉन्सेप्ट कहाँ बनेगा, हाथों में नहीं, दिमाग में, ठीक। तो कॉन्सेप्ट का डेवलपमेंट भी, संप्रत्यों का निर्माण कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर ही आता है। लैंग्वेज भी कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर ही आती है। दूसरे शब्दों में एक बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की चार स्टेजेस किसने दी हैं, यानी बौद्धिक विकास के चार चरण किसके द्वारा दिए गए हैं। सिंपल आंसर है पियाजे के द्वारा। क्लियर है बात, कोई दिक्कत परेशानी? पियाजे क्या थे, एक स्विस साइकोलॉजिस्ट थे, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है बट आपको पता होना चाहिए कि भैया एक स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे और इनको जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट भी कहा जाता है। यानी एक एपिस्टेमोलॉजी होती है फिलोसफी की एक ब्रांच कि नॉलेज कैसे बनती है, उस पर वो ज्ञान मीमांसा कहते हैं जिसको हम। तो इन्होंने कहा जेनेटिक्स के थ्रू हम नॉलेज या ब्रेन को डेवलप कर रहे हैं कहीं ना कहीं, यानी हेरिडिटी को बहुत ज्यादा महत्व दिया है, है ना। हेरिडिटी मतलब हमारी बायोलॉजी, हमारी जैविकता, हमारी आनुवांशिकता के जो जीन्स हैं एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जो ट्रांसफर हो रहे हैं वो हमारे संज्ञान के विकास या हमारे विकास में बहुत ही अहम भूमिका निभाते हैं। जबकि वाइगोत्स्की ने आपके जेनेटिक्स को या हेरिडिटी को उतना महत्वपूर्ण, बायोलॉजी को एक तरह से इग्नोर कर दिया गया। ये उनके उनका एक क्रिटिसिज्म भी है, ठीक है ना। चीजें कनेक्ट करते हुए पढ़ना है, अदरवाइज तो आप रट्टे लगाते रह जाएंगे और रट्टे से पेपर में बहुत मुश्किल से क्वेश्चन सॉल्व हो पाएंगे, ठीक है। समझते हैं, अगर हम बात करें कि बच्चों को क्या कहा इन्होंने, लिटिल साइंटिस्ट कहा, यानी नन्हे वैज्ञानिक हैं बच्चे। वैज्ञानिक क्या करते हैं, बहुत क्यूरियस होते हैं हर चीज को लेकर के, जो भी चीजें उनके एनवायरनमेंट में हो रही होती हैं, जिस भी प्रॉब्लम को वो सॉल्व कर रहे होते हैं, बहुत जिज्ञासु होते हैं, क्वेश्चनिंग माइंडसेट होता है, इंक्वायरी करते हैं, एक्सप्लोरर्स होते हैं, है ना। डोरा द एक्सप्लोरर नहीं, नॉर्मल एक्सप्लोरर होते हैं जो अन्वेषण करें, है ना, जो खोज करें, डिस्कवरी करें आसपास, ठीक। तो एक्सप्लोर करते हैं। बच्चे क्या हैं, नन्हे वैज्ञानिक हैं, यानी छोटे वैज्ञानिक हैं। उनको आप बॉटल दे दो उसको भी तोड़ फोड़ के, मुझे याद है बचपन में एक पेन मिला था, ये कहानी शायद मैंने डिटेल में सुनाई हुई है आपको कभी। तो पेन मिला था तो मैंने वो वैसे टिक टैक वाला पेन था और बड़ा अच्छा पेन था वो, पहली बार अच्छा सुंदर सा पेन मैंने लिया था उस तरह का। और कुछ देर बाद मैंने उसको रेत वेत में और इधर उधर खोल खाल के पता नहीं उसका क्या बन गया था, वो चल नहीं पाया था, मुझे दुख हुआ था। लेकिन मेरी डिस्कवरी उस समय पे हो गई होगी, मैं एक लिटिल साइंटिस्ट थी, आप सभी भी रहे होंगे बचपन में, छोटी सी बात है जिसको आप याद रख सकते हैं। तो उन्होंने कहा नन्हे वैज्ञानिक हैं, लिटिल साइंटिस्ट हैं।
इसका मतलब क्या हुआ, एक्टिव कंस्ट्रक्टर्स ऑफ नॉलेज हैं, एक्टिव एक्सप्लोरर्स हैं एनवायरनमेंट के, सक्रिय निर्माता हैं, यानी वो सक्रिय हैं ना कि निष्क्रिय। पैसिव वर्ड एकदम नेगेटिव है। जो भी बात बच्चे को सेंटर में रख के करेंगे, जैसे कि पियाजे हैं, बच्चे को सेंटर में रखते हैं, कहीं ना कहीं उसकी एक्टिविटीज को सेंटर में रखते हैं, तो पैसिविटी तो दूर दूर तक नहीं रहेगी। बहुत ही ज्यादा नेगेटिव वर्ड है पूरे एग्जाम के लिए आपके। तो निष्क्रिय तो हो नहीं सकते बच्चे के बस बैठे हुए हैं और टीचर कुछ कुछ सुना रहे हैं और नींद आ गई, एक नींद ले ली, खाना खा लिया, लंच कर लिया, साथ में बैठे बैठे क्लास में सब कुछ कर लिया, बस पढ़ नहीं रहे। ऐसा नहीं है, बच्चे क्या है, सक्रिय हैं, वो एक्टिवली इन्वॉल्व हैं क्लासरूम में या दुनिया में, तो वो ज्ञान के सक्रिय निर्माता हैं, वो अपने ज्ञान का निर्माण एक्टिविटी करके कर रहे हैं दुनिया में। इतनी बात क्लियर है हमें। ये छोटी छोटी बातें हैं। एक्टिव कंस्ट्रक्टर्स हो गए, बिल्डर्स ऑफ नॉलेज उनको कहा, ज्ञान के सक्रिय निर्माता। इंग्लिश में, हिंदी में कई शब्द इसको लेकर के हैं। ठीक, छोटी सी बात है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मैं फिर से रिपीट करूंगी एक बार, कोई जल्दी नहीं है। पियाजे को अगर अच्छे से समझ लिया, वाइगोत्स्की भी अच्छे से समझ में आ जाएंगे, कोलबर्ग तो अपने आप में अलग चीज हो जाती है। तो पियाजे ने, वैसे तो उन्होंने मॉरल डेवलपमेंट पे भी काम किया था, बट वो थियरी कंप्लीट नहीं थी तो जनरली पूछी नहीं जाती बहुत बार। तो कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी संज्ञानात्मक विकास, इसी को इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट कह रहे हैं। एक्टिव एक्सप्लोरर्स हैं एनवायरमेंट के, एक्टिव बिल्डर्स ऑफ नॉलेज हैं, लिटिल साइंटिस्ट हैं, ये सब बातें हम मान रहे हैं। और पियाजे क्या है, एक रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, रचनावादी हैं। तभी तो वो कह रहे हैं ना, बच्चा रचना करके सीखेगा, तो रचना करके कौन कहेगा सीखेगा, जो कंस्ट्रक्टिविज्म में, रचनावाद में विश्वास रखता होगा, है ना। पियाजे क्या है, रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, और वाइगोत्स्की क्या है, वो सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, वो समाज के द्वारा कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। ये बच्चे की इंडिपेंडेंट एक्टिविटीज के द्वारा, उसकी स्वतंत्र क्रियाओं के द्वारा ज्ञान के सृजन की बात करते हैं। ये डिफरेंस है मेन पियाजे और वाइगोत्स्की में। अगर हम कहें तो पियाजे एक कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, दो मिनट देकर के इसको समझेंगे, एक क्वेश्चन यहां से भी सीधा सीधा आता है। कंस्ट्रक्टिविज्म क्या है? अभी जब आप सीटेट कर लेंगे या कर चुके हैं जितने भी लोग, तो कंस्ट्रक्टिविज्म या स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी एक चैप्टर है, अगर आपने मेरी नोट्स की बुक भी देखी है, अभी आउट ऑफ स्टॉक है, आ जाएगी एक दो दिन में। तो कंस्ट्रक्टिविज्म आपने अगर देखा है तो हमने देखा है स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी है, यानी मनोविज्ञान के बहुत सारे संप्रदाय हैं कि भाई एक स्ट्रक्चरलिज्म हुआ, फिर उसके बाद और तरह तरह की चीजें आई, बिहेवियरिज्म हुआ, व्यवहारवाद, सबकी अपनी विचारधाराएं हैं। हर व्यक्ति होता है जैसे उसकी अपनी एक विचारधारा होगी, है ना। जैसे पॉलिटिकल पार्टीज के लोग बढ़ जाते हैं कि हम फलाने विंग से हैं, हम ठिकाने विंग से हैं, है ना। ये क्या हुआ, इसी तरह से अलग अलग स्कूल्स ऑफ थॉट हैं जो अलग अलग विचारधाराओं में विश्वास रखते हैं। उसी तरह से एक स्कूल है कंस्ट्रक्टिविज्म यानी रचनावाद, जो ये मानता है कि ज्ञान का जो निर्माण है, नॉलेज का जो कंस्ट्रक्शन है, वो रचना उसकी हो सकती है, उसको हम कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं एक्टिविटी करके। ये एक मेन थॉट है कंस्ट्रक्टिविज्म का। इसी के बेसिस पे आज का एजुकेशन सिस्टम बहुत हद तक निर्धारित है, आधारित है। अगर मैं कहूं एनसीएफ 2005 की जब आप बात कर रहे हैं, अपने आप में एक डॉक्यूमेंट है। अगर आप एनईपी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, ये सब हम कल करने वाले हैं, इसकी भी आप बात करेंगे तो ये भी किस पे आधारित है, रचनावाद पर ही आधारित है, क्योंकि ये बच्चे को एक्टिव रखने की बात करता है, ठीक। और इसमें टीचर क्या है, टीचर एक फैसिलिटेटर है, तो ऐसा नहीं है कि टीचर का कोई रोल नहीं है पियाजे के अकॉर्डिंग।
वो क्या है, एक सुविधादाता है। जैसे आप एक माली की तरह पौधे का ध्यान रखते हैं, बट पौधे को जबरदस्ती खींच के बड़ा नहीं कर देते। तो आप माहौल बनाने वाले व्यक्ति हैं, जहां जरूरत हो वहां बच्चे के लिए आप अवेलेबल हैं, फैसिलिटेटर हैं, सुविधादाता हैं। ये हम एनसीएफ में और डिटेल में जानेंगे। तो इस कंस्ट्रक्टिविज्म में भी अलग अलग थॉट के लोग हैं। जैसे पियाजे की अगर हम बात करें, ये भी कहते हैं बच्चा रचना करता है, और वाइगोत्स्की भी, लेकिन पियाजे कहेंगे ये रेडिकल हैं इस बात को लेकर के कि बच्चा स्वयं से एक्टिविटी करेगा अपने आसपास और नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करेगा। तो ये क्या हुए, रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म, रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट हो गए, ठीक है, रचनावादी। वहीं वाइगोत्स्की क्या है, वो सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट या सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट, यानी सामाजिक रचनावादी। वो कह रहे हैं समाज का, समाज की सहायता लेकर के ज्ञान का निर्माण बच्चा करेगा, ऐसा वाइगोत्स्की कह रहे हैं। इनको डिटेल में बिल्कुल जड़ से समझने की जरूरत है, अदरवाइज ऊपर ऊपर से अगर आप लाइन बाय लाइन रट लेंगे तो फिर फंसेंगे, ठीक। तो एक बात हमेशा याद रखिएगा, पियाजे उल्टा नहीं कहते हर बात जो वाइगोत्स्की कहते हैं, और जो वाइगोत्स्की कहते हैं, जो भी पियाजे कह रहे हैं उसका उल्टा वाइगोत्स्की नहीं कह रहे हैं। कई लोग क्या करते हैं, इस चीज को रट लेते हैं दिमाग में, और कई टीचर्स भी ऐसा बता देते हैं, तो ये एक दूसरे के दुश्मन नहीं है कि जो पियाजे ने कहा है उसका उल्टा कहा होगा वाइगोत्स्की ने। जैसे एक थॉट चलता है कि पहले थॉट आया या लैंग्वेज आई, यानी पहले विचार आई या विचार आया या भाषा आई, तो ऐसा मानते हैं पियाजे कि भाई पहले विचार आया। इसका ऑपोजिट वाइगोत्स्की बिल्कुल भी नहीं कहते हैं, वो ये नहीं कह रहे कि पहले लैंग्वेज आ गई बाद में विचार आया है। तो इस बात को ध्यान रखना है कि जब आप पियाजे और वाइगोत्स्की के बीच में अंतर ढूंढ रहे हो या उनको काट ढूंढ रहे हो, एक दूसरे की डिफरेंसेस ढूंढ रहे हो, तो बहुत सारी चीजें इनमें कॉमन है, बहुत ही लिमिटेड चीजें हैं जो डिफरेंट हैं, तो उस पर अभी हम आएंगे, ठीक है। तो ये एक बेसिक सी बात हो गई, और इसमें बच्चा जो है एक्टिव ही रहेगा कंस्ट्रक्टिविज्म। इनके अलावा ब्रूनर भी एक व्यक्ति हैं जो क्या है, सक्रिय मान रहे हैं बच्चों को, या वो भी कंस्ट्रक्टिविज्म की बात कर देंगे, ठीक है। चलिए समझते हैं आगे की कहानी। तो पियाजे रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट हो गए, अपने संज्ञान का निर्माण बच्चा एक्टिविटी करके करेगा। ये सिद्धांत हमें क्या बताता है कि जो मानसिक संज्ञानात्मक संरचना है, जो हमारा मेंटल स्ट्रक्चर्स बनते हैं, जिसको जिसके साथ आप पैदा हुए हैं, एक तरह से स्कीमा भी कह देते हैं इनको, कि हमारे ब्रेन में कुछ मानसिक संरचनाएं बनी हुई हैं जिसके साथ हम जन्म भी ले रहे हैं। आप देखते हैं बच्चा पैदा हुआ है, उसको आप छोटा सा बच्चा तीन महीने का भी आसपास आप कभी देखिएगा, आप उसको अपनी फिंगर भी देंगे वो ऐसे पकड़ लेगा, छोड़ना उसको हो सकता है ना आता हो, यानी ग्रास्पिंग जैसा जो स्कीमा है या कुछ सर्वाइवल स्कीमाज हमारे ब्रेन में होते हैं जब हम जन्म लेते हैं तब से ही। या फिर सकिंग की अगर हम बात कर रहे हैं कि बच्चे को आप दूध पिलाना, ऐसे थोड़ी ट्रेनिंग दी है आपने कि दूध कैसे पीना है, आपने थोड़ा बहुत उसको बस हल्का सा मूव किया और वो दूध पीना सीख जाता है, बचपन से फीड करना सीख जाता है। तो कुछ स्कीमा सर्वाइवल के लिए हमारे ब्रेन में पहले से होते हैं, हमारे सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स में कहीं ना कहीं होते हैं। स्कीमा क्या है? ये सिंपल मानसिक संरचना है, संज्ञानात्मक संरचनाएं हैं, एग्जिस्टिंग नॉलेज है जो ब्रेन में आपकी संरचना बनी हुई है। आप मुझे पहचान पा रहे हैं क्योंकि आपके ब्रेन में एक स्कीमा है मुझे लेकर के।
ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी। पंद्रह साल की उम्र तक अधिकतम विकास जो है संज्ञानात्मक पक्ष में हो जाएगा, ऐसा पियाजे कह रहे हैं। इनकी जो स्टेजेस हैं वो जन्म से शुरू होकर के पंद्रह साल पे खत्म हो जाती हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि पंद्रह साल के बाद विकास होना बंद हो गया, लेकिन ये पंद्रह साल तक की ही उम्र का विश्लेषण दे रहे हैं। और जो सिलेबस है आपका, ज्यादातर चीजें इन पे आधारित हैं। आप देखते हैं कि एज के अकॉर्डिंग सिलेबस डिजाइन होता है। ऐसा तो नहीं है कि सेवंथ क्लास का बच्चा है तो आपको पता होता है कि यार इस उम्र का बच्चा होगा, कहीं चौदह साल के आसपास, बारह साल के आसपास, तेरह साल के आसपास का बच्चा होगा, तो उसकी जो मेंटल एबिलिटीज होंगी उसके हिसाब से आपको एनसीईआरटीज में भी एग्जाम्पल्स मिलते हैं, उसकी एज को ध्यान में रख करके बनाई जा रही हैं किताबें। तो एज को ये महत्वपूर्ण मानते हैं, हेरिडिटी को ये महत्वपूर्ण मानते हैं, ठीक। और पंद्रह साल तक मैक्सिमम डेवलपमेंट यहाँ पे हो जाएगा। अब क्योंकि इन्होंने स्टेजेस में तोड़ दिया है विकास को, इसीलिए कि भाई चार स्टेजेस मान लीजिए दी हैं, चार स्टेजेस इन्होंने दी हैं, तो पहली स्टेज में इतना विकास, ये क्षमताएं आ गई, उससे ऊपर थोड़ा और हुआ, फिर और हुआ, और मैक्सिमम डेवलपमेंट आपका पंद्रह साल तक हो गया संज्ञान संज्ञान का। उसके बाद तो आप डेवलप करते रहेंगे। इसीलिए इन्होंने विकास को अनिरंतर यानी डिसकंटिन्यूअस बताया है। जो व्यक्ति स्टेजेस की बात करेगा, जो व्यक्ति चरणों में बांट करके विकास की बात करेगा, वो कहीं ना कहीं डिसकंटिन्यूअस तो मान ही रहा होगा। जनरली हम क्या पढ़ते हैं, development is a continuous process, यानी सतत प्रक्रिया है। लेकिन जब हम बात पियाजे की कर रहे हैं, क्योंकि ये सब्जेक्ट जो है आपका मनोविज्ञान है या बाल विकास है, ये मैथ्स नहीं है कि टू प्लस टू हमेशा फोर ही होगा, है ना। तो ये डिसकंटिन्यूअस कैसे होगा? कॉन्टिन्यूअस भी है डेवलपमेंट, डिसकंटिन्यूअस भी है। ज्यादातर जो लोग हैं वो ये मानेंगे कि विकास एक कॉन्टिन्यूअस प्रक्रिया है, लेकिन जब हम पियाजे की बात कर रहे हैं तो इन्होंने डिसकंटिन्यूअस माना। क्यों? क्योंकि स्टेजेस में तोड़ तोड़ के बात कर रहे हैं कि इस स्टेज में इतना, फिर इसमें इतना, फिर इसमें इतना, यानी असतत है जो विकास की प्रक्रिया है पियाजे के अनुसार। इसका उल्टा है वाइगोत्स्की कहते हैं कॉन्टिन्यूअस है, क्योंकि उन्होंने किसी एज या स्टेज की बात नहीं की है। ठीक, कलेक्टिव मोनोलॉग नाम की एक चीज है, तीन से पांच वर्ष में आती है, प्री ऑपरेशनल स्टेज, अभी आप आगे पढ़ेंगे, इस पे क्वेश्चन इस बार पूछा हुआ है। सामूहिक एकालाप, यानी बच्चे, सारे बच्चे आपस में बैठे हुए हैं और सब कुछ कुछ बातें कर रहे हैं, कोई किसी से बात नहीं कर रहा, बट सब बोल रहे हैं एक साथ। जैसे पूरा स्कूल मान लीजिए दो एकम दो, दो दूनी चार गा रहा हो, तो वो कलेक्टिव मोनोलॉग है, कोई किसी से बात नहीं कर रहा लेकिन आवाज सबकी आ रही है। पियाजे की अगर हम बात करें, इन्होंने चार स्टेजेस दी ही है, उससे पहले इन्होंने चार एलिमेंट्स दिए हैं जिसको कई लोग मिस कर जाते हैं, उस चक्कर में फिर ये थियरी कंप्लीट समझ में नहीं आ पाती। ठीक, फोर एलिमेंट्स दिए हैं इन्होंने डेवलपमेंट के। ये फोर स्टेजेस या चार चरण नहीं है, ये चार तत्व हैं जिनको महत्वपूर्ण माना पियाजे ने। क्या है ये तत्व हैं जो संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एम ई एस ई ये एक निमोनिक है, शॉर्टकट्स हैं जो हमने छोटी छोटी ट्रिक्स लगभग हर एक थियरी के लिए बनाई हुई हैं। और अभी यूट्यूब की दुनिया में या ऑफलाइन में भी ऐसा होता है, बहुत बार लोग आते हैं मीटअप वगैरह में, बहुत भरपूर यूज इसका लोग करते हैं। कई लोग क्रेडिट देते हैं let's learn को या मुझे, या कई लोग नहीं भी देते हैं, but how does it matter, अगर आपका फायदा हो रहा है, बाकी सारी चीजें सेकेंडरी हैं। ठीक, तो ये एम ई एस ई की जब हम बात कर रहे हैं, यानी ये क्या है, चार तत्व हैं।
फर्स्ट एम, जिसका मतलब है मैचुरेशन यानी परिपक्वता। इसको दूसरे शब्दों में हेरिडिटी या जेनेटिक्स कह सकते हैं कि विकास की जो प्रक्रिया है वो हेरिडिटी से आपके अंदर कुछ क्षमताएं हैं, एक मैच्योरिटी आ रही है। परिपक्वता का मतलब ही है एक प्रक्रिया जो हाईली रिलेटेड है आपकी हेरिडिटी से या बायोलॉजिकल प्रोसेस से, कि आपकी टांगें तो जन्म से थी लेकिन उनमें चलने की जो क्षमता आई वो मैच्योरिटी के साथ आई। तो ये हेरिडिटी से जुड़ी हुई एक प्रक्रिया है, हाईली रिलेटेड टू हेरिडिटी माना जाता है परिपक्वता को, जो एज के साथ आती हैं कुछ चीजें, और इसी हिसाब से हम सिलेबस वगैरह डिजाइन करते हैं, करिकुलम आपका डिजाइन होता है। तो ये पियाजे कह रहे हैं कि परिपक्वता यानी हेरिडिटी या जेनेटिकल जो फैक्टर्स हैं, मैचुरेशन है, वो मह-, बहुत महत्वपूर्ण है बच्चे को सिखाने में। आप एक सात साल के बच्चे को सत्रह साल की उम्र की चीजें अगर सिखाएंगे तो ऐसा हो सकता है कि वो ना सीख पाए। ठीक। ई फॉर एक्सपीरियंस। आप साइकिल चलाने के लिए भी पहले देखते हैं ना कि बच्चे के वो पैर हाथ उतने परिपक्व हुए हैं कि नहीं हुए हैं। इसी तरह से ब्रेन भी आपका टाइम के साथ परिपक्व होता है। ई फॉर एक्सपीरियंस यानी अनुभव। आपको जो दुनिया में अनुभव मिलेगा वो भी आपके संज्ञान को, आपकी बुद्धि को बेहतर बनाने में सहायक होगा। इस अनुभव का दूसरा नाम एक्टिविटी है। कई बार पेपर में एक्टिविटी लिख देगा, कई बार पेपर में आपका एक्सपीरियंस लिख देगा। ठीक है, इतनी बात या कोई दिक्कत परेशानी है? हाँ ठीक है। आ, सुमित क्या कह रहे हो? सितंबर वाला बैच? सुमित अगर सितंबर तक कोई बैच लिया है pedagogy स्पेशल या कुछ भी, तो उसमें अगर कुछ एक्स्ट्रा चीज होगी वो डलवा दिया जाएगा, उससे पहले वाले बैचेस में ऐसा नहीं हो पाएगा। चलिए अगर हम बात करते हैं एस की, तो सोशल एक्सपीरियंस, सोशल इंटरेक्शन, यानी पियाजे ये नहीं कह रहे हैं कि समाज बिल्कुल खराब चीज है बच्चे के विकास में, ये कह रहे हैं आप दुनिया में इंटरेक्ट तो कर ही रहे हैं, अंतःक्रिया तो कर ही रहे हैं और अपनी समझ बना रहे हैं, ऐसा नहीं दूसरों की समझ को भर ले रहे हैं अपने अंदर। तो ये हुआ सोशल इंटरेक्शन। फिर आती है एक चीज इक्विलिब्रेशन, ये बहुत महत्वपूर्ण है। सारा जो टेंशन है आपका कि अडेप्टेशन क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, एसिमिलेशन क्या है, एकोमोडेशन क्या है, वो इसी से जुड़ा हुआ है। इक्विलिब्रेशन है संतुलन की प्रक्रिया, यानी हम अपने दिमाग में एक संतुलन क्रिएट करते हैं जब हम अपने संज्ञान, अपने कॉग्निशन को डेवलप करते हैं। हमारे दिमाग में जो है और दुनिया में जो है वो बैलेंस में है कि नहीं है। अदरवाइज तो हम क्या हो जाएगा, बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा दिमाग में, विस्फोट हो जाएगा अगर इक्विलिब्रेशन नहीं होगा। तो ऐसा नहीं है हमेशा इक्विलिब्रेशन बना रहता है, बट इस प्रक्रिया को हम चलाते रहते हैं। तो ये चौथा महत्वपूर्ण फैक्टर है पियाजे की फोर तत्व के अनुसार या फोर एलिमेंट्स में। कई बार इसमें क्वेश्चन आता है कि इन फोर एलिमेंट्स में क्या शामिल नहीं होता, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ लैंग्वेज शामिल नहीं है। क्या नहीं है? भाषा यहाँ कोई भी एक फैक्टर नहीं है। अगर हम देखें इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि भाषा को पियाजे ने ये कह दिया कि ये तो किसी काम की नहीं है, बट इन फैक्टर्स में शामिल नहीं है, महत्वपूर्ण है लेकिन इन चार फैक्टर्स में नहीं आती, अलग से इसको महत्व नहीं दिया गया लेकिन नकारा भी नहीं गया। ठीक है ना, तो ये ध्यान रखेंगे कि अगर पूछ लिया जाए तो हाँ भाई लैंग्वेज भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इन फोर एलिमेंट्स में लैंग्वेज नहीं आती। ईगोसेंट्रिक स्पीच की बात की है, उस पर आएंगे। तो ये चार फैक्टर्स हैं, M E S E, maturation, experience, social interaction और इक्विलिब्रेशन।
अब इस इक्विलिब्रेशन, ये जो फोर्थ पॉइंट था, इसके अंदर आते हैं कुछ पॉइंट्स। इक्विलिब्रेशन यानी संतुलन की जो प्रक्रिया है उसके अंदर ये आपका पूरी कहानी आएगी कि जो संतुलन है उसमें दो प्रोसेसेस इन्वॉल्व होती हैं। एक होती है अडेप्टेशन, यानी जिसको हम अनुकूलन कहते हैं कि आप जिस एनवायरनमेंट में हैं उसके साथ आप अडेप्ट कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। सर्दियां आ गई हैं, अगर आप खाना उस हिसाब से नहीं खाएंगे, कपड़े उस हिसाब से नहीं पहनेंगे, तो क्या होगा, टाटा बाय बाय फिनिश हो जाएंगे, निकल जाएंगे इन्हीं सर्दियों में। तो ये क्या हुआ कि आप अडेप्ट नहीं कर पाए, हंसने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, है ना। तो आप अडेप्ट नहीं कर पाए। और जैसे हमारी निशा है, अब देखो एकदम ऐसे रजाई वजाई ओढ़ के बैठती है क्लास में, अब तो एसी वेसी बंद कर दिया हमने। तो ये क्या हुआ, अडेप्टेशन यानी अनुकूलन। आप एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग अडेप्ट करते हैं, आपकी जो क्षमता है एनवायरमेंट के, your ability to adjust और अडेप्ट इन एन एनवायरमेंट, कि आप ढल पाए उस माहौल में, ऐसे ही आपका ब्रेन काम करता है। तो एक तो प्रक्रिया इसमें यह शामिल हुई। दूसरी प्रक्रिया क्या है, ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन। संगठन क्या है, आपके ब्रेन में ये जो स्कीमा है, अभी हम जिसकी बात कर रहे थे, एक मिनट देकर के इसको अलग से भी समझ लेंगे। स्कीमा को स्कीमा ही कहते हैं, हिंदी इंग्लिश फारसी जो भी आप समझ में ज्यादा बेहतर रखते हो जिसकी समझ, ठीक। तो ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन, ऑर्गेनाइजेशन होता है ना, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, यानी एक संगठन है, कुछ समूह बना हुआ होगा किसी चीज का, कुछ वहां पे अलग अलग पॉकेट्स बनी हुई होंगी, इंफॉर्मेशन के कुछ कैटेगरीज बनी हुई होंगी, अगर मैं कहूं। ठीक है बात, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है इस बात को समझने में, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। चलिए क्या कह रहे हैं आप लोग, अभी तक तो केवीएस को लेकर के डाउट ही खत्म नहीं हो रहे हैं आप लोगों के, अभी प्लीज ये पढ़ लीजिए, फिर कर लेंगे उसके बाद एक वीडियो में अलग से चर्चा कर लेंगे। तो अडेप्टेशन क्या है, एक प्रक्रिया है, और ऑर्गेनाइजेशन एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हमारा ब्रेन बैलेंस में आ पाता है या वो एक संतुलन क्रिएट कर पाता है, इक्विलिब्रेशन जिसको हम कह रहे हैं, ठीक है। अब ये अडेप्टेशन की प्रक्रिया यानी हम एनवायरमेंट में कैसे एडजस्ट करते हैं, इसमें दो चीजें लगती हैं, एक है एसिमिलेशन और दूसरी एक प्रोसेस इसके अंदर आती है एकोमोडेशन। इसके माध्यम से हम अपने एनवायरमेंट में क्या कर पाते हैं, अडेप्ट कर पाते हैं, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन एक सिंपल सी प्रक्रिया है कि जो भी आपके ब्रेन में इंफॉर्मेशन है उसको कितने अच्छे से आपने कैटेगरीज में विभाजित करके अपने स्कीमा में कितने अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखा है कि कंस्ट्रक्टिविज्म में आपने दो लोग पढ़े हैं, पियाजे और वाइगोत्स्की, सीडीपी में ये पढ़ा है, ये थियरी से ये रिलेटेड है, आपने ऑर्गेनाइज करके अपने स्कीमा में रखा हुआ है। अदरवाइज फिर क्या होगा, कंफ्यूज हो जाएंगे। आप किसी व्यक्ति को देखेंगे और कहें अरे यार ये तो मैंने कहीं देखा देखा सा लग रहा है, मतलब ठीक से ऑर्गेनाइज नहीं हुआ, अगर देखा हुआ है पहले से और फिर भी नहीं पहचान पा रहे तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइज करने में दिक्कत हुई होगी, ठीक। अगर हम स्कीमा की बात करें एक मिनट लेकर के, क्योंकि टू द पॉइंट स्कीमा पे भी एक एक क्वेश्चन कई बार देखने को मिला है। स्कीमा, स्कीम्स भी कह दिया जाता है, स्कीम्स बेसिकली छोटे छोटे पार्ट्स हैं इसमें। स्कीमा की जब हम बात कर रहे हैं तो ये आपके ब्रेन का जो भी एग्जिस्टिंग नॉलेज है, जो भी आपकी आज की वर्तमान समझ है या ज्ञान है, इसको आप प्रीवियस नॉलेज भी कह सकते हैं कि जो भी आपका पूर्व ज्ञान आपके ब्रेन में एग्जिस्ट करता है, प्रीवियस नॉलेज या फिर स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज, कई शब्द बदल के आपको पेपर में देखने को मिलता है। यानी स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज बोले तो ज्ञान की संरचना, ज्ञान की संरचना। इसका सिंपल मतलब स्कीमा का यहां ये हुआ कि आपका ये ब्रेन है, इसमें कुछ इंफॉर्मेशन है जो कि एग्जिस्ट करती हैं, एडेड है आपके ब्रेन में, स्ट्रक्चर बना हुआ है। दुनिया में मूवीज से लेकर के, लोगों से लेके, पौधों से लेकर के, गानों से लेके, हर चीज अपने आप में ऑर्गेनाइज्ड है इस स्कीमा में। आप कैसे अरिजीत सिंह का गाना सुन रहे हैं और फटाफट से पहचान जाते हैं ये ये वाला गाना है धुन से ही, क्यों? उस म्यूजिक से आप क्यों पहचान पा रहे हैं? क्योंकि स्कीमा में, आपके स्ट्रक्चर ऑफ नॉलेज में, आपकी एग्जिस्टिंग नॉलेज में, आपके पूर्व ज्ञान में वो चीज एडेड है कहीं ना कहीं, वो एग्जिस्ट करती है कहीं ना कहीं, पैकेट्स ऑफ इंफॉर्मेशन बने हुए हैं आपके स्कीमा में। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी इस बात को लेकर के अगर है तो बताइए। ठीक, आप ये पेन भी पहचान पाते हैं क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं स्कीमा में ऐड होगा, नहीं तो फिर आप ऐड करेंगे, अगर नहीं होगा तो आप ऐड करेंगे। तो इसमें कुछ चीजें ऐड होती रहती हैं, कुछ चेंजेस आते रहते हैं स्कीमा में over the period of time, और स्कीमा अपडेट होता रहेगा। अपडेट कैसे होगा? उस अडेप्टेशन की प्रक्रिया के द्वारा। और अडेप्टेशन की प्रक्रिया में दो चीजें लगती हैं, एसिमिलेशन और एकोमोडेशन। अब इनको समझेंगे ये क्या है। एक मिनट देखिएगा, क्या तुमको जाना है? नहीं जाने दिया जाएगा तुमको। कोई कह रहा है क्या रैपिडो से जाओगे, उड़ के चले जाओ, एक हवाई जहाज मंगवा लो, दो सौ कदम चलने की क्या आवश्यकता है। देखिएगा, अगर हम बात करें एसिमिलेशन और एकोमोडेशन की, तो ये दो प्रक्रियाएं हैं जो अडेप्टेशन में आती हैं। समझते हैं एसिमिलेशन और एकोमोडेशन कैसे काम करती हैं। जनरली एक शब्द में समझने के लिए, बस आपको ट्रिक की तरह याद रखने के लिए, कुछ जब आप नया ऐड कर रहे हैं एग्जिस्टिंग स्कीमा में तो वो आत्मसातीकरण, जब आप मॉडिफाई कर रहे हैं, कुछ मैनिपुलेट कर रहे हैं, एडजस्ट कर रहे हैं, तो वो एकोमोडेशन यानी समायोजन कह देते हैं। फिर भी इसके एग्जाम्पल्स लेकर के समझते हैं। ये है आपकी अडेप्टेशन की प्रक्रिया, जिसमें ये कुछ कुछ चीजें हैं जो लगती हैं। मुख्य जो है इसमें एसिमिलेशन और एकोमोडेशन है। बीच की कहानी ये पूरी एक प्रोसेस है, जब जाकर के आपका ब्रेन या आपका स्कीमा अडेप्ट कर पाता है चीजों को, ये इस प्रोसेस से गुजर करके। एसिमिलेशन क्या है? आपने जोड़ा किसी सूचना को, इंफॉर्मेशन को आपने ऐड किया, ऐड किया आपने कुछ अपने एग्जिस्टिंग स्कीमा में, यानी जो आपका वर्तमान स्कीमा है, जो वर्तमान आपका संज्ञान या एक पैकेट्स ऑफ इंफॉर्मेशन या स्टोर्ड इंफॉर्मेशन है आपके ब्रेन में, उसमें कुछ आपने ऐड कर लिया। आपने डॉग को देखा और उसको ऐड कर लिया। एरोप्लेन किसी ने बताया, हेलीकॉप्टर या एरोप्लेन जैसी कुछ चीज होती है जो उड़ती है, आपने ऐड कर लिया। अब एक दिन क्या हुआ, ये एसिमिलेशन है। इक्विलिब्रेशन क्या होगा, अगली बार आपने एरोप्लेन देखा और आपने कहा अरे मम्मी देखो एरोप्लेन, आपने बताया था ना पिछली बार कि हाँ बेटा ठीक है एकदम एरोप्लेन है, संतुलन में है आपका ब्रेन, कि जो आपने एसिमिलेट किया था, जो ऐड किया था किसी इंफॉर्मेशन को एग्जिस्टिंग स्कीमा में जो ऐड किया था वो बैलेंस में है, यानी जो आपने दुनिया में बाहर देखा, जो दिमाग में है, दोनों मैच कर गए। वाओ, मतलब बर्ड देखा तो बर्ड कह दिया, आपने क्या देखा, हेलीकॉप्टर देखा तो हाँ कहा कि हाँ ये क्या है, प्लेन है। अब नेक्स्ट टाइम एक नई सिचुएशन आई, ऐसा तो है नहीं जो आपके स्कीमा में वही दुनिया में रहेगा हमेशा, कुछ ना कुछ नई इंफॉर्मेशन आती रहेगी, नई स्थिति आई। अब नई स्थिति जब आई तो यहां पर आपने एक बर्ड को, मान लीजिए आपको एक हेलीकॉप्टर या एक एरोप्लेन के बारे में बताया गया था, तो आप कंफ्यूज कर गए, आपने कहा मम्मी ये एक बर्ड है, या बर्ड को आपने हेलीकॉप्टर कह दिया। ठीक है, ये भी हो सकता है कि ये भी उड़ती है, इसके भी दो पंख हैं और ये तो उड़ सकती है। अब इस केस में क्या हुआ, ये जो नई सिचुएशन है, अभी तक आप बैलेंस में थे, किसी ने कहा नहीं भाई ये तो क्या है, एक बर्ड है, या ये तो हेलीकॉप्टर है, तुम हेलीकॉप्टर को बर्ड क्यों कह रहे हो? तो ये क्या हुआ, डिसबैलेंस हो गया। आपके दिमाग में जो कॉन्सेप्ट था कि आपको पता था कि जो उड़ती है चीज जिसके दो पंख होते हैं उसको बर्ड कहते हैं, अब वो चीज कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट में आ गई, असंतुलन में आ गई। अब इसको ठीक करने के लिए आपको एकोमोडेट करना पड़ेगा, अपने स्कीमा में थोड़ा परिवर्तन लाना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा, अगर मैं कहूं मॉडिफिकेशन लाना पड़ेगा। देखिए अगर इसको बहुत डिटेल में जाएंगे तो चेंज तो दोनों ही प्रक्रियाओं में होता है, एसिमिलेशन में भी और एकोमोडेशन में भी, लेकिन जो कीवर्ड्स हैं जो आपके काम आते हैं पेपर में, आपने अगर मॉडिफाई किया, आपने अगर मैनिपुलेट किया, आपने अगर चेंज करके एडजस्ट कर लिया अपने ब्रेन में कुछ, तो वो एकोमोडेशन हो गया। अगर आपने एग्जिस्टिंग स्कीम में ही कुछ ऐड कर लिया तो वो एसिमिलेशन हो गया। यानी ऐड करना एसिमिलेशन, जब आपको एडजस्ट करना पड़े, मॉडिफाई करना पड़े, मैनिपुलेट करना पड़े, तो वो एकोमोडेशन है। इसको एक और उदाहरण से हम समझेंगे। जैसे ये बहुत ही कॉमन आपको बहुत सारी किताबों में मिल जाएगा कि बच्चे को डॉग के बारे में बताया गया, उनके घर में एक डॉग है और उसको बताया गया ये डॉग है, उसके स्कीमा में ऐड हो गया, हाँ डॉग होता है, इसके दो कान होते हैं, दो आंखें होती हैं, एक पूंछ होती है, चार पैर होते हैं। एक दिन छोटा सा कोई डॉग आपने देखा था, अगले दिन आपने कहीं कैट देखी। अब आपके दिमाग में ये चीज एसिमिलेटेड है, आपने अपने स्कीमा में ऐड की हुई है कि ये डॉग है, इक्विलिब्रेशन में है आप, आपके सामने नई सिचुएशन आई, आपने कैट को डॉग बुला दिया क्योंकि वो आपको वैसी ही दिख रही थी, थोड़ी हेल्दी कैट थी और आपके पास एक छोटा सा डॉगी था, वो वोडाफोन वाला, वोडाफोन वोडाफोन वाला कुत्ता आता था ना पहले, देखा किसने, वो हच होता था जब वोडाफोन के टाइम टाइम पे, देखा तुमने वो? नहीं देखा? देखा है, हाँ। तो ऐसा सा एक डॉगी था आपके पास छोटा सा। अब आपने कैट देखी, वो भी हेल्दी थी, मतलब छोटे बच्चे हैं आप, और आपके ब्रेन में कंफ्यूजन आई कि मम्मी मम्मी देखो ये क्या है, एक डॉग है।
लेकिन जैसे ही उसने भौंकना शुरू किया या आवाजें निकालनी शुरू की, कैट तो नहीं भौंकेगी, तो आवाज से आपको पता लगा यार ये तो कुछ गड़बड़ हो गई। और मम्मी ने कहा हाँ बेटा ये डॉग नहीं है। अब इस नई सिचुएशन ने डिसइक्विलिब्रियम क्रिएट कर दिया, असंतुलन आ गया आपके दिमाग में कि यार ये तो कुछ गड़बड़ हो गई, ठीक। अब ये क्या होगा, आप या तो नया स्कीमा बनाएंगे, या तो आप अब नया स्कीमा क्रिएट करेंगे तो भी आपको एकोमोडेट करना पड़ेगा, या फिर पुराने स्कीमा में परिवर्तन करेंगे, चेंज करेंगे, मॉडिफाई करेंगे और समझेंगे कि भैया कैट अलग होती है, इसकी आवाज अलग होती है, इसकी कद काठी अलग होती है, इसमें कुछ कुछ डिफरेंसेस होते हैं। तो ये क्या हुआ, आपने एकोमोडेट किया, समायोजन किया, चेंज किया, मॉडिफाई किया अपने इंफॉर्मेशन को। ठीक है या नहीं है बता दीजिए एक बार। बहुत बढ़िया, नींद आ रही थी बट चॉकलेट खाया, ऐसा कह रही हैं सुहाना सेशन देखने के लिए। हाँ हमारा सेशन थोड़ा सा लेट होता है, ठीक, और ऐप पे भी ये सेशंस चल रहे हैं तो आप लोग जितने यहाँ हैं उतनी संख्या उधर भी होती है। देखिएगा, बहुत बढ़िया। एक्स्ट्रा कमेंट्स में नहीं ले रही हूँ, अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप बता सकते हैं। अगर एक लाइन में इसको समझेंगे तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं। नोट्स में सब कुछ दिया हुआ है, एक रीडिंग भी कर लेंगे ना तो काम बन जाएगा, एक बार रीड भी कर लेंगे तो काम बन जाएगा, ठीक है ना। देखिए अगर हम बात करें एसिमिलेशन की, यानी इसको हम कहते हैं आत्मसात करना, यानी जोड़ना, किसी चीज को ऐड करना। एसिमिलेट मतलब ऐड किया, इंफॉर्मेशन को एग्जिस्टिंग स्कीम में, आपका जो एग्जिस्टिंग वर्तमान स्कीमा है उसमें ऐड किया। अच्छा ठीक है, डॉग को ऐड कर लिया, या ये एरोप्लेन है ऐड कर लिया, क्या कर लिया, डॉग को ऐड कर लिया, ठीक। एकोमोडेशन क्या है, समायोजन, चेंज, मैनिपुलेशन, ठीक, ये है आपका समायोजन। आपने कोई कॉन्फ्लिक्ट आया उसकी वजह से या तो नया स्कीमा क्रिएट किया या चेंज किया पुराने स्कीमा को। अपने इंफॉर्मेशन में क्या किया, एडजस्टमेंट किया कि भैया ये कैट और डॉग एक जैसे नहीं होते, इनमें कुछ कुछ अंतर पाए जाते हैं, तो आपने अपने स्कीमा में थोड़ा सा एडजस्ट किया जो आपका डॉग का स्कीमा था। मैनिपुलेट करने की जरूरत पड़ी, अगर कुछ चेंज करके उसी में ऐड करने की जरूरत पड़ी कि ये भी एक प्रकार का कुत्ता हो सकता है जो आपको लग रहा हो कि ये एक प्रकार का डॉग नहीं है या ये डॉग नहीं है, कंफ्यूजन भी तो हो सकती है ना कई बार। मॉडिफाई करेंगे आप और तब उसको स्कीमा में संभाल करके ऑर्गेनाइज करके रखेंगे। सिंपल बात है। इन वर्ड्स पे ध्यान दीजिएगा क्योंकि अभी पेपर बहुत ज्यादा दूर नहीं है, तो अगर आप इससे भी काम आपका 99% सिचुएशंस में चल जाता है कि जब आप एडजस्ट, मैनिपुलेट, मॉडिफिकेशन ये सब चीजों को ध्यान में रखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा एकोमोडेशन की बात हो रही है। जब आपको सिंपल कोई एक्टिविटी करके उसको यूज करने की बात हो रही है, जैसे एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि एक बच्चा है जो दाल चावल मिक्स करके खाना सीख रहा है या सीख रही है, तो क्या है ये, एसिमिलेशन का उदाहरण है, एकोमोडेशन का उदाहरण है? बताओ एक बार फटाफट से। ये एसिमिलेशन का उदाहरण है या एकोमोडेशन का उदाहरण है कि एक बच्ची है जो दाल चावल को मिक्स करके हाथ से खाना सीख रही है, क्या है ये, बताओ बताओ।
हम्म, ये खाना है, कुछ लोगों के लिए सिर्फ खाना है, है ना, इसीलिए तो सब सबको पास थोड़ी होना है पेपर में, है ना, कुछ तो होंगे खतरनाक <laughs> निशा के जैसे, जो वो फिफ्थ ऑप्शन में लिख के आएंगे कि ये खाना है, ना ये एसिमिलेशन है ना एकोमोडेशन है, this is खाना ओनली, ये एसिमिलेशन है, ठीक है जी। खैर मजाक से हटके, ये क्या हुआ, एसिमिलेशन हुआ कि आपने अपने एग्जिस्टिंग स्कीमा में कुछ ऐड कर लिया कि भैया दाल और चावल को मिक्स करके ऐसे खाते हैं, ये क्या हुआ, ऐड कर लिया, ठीक है, एसिमिलेट कर लिया। ऐसा तो कुछ नहीं किया कि जिसमें पुराने स्कीमा में आपको पहले दाल चावल हाथ से ही खाना पता पता था, अब आपको किसी ने चॉपस्टिक से खिलाना सिखा दिया, तो वो एकोमोडेट करना हो जाता, उसमें आप थोड़ा सा चेंज ले आते कि भाई इस चीज को हाथ से खा ही नहीं सकते, ठीक है ना, तो ये एसिमिलेशन है। तो जब तक चेंज की या बदलाव की या फिर एडजस्ट करने की या मॉडिफाई करने की, मैनिपुलेट करने की जरूरत ना पड़े, तब तक हम एसिमिलेशन से काम चलाते हैं। सिंपल ऐड किया है तो आप कहेंगे एसिमिलेशन, अगर चेंज हुआ है, कुछ मॉडिफिकेशन हुआ है तो एकोमोडेशन। सिंपल दो लाइन में भी इसको ऐसे समझ सकते हैं। अब आती है पियाजे की वर्ल्ड फेमस चार स्टेजेस, है ना। नहीं इतना दुखी होने की, अच्छा तुम ये कमेंट पढ़ के हंस रही हो, हाँ, तो ये सब बातें थोड़ा सा लाइट माहौल करने के लिए होती हैं, है ना। किसी को तो बलि का बकरा बनना ही पड़ता है, स्केप गोट आप लोगों को हंसाने के लिए। खैर छोड़िए। हम्म, कौन है ये व्यक्ति जो आपस में ही लड़ रहे हैं? हाँ देखिएगा, नाम तो देखो इनके खतरनाक यूजर नेम। देखिएगा, अगर हम बात करें पियाजे के अनुसार कॉग्निटिव डेवलपमेंट की चार स्टेजेस हैं, S P C F, again एक छोटा सा निमोनिक, S P C F यानी sensory motor, P for pre operational, C for concrete operational, F for formal operational. English में ही याद रखिएगा, अवॉइड कीजिएगा यहाँ पे हिंदी को, क्योंकि एक एक स्टेज के कई कई नाम होते हैं। साइकोलॉजी में, pedagogy में, चाइल्ड डेवलपमेंट में ये प्रॉब्लम रहती है, इसीलिए मेजरली हम इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करते हैं। सेंसरी मोटर स्टेज, इसको गत्यात्मक अवस्था भी कहते हैं, संवेदी परक भी कहते हैं, और भी इसके सत्तर तरीके के नाम हैं। ये जन्म से दो वर्ष की अवस्था है, पहली स्टेज पियाजे के अकॉर्डिंग। एक नंबर का क्वेश्चन सीधा पूछ लिया जाता है कि ये वाली स्टेज किस एज से शुरू होती है या क्या कहानी है। लाइक शेयर करना भूलना नहीं है साथ साथ। फिर आती है दूसरी स्टेज प्री ऑपरेशनल, क्योंकि पी है ना सेकंड नंबर पे, दो से सात वर्ष। और आता है थर्ड स्टेज फिर कॉन्क्रीट ऑपरेशनल। इनका अपने आप में मीनिंग है, एक एक स्टेज में समझेंगे। सात से ग्यारह वर्ष, ठीक। औपचारिक सक्रिय अवस्था फॉर्मल ऑपरेशनल ग्यारह से पंद्रह वर्ष, इनकी एजेस भी दिमाग में होनी चाहिए। और आप देखते हैं चौदह पंद्रह वर्ष तक बच्चा अपना एट्थ वेट्थ से निकल जाता है और लगभग सारी क्षमताएं डेवलप हो जाती हैं, ठीक। समझते हैं एसपीसीएफ की कहानी क्या है। सेंसरी मोटर स्टेज जन्म से दो वर्ष, ठीक। आपको सारे सवालों के जवाब इसमें मिल जाएंगे सेशन में, जिन भी क्वेश्चंस में आपको कंफ्यूजन होती होगी। हम्म हम्म हम्म।
कोई बात नहीं, वो उनको पसंद है। कुछ ना मिले तो एक शादी का टॉपिक उठा लेते हैं कमेंट्स में और इसी से खेलते रहते हैं कुछ लोग, है ना। इनका या तो पेपर क्लियर हो चुका है या इनको कर, करने की इच्छा बची नहीं है। देखिएगा कुछ लोग ही हैं ऐसे। देखिए अगर हम बात करें सेंसरी मोटर स्टेज की, यहाँ हम पियाजे पढ़ रहे हैं, बच्चे का विकास पढ़ रहे हैं। कुछ लोग बस शादी पे ही अटके पड़े हैं। मान लिया यार शादी का मौसम है तो ऐसे करोगे, हैं मौसम है। Zero to two years sensory motor, जिसका एक नाम है गत्यात्मक अवस्था, सेंसरी प्लस मोटर, ये सारी स्टेजेस दो वर्ड से मिलकर के बनी है, सेंसरी प्लस मोटर। सेंसरी मतलब आपके पांच सेंसेस, आपका टच, फील, सीइंग, ये जो भी हमारी आंखें हैं, जीभ है, हैंड्स हैं, टच है, तो ये सब हमारे फाइव सेंसेस हैं, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं। तो ये क्या है, सेंसेस प्लस मोटर एक्टिविटीज, यानी हमारे पांच सेंसेस जो हमारे ब्रेन तक इंफॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं, एक परसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं, और मोटर एक्टिविटीज यानी फिजिकल एक्टिविटी, चलना फिरना, दौड़ना भागना, ये सब। इसलिए सेंसरी प्लस मोटर एक्टिविटी हो गया। इंद्रिय गामक भी इसको हम कह रहे हैं, गत्यात्मक भी कह रहे हैं, संवेदी पेशीय भी कह रहे हैं, क्योंकि हमारी जो संवेदना है या जो भी हमारे सेंसेस हैं वो हमें बता रहे हैं क्या कहानी है। जन्म से दो वर्ष, जिसको इन्फेंसी भी कई लोग कह देते हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ा एक इसका एक क्वेश्चन आता है। वस्तु स्थायित्व की हर एक स्टेज की अपनी कुछ विशेषताएं हैं जिसकी बात पियाजे करते हैं और पेपर में सीधा टू द पॉइंट आता है। मैं क्वेश्चन अलग से कराऊंगी, जो भी जसमुद्दीन पूछ रहे हैं ना, जैसे मैं क्वेश्चन अलग से कराऊंगी क्योंकि वहां वो लैंग्वेज से खेल जाएगा आपकी। Piaget Vygotsky Kohlberg का एक सेशन क्वेश्चंस का भी होगा, डोंट वरी, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, भर भर के क्वेश्चंस अलग अलग सिचुएशन के, ठीक है। वस्तु स्थायित्व का एक गुण है ऑब्जेक्ट परमानेंस, जो किस स्टेज में आ जाता है, सेंसरी मोटर में ही। लैक किस स्टेज में करेगा वो भी सेंसरी मोटर है, यानी वस्तु स्थायित्व की कमी किस स्टेज में है, ऑब्जेक्ट परमानेंस में। अचीव कहां हो जाता है, सेंसरी मोटर में ही। कमी कहां है, सेंसरी मोटर में ही। तो शुरुआत में जैसे आठ से ग्यारह महीने के पहले पहले तो ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं आई होती। ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या है पहले तो ये समझते हैं। वस्तु का स्थायी होना दिमाग में, यानी उसकी मेमोरी उतनी डेवलप नहीं हो पाई कि दिमाग में वस्तु को स्थापित कर सके या स्थायी कर सके। जैसे ये पेन है या कोई खिलौना है जिससे बच्चा खेल रहा हो, उसको आप कहीं छिपा दीजिए बेडशीट के नीचे, वो कई बार भूल जाता है क्योंकि उसके सामने नहीं है चीजें। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होगा, आठ महीने के बाद जाते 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 जाते, और ये चीज प्री ऑपरेशनल तक भी चलती है, ऐसा नहीं खत्म हो जाती है, बट जो गुण है ये अपने आप में सेंसरी मोटर का है। तो out of sight out of mind, इसका मतलब क्या हुआ, यानी नजर किस से दूर, मतलब दिमाग से भी दूर। बच्चा अगर किसी खिलौने से खेल रहा था, आप ले गए, दो मिनट के लिए ही मुश्किल से रोएगा, नहीं तो भूल जाएगा। लेकिन जब ऑब्जेक्ट परमानेंस की एबिलिटी आ जाएगी, जब ऑब्जेक्ट परमानेंट हो जाएगा, तो ये out of sight out of mind work नहीं करता, क्योंकि अब माइंड में है, चाहे आंखों के सामने है या नहीं है, ठीक। तो आप क्या कर रहे हैं, अगर किसी चीज को छिपा भी देंगे, मान लीजिए दो साल का बच्चा है, अब छिपा दीजिए आप, वो ढूंढ लाएगा या रोएगा उस चीज के लिए। इसका मतलब ऑब्जेक्ट परमानेंट ब्रेन में हो चुका है। आप ये नहीं कर सकते कि उसकी आंखों के सामने से ले जाएं तो वो भूल जाए।
ठीक, बचपन में हो जाता है ऐसा, कोई खिलौना से खेले वो और वो हट जाए आप। और इसी वजह से एक बहुत ही कॉमन एग्जांपल है, आप याद कीजिए कि बच्चों के सामने ता वाला यूज किया जाता है ना, माता माताएं या जो भी आसपास के लोग होते हैं, जब बच्चा छोटा होता है, मान लो छह महीने का है, आठ महीने का है, तो क्या करते हैं, हाथ पे ऐसा हाथ लगाया और हटाएंगे, ता बोलेंगे और बच्चा खुश हो जाएगा, उसको लगेगा मम्मी अभी गायब हो गई थी और अब हाथ हटा दिए तो आ गई हैं। मतलब जो चीज उसके एग्जैक्ट सामने नहीं है उसको वो ज्यादा याद नहीं रख पाता, लेकिन ऑब्जेक्ट परमानेंस आने से, अचीव होने से वो याद रख पाता है। तो ये ऑब्जेक्ट परमानेंस की जो कहानी है वो सेंसरी मोटर स्टेज की कहानी है, यानी जन्म से दो वर्ष की कहानी है। इसमें एक और बात पूछी जाती है कि वो कौन सी स्टेज है जिस अवस्था में बच्चा अपनी आंखों से, अपने हाथों से, अपने कानों से सोचता है, मतलब अपने हैंड्स से, अपनी आईज से और फिजिकल एक्टिविटी करके सोचना, मतलब अपने सेंसेस से सोचना। तो उसकी जो थिंकिंग है, things with eyes, hands and ears, sensory motor, क्योंकि वो senses are teachers for him और हर। यानी ये मेरी खुद की लाइन है कि बच्चे के लिए जो उसकी इंद्रियां हैं, जो पांच सेंसेस हैं, वही उसके लिए टीचर्स का काम करेंगे, वही उसके लिए उसकी दुनिया की समझ बनाते हैं, है ना। उसकी दुनिया की जो समझ है बच्चे की जन्म से दो वर्ष में, वो उसके सेंसेस बना रहे हैं। कुछ तोड़ेगा फोड़ेगा, कहीं टच हुआ, कहीं गर्म है कोई चीज तो हाथ हटा लेगा, तो अपनी समझ अपने पांच सेंसेस के थ्रू डेवलप करता है। तो यही वो अवस्था है जहां बच्चा अपनी आंखों से, अपने हाथों से, अपने कानों से सोचता है। एक और चीज है जो इस स्टेज में आ जाती है, वो है गोल डायरेक्टेड बिहेवियर। इस पे भी चर्चा करेंगे, पेपर में इस बार पूछा और इसको थोड़ा सा ट्वीक कर दिया, ठीक है। तो अगर हम देखें लक्ष्य निर्देशित व्यवहार, वो भी इसी अवस्था में आ जाता है जन्म से दो वर्ष में सेंसरी मोटर में। लक्ष्य निर्देशित व्यवहार क्या है? ये बॉटल है, सामने टेबल पे रखी हुई है और बच्चे को लग रहा है कि वो यहाँ बच्चा है, मान लीजिए क्रॉल करके भी चला जाएगा, उसको एक उद्देश्य मान करके बॉटल को कि उसके लिए सामने कोई चीज रखी हुई है जो बड़ी ही चमक रही है मान लीजिए, या उसको दिख रहा है कि उसको वो गोल बना सकता है, उस तक पहुंच सकता है, तो वो धीरे धीरे चल के, घिसट घिसट के चल के, क्रॉल करके भी उस तक पहुंच जाएगा, उसको गोल बना लेगा। तो गोल डायरेक्टेड बिहेवियर की जो शुरुआत है वो यही हो जाती है। अब गोल डायरेक्टेड बिहेवियर की शुरुआत यहां हो जाती है, खत्म हो जाएगा क्या प्री ऑपरेशनल में? आज तक खत्म नहीं हो रहा। आप अभी मोटिवेशन में पढ़ रहे हैं, गोल डायरेक्टेड बिहेवियर आप आज भी कर रहे हैं, किसी ना किसी गोल को लेकर के, बस गोल्स चेंज होते रहते हैं, फॉर्म्स चेंज होती रहती हैं, गोल डायरेक्टेड बिहेवियर तो आप आज भी कर रहे हैं। तो प्री ऑपरेशनल में ये खत्म नहीं हो जाएगा। ऐसा पेपर में दो बार हुआ है कि जब गोल डायरेक्टेड बिहेवियर को प्री ऑपरेशनल में काउंट किया है, और ऐसा भी हुआ है कि जब सेंसरी मोटर में काउंट किया है। तो आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करना है। अगर प्री ऑपरेशनल ऑप्शन है और आपको लगता है बाकी कोई ऑप्शन फिट नहीं हो रहा, सेंसरी मोटर है ही नहीं, उस केस में आप इसको इस नेक्स्ट स्टेज में भी मान सकते हैं दो से सात में। अदरवाइज ये जो कैरेक्टरिस्टिक है ये जन्म से दो वर्ष का है। ठीक है बात, ये जन्म से दो वर्ष में ये अवस्था आ गई है, गोल डायरेक्टेड बिहेवियर बच्चे को करना आ गया है। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो आगे जाके खत्म हो जाएगा। ठीक, आती है बात विलंबित अनुकरण की, यानी डेफर्ड इमिटेशन की।
डेफर्ड इमिटेशन एक चीज है, बच्चे ने देखा पिताजी शेव कर रहे हैं, है ना, डेढ़ साल का बच्चा है, पिताजी को शेव करते हुए देखा, माताजी को मेकअप करते हुए देखा, कुछ नहीं, ठीक है, आप चले गए शादी में, जिसको जहां जाना था, बच्चा भी अपना कुछ किसी और काम में लग गया। एक दिन आप अचानक आए चार दिन बाद और बच्चा एकदम बिल्कुल पेंट होकर के बैठा हुआ है मम्मी के मेकअप में, है ना। निशा को फिर से हंसी आई, ये इनके कर्म हैं जो बोल रहे हैं, है ना। तो उसने लिपस्टिक लगाई हुई है, यहाँ पे काजल लगाया हुआ है लिप्स पे, और वो कुछ का कुछ एकदम भूतिया बन के बैठा हुआ है। क्यों? क्योंकि इसने इमिटेट तो कर लिया, उसको नकल करनी आती है, अनुकरण आता है, लेकिन डेफर्ड है। डेफर्ड मतलब विलंबित, बाद में भी वो याद रख पाएगा, उसको कब रिपीट करना है वो उसकी मर्जी। मतलब इमिटेशन तुरंत नहीं, वो डेफर्ड ब्रेन में रह जाएगा, ठीक। तो वो एकदम कुछ और ही बन के बैठा हुआ है बच्चा, या एक दिन शेविंग करके वो क्रीम व्रीम लगा करके पूरा बैठा हुआ है, या आपको मिल गया कहीं, है ना। तो ये क्या हुआ, डेफर्ड इमिटेशन है ये, ठीक। ये भी इसी अवस्था में जन्म से दो वर्ष में प्रकट होता है। आगे बढ़ेंगे, प्री ऑपरेशनल स्टेज आपकी दो से सात वर्ष की अवस्था है। प्री ऑपरेशनल स्टेज क्या कहती है समझते हैं, थोड़ी थोड़ी सी बातें हैं इसमें, हैं तो बहुत सारी, इस स्टेज से बहुत क्वेश्चन आते हैं, इसको पढ़ना छोड़ दीजिएगा अभी के लिए, मैंने नोट्स में दिया हुआ है, जो मैं बोल रही हूँ उस पर ज्यादा फोकस कीजिएगा। प्री ऑपरेशनल यानी पूर्व संक्रियात्मक, प्री प्लस ऑपरेशनल। ऑपरेशनल का मतलब यहाँ लॉजिक से है, है ना। ऑपरेशन का मतलब यहाँ एक्टिविटी करने से नहीं है, दौड़ भाग करने से नहीं है, लॉजिक से है, तर्क से पहले की अवस्था प्री ऑपरेशनल, पूर्व संक्रियात्मक। संक्रिया का मतलब क्या हुआ यहाँ, तर्क से हुआ कि अभी तर्क से पहले की स्टेज है, अभी तर्क आया नहीं है, अभी आएगा, यानी लॉजिक प्रॉपर आया नहीं है। क्या पढ़ाते हैं हम, दिल से खुश हो जाते हैं आपसे पढ़ के। अरे एंजल, मुझे भी इतना इनकम्प्लीट फील होता है जिस दिन क्लास नहीं होती, मैं क्या बताऊं, जबकि मैं इतनी बार डिस्कशन आपको करा चुकी हूँ और इतनी संख्या में आप लोग देख चुके हैं। pedagogy के वीडियोस नौ मिलियन चलना कोई छोटी बात नहीं होती थी, तो मैं देखती हूँ बड़ा मेरे को अचंभा होता है। देखिएगा, अगर हम बात करें तो लॉजिक यानी तर्क, प्री ऑपरेशनल दो से सात वर्ष, तर्क से पहले की अवस्था, ऑपरेशन मतलब लॉजिक से पहले की स्टेज, अभी लॉजिक नहीं आया, ठीक। दो से सात वर्ष है इसकी एज, पूर्व संक्रियात्मक हिंदी में कह रहे हैं। लैक्स लॉजिक यानी तर्क शक्ति में कमी, लॉजिक में कमी। लैक्स रिवर्सिबिलिटी, सब कुछ लैक ही करता रहता है बेचारा बच्चा। यहाँ एक चीज होती है वो होता है सेंट्रेशन का गुण, उस पर अभी आएंगे। लैक्स रिवर्सिबिलिटी यानी प्रतिवर्ती या पलटावी का गुण में भी कमी है। अभी वो पलटावी क्या है, ये बीकर ए है और ये बीकर बी है, या ये बर्तन ए है और ये बर्तन बी है। अब वो ए से बी में अगर सेम अमाउंट ऑफ वाटर है, मान लीजिए 200 ml है, तो इस 200 ml को अगर मैं इसमें डाल दूं और इसको इसमें डालूं, बराबर नहीं मान पाएगा वो। ये लैक ऑफ Decentration की वजह से भी होता है। ये आपके रिवर्सिबिलिटी उसको समझ नहीं आती कि फॉर्म चेंज होने पे कैसे काम चलेगा। जैसे बर्फ पानी बन सकती है और पानी बर्फ बन सकता है, यानी आइस जो है आपकी उसको आप लिक्विड फॉर्म में ला सकते हैं, पानी बना सकते हैं और पानी से बर्फ बना सकते हैं, दोनों ऑपोजिट हो सकते हैं। जैसे रोटी जब आप बनाते हैं तो आप छोटी सी वो पहले तैयार करेंगे, फिर उसको बड़ी रोटी बना सकते हैं और फिर से उसको छोटा फॉर्म में ला सकते हैं। ये बच्चे को पल्ले नहीं पड़ता इस एज में, ठीक। तो वो क्या है, रिवर्स नहीं कर पाता अपने एक्शंस को। जैसे उसको किसी जगह जाने का रास्ता याद रहेगा, आने के रास्ते में कंफ्यूज हो जाएगा। आपके साथ बचपन में कभी ना कभी ऐसा हुआ होगा, यदि आपको अपनी बचपन की मेमोरीज हैं तो। भटकी नहीं थी कभी गांव शहर में, भटकी थी ना, तो जाने का रास्ता तो याद रहता है, मुझे भी याद है। और एक कहानी मैंने सुनाई थी बहुत पहले, कई साल पहले, तो जाने का रास्ता आपको याद रहता है, कहीं गांव में मेला लगा हुआ है, कहीं और शहर में कहीं कुछ और लगा हुआ है, और थोड़ी दूर आपको माँ बाप ने भेज दिया और आप, आपको पता है हाँ कॉन्फिडेंस में आप कह रहे पहुंच जाएंगे, पहुंच तो गए, आने के लिए लोग चाहिए थे फिर आपको, या नंबर याद करवाया गया था, रटवाया गया था, घर वालों को फोन करवा देना किसी से, नहीं तो उठ के चले जाना, कोई ले जाएगा किडनैप करके, मजाक कर रही हो। तो ये क्या हुआ, उसको रिवर्सिबिलिटी की प्रॉब्लम है, वो पलटावी यानी अपने जो एक्शंस हैं उनको पलट करके देखने में उसको दिक्कत होती है। ये पियाजे के एक्सपेरिमेंट्स में से भी एक एक्सपेरिमेंट है, ये ट्यूब वाला भी, और कि उसको मान लीजिए स्कूल जाने का रास्ता तो पता है बट वापस कैसे आना है उसमें वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है। ठीक है बात, क्लियर है बात। चलिए एक और चीज है इस स्टेज में, वो है एनिमिज्म, यानी निर्जीव को सजीव समझता है। यानी इस बॉटल, ये बॉटल अगर उसके पैर पे गिर जाए तो उसको लगेगा बॉटल ने मुझे चोट लगाई है, तो बॉटल के दो थप्पड़ अगर लगा दे मम्मी तो दिल को तसल्ली आ जाएगी कि हाँ इसको भी चोट हुई लगी होगी, इसको भी दर्द हुआ होगा। जबकि बॉटल क्या है, निर्जीव है, है ना, इसमें अपनी कोई जान नहीं है, अपनी कोई कुछ फीलिंग्स नहीं है कि इसको कुछ हर्ट नहीं हो रहा, बच्चे को ही हुआ है हर्ट। तो इस पे एक क्वेश्चन आता है कि अगर आप देखेंगे कि सूरज क्या है, गुस्सा है इसलिए ज्यादा गर्मी है आज, ये क्या हुआ, ये हो गया एनिमिज्म, कि बच्चों को लग रहा है कि आज तो, और ऐसा कहा भी जाता है ना बचपन में, भाई सूर्यदेव नाराज है आज, बहुत गुस्सा गुस्सा कर रहे हैं इसलिए बारिश हो रही है, क्योंकि मूड है आज बारिश करने का। तो ये क्या हुआ, ये एनिमिज्म है, निर्जीव को सजीव समझना, लिविंग थिंग्स को या नॉन लिविंग थिंग्स को भी लिविंग थिंग्स की तरह देखना। बच्चे बचपन में गिर जाते हैं रेत आ, मिट्टी वगैरह में खेलते हुए, आजकल तो मौका कम ही मिलता है मिट्टी में खेलने का, तो मम्मियाँ या जो भी आसपास के बड़े लोग होते हैं वो कहते हैं अरे कोई बात नहीं चींटी मर गई, तो वो उतने में खुश है, हाँ चींटी मर गई होंगी, ठीक है ना। तो उसको लग रहा है मिट्टी को भी चोट लगेगी, उसको दो थप्पड़ लग जाए या कुछ हो जाए, टेबल से चोट लग गई तो उसको माँ बाप दो थप्पड़ लगा देते हैं, डांट देते हैं, अरे मेरे बच्चे को मारेगी। तो इसमें क्या हुआ, उसको तसल्ली मिल गई, उसको लग रहा है टेबल को भी हाँ चोट लग रही है। तो ये एनिमिज्म है, निर्जीववाद कहते हैं, सजीववाद कहते हैं इसको, कि निर्जीव चीज भी सजीव लगती है उसे। ईगोसेंट्रिज्म, इको नहीं है ये ईगो है, ठीक है। ईगोसेंट्रिज्म बोले तो यानी अहम केंद्रित है बच्चा।
अहम केंद्रित मतलब सेल्फ सेंटर्ड है, उसे लगता है इस अवस्था में कि जैसा वो सोचता है वैसा ही पूरी दुनिया सोचती है। अगर उसे डोरेमोन पसंद है तो उसके पिताजी, उसके दादाजी, उसकी दादी, उसके भाई बहन, उसके चाचा, मम्मी, मामा, फूफा, प्राइम मिनिस्टर जी, सबको वही पसंद होगा, है ना। डोरेमोन किसी को ना पसंद हो ऐसा पॉसिबिलिटी ही नहीं है बच्चे के दिमाग में। क्यों? क्योंकि वो है ईगोसेंट्रिक, ठीक है, यानी अहम केंद्रित है बच्चा, ईगोसेंट्रिक है। इसी से एक ईगोसेंट्रिक स्पीच भी निकल के आती है। ईगो सेंट्रिक है, अहम केंद्रित है। अहम का मतलब ये नहीं कि बहुत घमंडी है, उसको पता भी नहीं है घमंड क्या होता है इस एज में, क्योंकि दो से सात वर्ष की अवस्था है। बट हाँ, वो सेल्फ सेंटर्ड है एक तरह से, उसको ये लगता है कि एवरीवन फील्स द सेम और in the same way as he और she feels, यानी जैसा उसको महसूस होता है किसी चीज के बारे में वैसा ही सब महसूस करते हैं। तो उसके लिए उसकी दुनिया में उससे इंपॉर्टेंट कुछ और नहीं है। अगर पिताजी को इस्तीफा देना पड़ गया आज ऑफिस में, कुछ बात हो गई और बहुत ही वो बहुत सीरियस मूड में घर आए हैं, फिर भी वो कहेगा पापा या मम्मी मैंने ये पेंटिंग बनाई है, देखो ना कितनी बढ़िया है। अब उनका मूड अलग ही है, माता जी का मूड अलग ही है, कुछ और ही हुआ है उनके जीवन में, लेकिन ये कह रहा है पहले इस पे ध्यान दो, बाद में पीना पानी, सांस भी बाद में लेना, पहले मेरी पेंटिंग देखो कितनी अच्छी पेंटिंग है। अगर नहीं पसंद आई तो रोने लग जाएगा या गुस्सा करेगा, ऐसा भी हो सकता है। या फिर कोई फेवरेट कार्टून है, मान लीजिए डोरेमोन है, तो उसको लग रहा है ये मेरे भाई का भी फेवरेट होना चाहिए, ये चॉकलेट इसकी भी फेवरेट होनी चाहिए। अगर वो कोई शो देखता है, कोई एक, आजकल तो ये भी चलने लगा है ना यूट्यूब पे, मान लीजिए कोई व्लॉगर है, बच्चे बहुत देखते हैं, और आप कह दीजिए कि ये तो मुझे नहीं पसंद है, ऐसे कैसे नहीं पसंद, उससे बढ़िया तो दुनिया में इंसान नहीं है कोई, है ना। तो ये क्या हुआ, ईगोसेंट्रिज्म है कि उसको लग रहा है कि मेरे थॉट के अलावा दूसरा थॉट एग्जिस्ट नहीं करता। तो ये हो सकता है आपको पसंद है मुझे नहीं है, लेकिन वो अभी अहम केंद्रित, कुछ लोग जमाने भर रह जाते हैं ये अहम केंद्रितता उनमें, तो ईगोसेंट्रिक यानी अहम केंद्रित है, ठीक है। अब ये ईगोसेंट्रिक स्पीच की भी उन्होंने बात की है, उस पर हम वाइगोत्स्की पढ़ते समय आएंगे। इसी उम्र में ईगोसेंट्रिक स्पीच, अहम केंद्रित वाक होता है जब बच्चा खुद से ही बातें करता है बोल बोल करके। एक बहुत महत्वपूर्ण चीज जहां से क्वेश्चन भर भर के आए हुए हैं ऑनलाइन एग्जाम में, सिंबॉलिक थॉट, यानी ये सिंबॉलिक थॉट की अवस्था है कि बच्चा सिंबल्स के थ्रू, चिन्हों के थ्रू सीख जाएगा, उसके दिमाग में, यानी लैंग्वेज, लैंग्वेज का ज्ञान, जैसे पेन को, यानी सिंबल्स के थ्रू दुनिया की रिप्रेजेंटेशन उसके दिमाग में डेवलप होने लग जाएगी। ये पेन है, ये मैं हालांकि रॉकेट बना देती हूँ पेन के नाम पे हमेशा, बट आप मान लीजिएगा कि एक पेन है, तो उसको पता है कि पी एन पेन जो है वो रिप्रेजेंट करता है इस पेन को। उसके दिमाग में सिंबॉलिक स्टेज है, सिंबॉलिक थॉट है कि अब वो सिंबल से समझ जाता है कि पेन मतलब ये चीज उसके दिमाग में एकदम से सिंबल के रूप में आ जाएगी, ठीक है। पानी यानी कुछ तो उसके दिमाग में एक इमेज बनेगी, तो वो लैंग्वेज को कि ए फॉर एप्पल होता है, तो ये क्या वो सिंबल हो गया, तो सिंबॉलिक स्टेज है दो से सात वर्ष की अवस्था, ठीक है बात। चिन्हों के माध्यम से वो सीखने लगेगा।
कुछ कुछ हद तक फिर जब ये चीज और डेवलप होगी तो मान लीजिए आपको पता है एक रेड लाइट पर यू टर्न लेना मना है और व्हाटएवर, तो वो ये भी एक सिंबल्स का ही रिप्रेजेंटेशन है, ठीक। ए फॉर एप्पल होता है, दिमाग में एप्पल बनेगा, क्या है, सिंबल, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, सिंबॉलिक थॉट आ गया और वो लैंग्वेज को या सिंबल्स को समझने लगता है। लैक ऑफ conservation होता है, यानी संरक्षण की कमी होती है कि बच्चों को लगता है कि ये जो बीकर ए है इसमें पानी ज्यादा है क्योंकि इसकी हाइट ज्यादा है, वो ये नहीं समझ पाता कि बी की चौड़ाई ज्यादा है, दिखने में हो सकता है कि पानी ए में ज्यादा हो लेकिन दोनों में बराबर हो सकता है। तो ये लैक ऑफ conservation है, संरक्षण की कमी है कि शेप और साइज के चेंज होने पे। जैसे ये क्या है भाई, शेप ही तो अलग है, इसकी शेप और साइज अलग है, शेप और साइज अलग है, इसका शेप और साइज अलग है, लेकिन क्वांटिटी या वॉल्यूम सेम हो सकती है। तो वो ये नहीं समझ सकता कि शेप और साइज चेंज होने पे भी वॉल्यूम सेम हो सकता है, अमाउंट सेम हो सकती है, ये वो नहीं समझ पाता। Centration यानी ये एक चीज है, लिमिटेशन है ये अपने आप में, ये गुण नहीं है इस स्टेज का। Centration यानी एबिलिटी टू कॉन्सेंट्रेट भी कह दिया जाता है पेपर में इसको, कि बच्चा एक जगह पे ध्यान लगा करके देख पा रहा है। ध्यान लगाने का मतलब ये नहीं बहुत अच्छा कॉन्सेंट्रेशन है, इसका मतलब है बच्चा केंद्री, केंद्रित है किसी एक पक्ष पे। जैसे आजकल हमें मोच आई हुई है तो हमारे पास यही एग्जांपल्स हैं। जैसे बच्चे को अगर आप ये दिखाएं तो उसका ज्यादा चांसेस है कि उसका ध्यान इसके रंग पे जाएगा, बजाय कि इसकी शेप पे जाने के या इसकी यूजेस पे जाने के या ये क्या इसमें कितना क्वांटिटी है इस सब पे जाने के, वो किसी एक चीज पे फोकस करेगा, यानी सेंटर्ड होगा, है ना। तो केंद्रीकरण यानी केंद्रित होगा किसी एक पक्ष पे ही इसके, वो ये नहीं सोचेगा कि इसमें अमाउंट कितना है, इसकी शेप क्या है, इसका साइज क्या है, है ना। तो ये है आपका Centration का गुण। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक जी, कहाँ जाऊं, जाने का कोई ऑप्शन नहीं, आते लोग यहाँ अपनी मर्जी से, जाते हमारी मर्जी से। तो ये थी कहानी आपकी सिंबॉलिक स्टेज की। ठीक, आते हैं कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज पे, बहुत महत्वपूर्ण है। अच्छा, सिंबॉलिक स्टेज में भी ये जो आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज है इसमें दो तीन चीजें बहुत महत्वपूर्ण है, मैं एक बार टिक करा देती हूँ, आप देख लीजिएगा इसको। Centration यानी ये लिमिटेशन है, प्रॉब्लम है। सिंबॉलिक थॉट एक अच्छी बात है यहाँ पे, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक है कि सिंबल्स के थ्रू सीखना शुरू कर देगा। लैक ऑफ conservation भी प्रॉब्लम है, ये भी, ये जिसपे भी क्रॉस लगा रही हूँ उसका मतलब ये इसकी लिमिटेशंस है। ईगोसेंट्रिक है, ये भी एक लिमिटेशन है। एनिमिज्म भी एक लिमिटेशन है। लैक ऑफ रिवर्सिबिलिटी भी क्या है, लिमिटेशन है। लॉजिक की कमी भी लिमिटेशन है। लेकिन गुण क्या है, एक ही चीज है, सिंबॉलिक थॉट। ठीक है, यानी सिंबल्स के माध्यम से सीख लेता है। देखते हैं, समझते हैं कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज यानी सात से ग्यारह वर्ष, फटाफट से समझेंगे इसको। यह है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, यानी ऑपरेशन का मतलब है कि लॉजिक, अब इसमें लॉजिक आ गया, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल यानी कॉन्क्रीट चीजों के प्रति लॉजिक। तो लॉजिक यहां पहली बार अगर पूछा जाए लॉजिक कहां आता है, तर्क कहां आता है, यहीं पर आएगा। लेकिन कैसा तर्क है, इंडक्टिव थॉट है, है ना, आगमनात्मक चिंतन है, जिसमें आप उदाहरण से नियम की ओर जाते हैं, एग्जाम्पल टू रूल जाते हैं, एग्जाम्पल टू क्या जाते हैं, रूल जाते हैं। ठीक है, आपको बताया गया कि कोई एक पेड़ है, उसके बारे में बताया गया अच्छा ये हरे रंग की होती है इसकी पत्ती, फिर आपको और चार पत्तियां दिखाई गई और फिर कहा गया सारे पेड़ हरे रंग के होते हैं। क्या हुआ? उदाहरण से संज्ञा के चार उदाहरण दिए गए, बाद में परिभाषा बताई गई। ये क्या हुआ? इंडक्टिव रीजनिंग। तो यहाँ पे लॉजिक तो आ जाएगा, लेकिन कॉन्क्रीट चीजों के प्रति, यानी मूर्त चीजें। मूर्त क्या है? जिसको आप टच और फील कर पाए, जिसको आप देख पाए। जैसे ये बॉटल मूर्त हो सकती है, ये पेन मूर्त है, मैं भी आपके लिए मूर्त हो सकती हूँ जिसको आप देख पा रहे हैं, टच कर पाएंगे, फील कर पाएंगे, ठीक है। ये सब क्या हुआ? ये सब मूर्त चीजें हैं, ठीक। लेकिन अगर आपको कहा जाए कि लव, ऑनेस्टी, वैल्यूज, इनको टच फील करोगे? ये डायरेक्ट सामने नहीं है बट इनको इमेजिन किया जा सकता है। तो वो चीजें जिनको टच और फील किया जा सकता है, डायरेक्टली छुआ जा सकता है, देखा जा सकता है, वो कॉन्क्रीट है। और ये दोनों वर्ड याद रखिएगा, कॉन्क्रीट यानी मूर्त चीजें जिनको आप डायरेक्टली सामने देख सकते हैं, एब्स्ट्रैक्ट है जिनके बारे में सोचा जा सकता है या हद से हद फील कर सकते हो। एब्स्ट्रैक्ट यानी अमूर्त, जो चीजें सामने नहीं भी हैं। मान लीजिए जैसे बोला जाता है ना कि मान लिया कोई चीज आपको नहीं पता, जैसे आईक्यू का आपको नहीं पता कि आईक्यू क्या है, बट आपके पास मेंटल एज दी हुई है बारह साल, क्रोनोलॉजिकल एज दी हुई है दस साल, गुणा कर लिया आपने सौ से, और यहां पे आपने मान लिया कि आईक्यू एक्स है, या अगर मान लेते हैं आईक्यू दिया हुआ था पहले से और मेंटल एज को आपने एक्स मान लिया, तो ये एब्स्ट्रैक्ट चीज है। ये बहुत दो साल के बच्चे को नहीं सिखा सकते आप, क्योंकि ये मूर्त चिंतन नहीं है, ये अमूर्त चिंतन है। इसमें आप हल्का सा एब्स्ट्रैक्ट थॉट लगाएंगे। हालांकि इसमें भी अमूर्तता हम कम दिखा रहे हैं, मूर्तता ही ज्यादा है एक्स मानने में भी। एब्स्ट्रैक्ट क्या हो सकता है? कोई आप फिजिक्स का कोई चीज पे सोच रहे हैं, कोई ऐसे मुद्दे पे सोच रहे हैं जिसपे अभी तक कोई पहले से कंक्लूजन नहीं है। तो अमूर्त जो कल्पना में है या जिनको आप डायरेक्टली सामने नहीं देखते, जिनके लिए हाइपोथेसिस यानी परिकल्पना करनी पड़ेगी। परिकल्पना, इमेजिनेशन और हाइपोथेसिस में अंतर है। इमेजिनेशन क्या होती है? सिंपली आप कुछ भी ख्वाब पका लीजिए अपने, और हाइपोथेसिस क्या है? परिकल्पना, जिसका कुछ लॉजिक होगा, कुछ आधार होगा जिसका। तो कॉन्क्रीट ऑपरेशनल यानी मूर्त चीजों के प्रति लॉजिक सबसे पहले आएगा, इंडक्टिव रीजनिंग आएगी सबसे पहले, आगमनात्मक तर्क। कॉन्क्रीट यानी मूर्त चीजों के प्रति लॉजिक। वस्तुओं का वर्गीकरण यानी क्लासिफिकेशन, तीन चीजें आ जाती हैं, इसकी एक ट्रिक भी है, सीसीएस से याद रखना है, सीसीएस चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी नहीं, सी फॉर कंजर्वेशन यानी संरक्षण की क्षमता आ जाती है बच्चे में, यानी अब आप उसको छोटे बर्तन में पानी दे दो, बड़े में दे दो, उसको पता है कि यार कोई दिक्कत नहीं। अभी एक क्वेश्चन आया था कि एक बच्ची है, एक बड़ी सी चॉकलेट है, उसमें से उसकी बहन को कुछ पीसेस दिए गए हैं और कुछ उसको, दोनों बराबर हैं, लेकिन ऐसा होता है ना कई बार कि जब आप छोटे होते हैं तो आपको चिल्लर से बहुत प्यार होता है। आप अक्षरधाम जाते थे पहले, अभी भी पता नहीं वहां पे मशीन्स हैं कि नहीं, दस रुपए का नोट डाल करके एक एक के सिक्के आ जाएंगे। अब वो दस सिक्के ज्यादा अच्छे लगते हैं एक नोट से। आज अभी कोशिश तो ये रहती है मेरे पास भी, जैसे चिल्लर इकट्ठे हो जाएं तो मैं कोशिश करती हूँ उससे नोट मिल जाए, कौन वजन लेके घूमेगा, फर्क तो पड़ नहीं रहा कुछ। तो ये क्या हुआ, संरक्षण की जब तक कमी होगी तो हमें लगता है शेप और साइज के बदलाव से कुछ फर्क पड़ रहा है, जबकि ऐसा नहीं होता। वॉल्यूम पे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्वांटिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे बर्तन में पानी ऐसा साइज हो चाहे ऐसा साइज हो, अमाउंट सेम रहती है। यदि पानी 200 ml है तो वो 200 ml रहेगा, यानी शेप और साइज के चेंज होने से क्वांटिटी चेंज नहीं होती। यही समझ यही समझ या वॉल्यूम चेंज नहीं होता, यही समझ conservation है, संरक्षण है कि बच्चों को अब समझ आ गया है कि वॉल्यूम सेम रहेगी, शेप और साइज बेशक आप चेंज कर लो। ठीक, वस्तुओं का संरक्षण यानी अचीव्स conservation, या फिर हम कह सकते हैं कलेक्शन ऑफ थिंग्स, चीजें इकट्ठा भी करता है इसी स्टेज में। रिवर्सिबिलिटी की अगर हम बात कर रहे हैं, यानी अब उसको पता है कि बर्फ को पानी बनाया जा सकता है, पानी को बर्फ बनाया जा सकता है, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। अब वो पलटावी का गुण उसके अंदर आ गया है। चीजों को असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना, यानी बढ़ते और घटते क्रम में लगाना। कई बच्चे प्री ऑपरेशनल स्टेज में भी ऐसा कर पाते हैं कि असेंडिंग डिसेंडिंग में लगा पाते हैं। इस बात पर पियाजे का क्रिटिसिज्म भी है, इस बार भी पेपर में पूछा हुआ है कि उन्होंने प्री ऑपरेशनल स्टेज के बच्चों की जो क्षमताएं हैं उनको कम आका है, है ना। जबकि ऐसा बहुत बार होता है कि यदि एक डिपेंड करेगा ना किस सोशियो कल्चरल एनवायरनमेंट से बच्चा आ रहा है। अगर कोई बच्चा है जिसके घर में दुकान है तो उसके लिए तो गणित बहुत ईजी है, उसको पता है कि वो फटाफट से हिसाब लगा जाएगा, ये घटते बढ़ते क्रम को समझना उसके लिए बहुत बड़ी बात नहीं है। मतलब एक्सपीरियंसेस भी तो मैटर करेंगे कि वो किस सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में रह रहा है, जबकि इस चीज को पियाजे ने लगभग इग्नोर किया है। ऑफलाइन के लिए क्या रजिस्टर करना पड़ेगा या आप एड्रेस प्रोवाइड करोगे? डायरेक्टली आना है जर्मन, बस इतना ध्यान रखना है कि टाइम से आ जाना है, क्योंकि वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला सीन है। वैसे सीट्स हमारे पास होती हैं काफी, लेकिन फिर भी अगर भर जाती हैं सीट्स तो फिर उसमें हम कैसे ही क्या ही कर पाएंगे, तो वो थोड़ा सा जल्दी आप अगर आ पाए तो बहुत अच्छा होगा। ठीक है प्रतिभा, चलिए कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करना, फ्री क्लासेस हैं, आप सभी आमंत्रित हैं देश भर से। संडे को मिलेंगे, जो भी आपके मन में डाउट हो दुनिया के वो लेके आइएगा, पेपर से रिलेटेड और जीवन से भी। डिसेंट्रेशन यानी विकेंद्रीकरण। सोचा तो था कि ज्यादा दिन भी लगा दें क्लास, बट अभी ये केवीएस के अनाउंस होने के वजह से भी मेरे खुद के भी एग्जाम्स हैं और बहुत ज्यादा हेक्टिक चल रहा है इतने टाइम से, तो और ऊपर से ये इतना डिटेल में अभी ऑनलाइन मैं सारा कुछ करा चुकी हूँ, तो जहां पे भी आपको दिक्कत होगी वो वहां बिल्कुल सॉल्व की जाएगी, या जो बहुत ही की पॉइंट्स होंगे उनको हम डिस्कस करेंगे। चार पांच छह घंटे जितने लगेंगे कोई दिक्कत नहीं है। देखिएगा कल ये सीडीपी की मैराथन आपकी कंप्लीट हो जाएगी, फिर हम बाकी सब्जेक्ट्स को थोड़ा सा रुक के ये ऑफलाइन क्लास हो जाए और पेपर के टाइम पे फिर हम बाकी सब्जेक्ट्स निपटा देंगे। नोट्स आपको उससे पहले ही दोनों सब्जेक्ट के ईवीएस और मैथ्स pedagogy के मिल जाएंगे। देखिएगा conservation अचीव हो जाएगा, सीसीएस क्लासिफिकेशन यानी चीजों को उनकी शेप या उनके कैरेक्टरिस्टिक्स, उनकी विशेषताओं के आधार पर लगाना। जैसे ट्रायंगल है तो एक साथ रखेंगे, अगर स्क्वायर शेप है तो एक साथ रखेंगे, एक साथ कैटेगराइज करेंगे, क्लासिफाई करेंगे, सर्कल है तो एक साथ रखे जाएंगे। यानी कैटेगरीज में विभाजित कर पाना, वर्गीकरण कर पाना चीजों की, उनका कलर, शेप, साइज, यानी उनकी विशेषताओं के आधार पे। कि भाई मान लीजिए आपको पता है कि ये दो पेन एक जैसे दिखते हैं तो इनको एक साथ रखेंगे, दो सेम कलर के पेन को, इनको एक साथ वर्गीकृत कर दिया, तो ये क्या है, क्लासिफिकेशन आ गया बच्चे को कि जो भी सिमिलैरिटीज हैं, अंतर है, उनके आधार पे वो क्लासिफाई कर पाए। ठीक है, डिसेंटर कोई भी कोई दिक्कत नहीं है, केवीएस की भी कर रहे हो, लगता है डाउट आउट है, सीटेट के सिलेबस में आ सकते हो। आप क्या स्टडी कर रहे हो? अरे यार मैं मजाक कर रही हूँ <laughs> मतलब मुझे मास्टर्स के एग्जाम देने हैं, वो बस पूछो मत क्या ही है, मुझे नहीं पता, हो सकता है ना भी दूं अगर बहुत ज्यादा हेक्टिक रहा तो, क्योंकि वो प्रायोरिटी तो अभी नहीं है। क्लासिफिकेशन यानी <clears throat> आपका वर्गीकरण, बट आगे पीएचडी वीएचडी करने का मन कर गया तो फिर मास्टर्स जरूरी है। देखिए वर्गीकरण, ठीक। सीरिएशन यानी क्रम में लगाना, बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में, असेंडिंग डिसेंडिंग, आरोही अवरोही क्रम में, ठीक। तो ये तीनों गुण इसी स्टेज में आ जाएंगे, याद रखेंगे। सीसीएस से डिसेंट्रेशन भी आ जाता है, conservation आ ही जाता है। यही ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट हैं, संरक्षण आपका, ये संगठीकरण या आप जो भी कहना चाहें इसको, क्लासिफिकेशन को वर्गीकरण, सीरिएशन को क्रम में लगाना हम कह सकते हैं, ठीक है। सात से ग्यारह की स्टेज थी, ये लास्ट स्टेज है, इसके बाद जाइएगा मैडम। सो रही हो तुम? भाई साहब कमाल के लोग हैं, खतरनाक लोग हैं, एकदम खतरनाक लोग हैं। चलिए बहुत ही बढ़िया, कुछ लोग यहाँ सो गए हैं चादर वादर तान के। ऑफलाइन क्लास को लाइव कर दीजिए, कोशिश करेंगे आरती, क्योंकि उसमें क्या होता है फिर वो लाइव वालों को समझ नहीं आता कि वहां चल क्या रहा है, वहां अलग ही कहानी चल रही होती है, तो आपको पीछे से कई बार आवाज नहीं आएगी, कुछ और होगा, देखेंगे। उदय सर लेंगे एक डाउट सेशन ले लेंगे उससे पहले, मतलब मेरी क्लास जो है वो एक से चार पाँच छः जब तक भी चलेगी, और उदय सर ग्यारह से एक तक आपके साथ होंगे, तो उस दौरान आप जो चाहें उनसे पूछ सकते हैं। देखिएगा फॉर्मल ऑपरेशनल की अगर हम बात करें फॉर, और बाकी आपकी ऐप पर हो जाएंगी जो बाकी सब्जेक्ट की मास्टर क्लासेस हैं। फॉर्मल ऑपरेशनल ग्यारह से पंद्रह वर्ष हाईएस्ट स्टेज है। एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, अमूर्त चिंतन, जब भी कॉन्क्रीट से ऊपर की बात आए तो जहां पे भी एब्स्ट्रैक्ट वर्ड लिखा है समझ जाएगा ग्यारह साल से पहले कोई एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग नहीं आती। अमूर्त चिंतन, जो चीजें हैं भी नहीं सामने उन पे सोचना, है ना। पापा क्यों परेशान है वो आप मूड से समझ पा रहे हैं, आप चीजें आसपास चल क्या रहा है आप सोच पा रहे हैं, जो चीजें सामने नहीं भी हैं, कोई नहीं भी कह रहा तब भी कुछ चीजें समझ में आ रही हैं। लॉजिक किसके बारे में? अमूर्त चीजों के बारे में। तभी आप मैथ्स पढ़ते हैं, केमिस्ट्री पढ़ते हैं, अलग अलग सब्जेक्ट, साइकोलॉजी, सब में थोड़ी बहुत अमूर्तता की जरूरत होती है, फिलोसफी, ठीक। तो कॉन्सेप्ट्स को समझना जो अमूर्त हैं, जो सामने नहीं भी हैं। दूसरी एक चीज है हाइपोथेटिको डिडक्टिव रीजनिंग, ये इंपॉर्टेंट है। देखो डिडक्टिव रीजनिंग यानी निगमनात्मक तर्क के रूल से, मान लीजिए आपको कोई रूल दे दिया, उसके हिसाब से उस फॉर्मूला के बेसिस पे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो रूल टू एग्जाम्पल जाना निगमनात्मक तर्क है। रूल टू एग्जाम्पल जाना क्या है, निगमनात्मक तर्क है, ठीक है। डिडक्टिव रीजनिंग यानी इसी स्टेज में आ जाती है। हाइपोथेटिको, हाइपोथेटिको का मतलब सिंपल है, ये बहुत कम लोगों में डेवलप हो पाती है। हाइपोथेटिको यानी परिकल्पनात्मक, यानी कुछ डेटा आपके पास है उसके आधार पे परिकल्पना करके आप सोच रहे हैं। ऐसा नहीं है आंख बंद करके कुछ भी कल्पना कर ले रहे हैं, मैं हवाओं में उड़ रही हूं, है ना, ऐसा नहीं है। कुछ तो डेटा होगा, हवाओं में उड़ रहे हो तो भाई एक स्पेस एक्स बनाना है, कुछ करना है, तो उसके आधार पे कुछ तो डेटा, कुछ तो लॉजिक कहीं तो होगा। तो परिकल्पना जो किसी चीज के आधार पे हो, जैसे मान लीजिए कोई इकोनॉमिस्ट है तो मंदी आने वाली है, ये वो हाइपोथेसिस करके डिडक्टिव लॉजिक लगा करके बता पाएंगे, ऐसा नहीं है सपने में बता देंगे। अगर कोई मार्स पे हम मिशन भेज रहे हैं तो उसमें hypothetical deductive reasoning, abstract thinking भरपूर लगी होगी। तो ये हाईएस्ट लेवल एक तरह से तर्क का अगर हम देखें कि एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कर पाएगा बच्चा लास्ट स्टेज में, फॉर्मल ऑपरेशनल में। अगर सिर्फ पूछा हो लॉजिक कब आता है, आप कहेंगे कॉन्क्रीट ऑपरेशनल। कॉन्क्रीट चीजों के बारे में लॉजिक कब आता है, आप कहेंगे सात से ग्यारह कॉन्क्रीट ऑपरेशनल। जैसे ही एब्स्ट्रैक्ट चीजों के बारे में लॉजिक पूछा हो, आप समझ जाएंगे बात फॉर्मल ऑपरेशनल की हो रही है। वर्ड एब्स्ट्रैक्ट यूज ही इसी स्टेज के लिए होता है, ठीक है। और वो जो कलेक्टिव मोनोलॉग था वो आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज में आएगा, याद रखिएगा उसको, तीन से छह के आसपास, यानी दो से सात वाली ही स्टेज में। अब आ जाती है बात वाइगोत्स्की की। एक और चीज है जो पियाजे ने बहुत ही अच्छी कही है, जो आपसे पूछी जा सकती है, वो ये है कि जो बड़ों की, यानी एक तरफ है अडल्ट्स, वयस्क, है ना, इक्कीस साल का व्यक्ति है कोई, अडल्ट कह रहे हैं हम उसको, अठारह साल के हो गए हैं अब आप वोट दे सकते हैं, अडल्ट हो गए। और दूसरी तरफ है चिल्ड्रन, यानी किड्स अगर मैं कहूं, है ना, बच्चे अगर मैं कहूं, तो इन दोनों की जो थिंकिंग है, दोनों सोचते अभी तुमको कहीं नहीं जाने का है, बैच की वैलिडिटी एग्जाम तक रहेगी, हाँ लगभग एक साल तो रहती ही है, एक बार देख लो उसमें लिखा होगा। जैसे अनुराग कह रहे हैं कि निशा इज एब्स्ट्रैक्ट, हाँ, और मैं कॉन्क्रीट हूँ आपके लिए, बहुत ही बढ़िया, एकदम गजब की लॉजिक आपको सही दिमाग में फंस रही हैं बातें, इसका मतलब ये हुआ है ना, बहुत ही बढ़िया, ठीक। तो आप ऐसा भी कह सकते हैं। हाँ बफरिंग हुई बीच में, कुछ तो गड़बड़ रहती है, देखिएगा। अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, अडल्ट्स और चिल्ड्रन की, किड्स और <clears throat> अडल्ट्स की, वयस्कों की, तो थिंकिंग दोनों में होगी। एक जो छोटा बच्चा है, छोटी बच्ची भी जो है वो भी सोचती है, जैसे निशा क्या है, छोटी बच्ची है, ठीक। और एक बड़ा बच्चा है, बड़ा बच्चा नहीं बेसिकली अडल्ट है, वो भी क्या है, ये वाले चचा भी सोचते हैं और ये किड भी सोचता तो है ही, दिमाग में तो कुछ थॉट्स आते ही होंगे, ठीक है ना। तो अगर हम कहें किड को थोड़ा और सुंदर बना देते हैं, तो अगर हम कहें किड के भी दिमाग में थॉट्स हैं और बड़े व्यक्ति के दिमाग में भी थॉट्स हैं। क्या दोनों बराबर सोचते होंगे? हाँ, हू नोज भाई, एक मेंटल प्रोसेस चलता ही रहता होगा कुछ ना कुछ। हम कहेंगे हाँ, अमाउंट में तो कोई खास अंतर नहीं होता, यानी अमाउंट तो सेम ही है, मात्रा तो सेम ही है, सोचते तो दोनों ही हैं, मात्रा में क्या कमी है, दिन भर सोचो कौन सा पैसे लगते हैं, ठीक है जी। और अगर हम कहें इसको दूसरे शब्दों में क्वांटिटी कह सकते हैं, यानी मात्रा को हम क्वांटिटी कह सकते हैं, यानी क्वांटिटी सेम होती है छोटे और बड़ों की सोच की। बात तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं किसकी, किड्स की, तो यहाँ पे काइंड अलग हो जाएगा, प्रकार अलग हो जाएगा। बच्चा अपने खिलौने के बारे में सोचेगा, बड़ा व्यक्ति सोच रहा है सैलरी कब आएगी यार, फलानी जगह घूमने जाना था, इस जगह डेट पे जाना था, ये किताब लेनी थी। अलग अलग तरह के बड़े लोग हैं भाई, जिसका जो प्रकार हो, है ना। और अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे तो काइंड में अंतर है, या मैं कहूं क्वालिटी ऑफ थॉट में अंतर है, जो प्रकार है उसमें अंतर है, गुणात्मकता में अंतर है, गुणात्मकता में अंतर है, क्वालिटी डिफरेंट है थॉट की। ये नहीं कह रहे कि बच्चों की थिंकिंग इंफीरियर है, बच्चों की थिंकिंग निचले स्तर की है, ऐसा नहीं है। बच्चों की थिंकिंग डिफरेंट है, है उनकी भी थिंकिंग, अमाउंट सेम है, क्वांटिटी सेम है, बस सोचते अलग तरह से हैं, सोचते बच्चे भी हैं। तो amount is same but kind is different, या quantity is same but quality is different, that's it. ठीक है, ये पेपर में खूब पूछा गया है। पियाजे को डिटेल में समझना चार दिन लगते हैं कम से कम, कई बार हम जब डिस्कस करते हैं करियर पे भी, ऐप में भी। तो अभी कोशिश तो पूरी ये रही है कि डिटेल के साथ डिस्कशन हो, जिसमें आप ज्यादातर चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। इससे बाहर और क्या ही पूछ सकता है आपसे, दुश्मनी होगी तभी पूछ पाएगा। देखिए एग्जामिनर की, जो कि है नहीं आपसे। लेव वाइगोत्स्की की अब हम बात कर लेते हैं। तो वाइगोत्स्की क्या कहते हैं? वाइगोत्स्की की थियरी का नाम एक नंबर का क्वेश्चन है, सोशियो कल्चरल अप्रोच, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। वाइगोत्स्की कह रहे हैं जिस समाज और संस्कृति में हम रह रहे हैं उसका बहुत बड़ा प्रभाव है हमारे ऊपर। बात ठीक है नहीं है विनोद, बताओ फटाफट से। देख रहे हो विनोद, निशा छोटी बच्ची है, ऐसा ऐसा मजाक उड़ा रहे हैं लोग कमेंट में। तुमको जाना मांगता है, मत जाओ यार, मैं छोड़ दूंगी तुमको, मन नहीं लगता यार फिर। देखो एक बार, निशा छोटी बच्ची है कि नहीं पता नहीं, बट पानी तो मैं ही पिला रही हूँ। चलो समझते हैं। अगर हम बात करते हैं, बता दो अपने घर वालों को कि मैं आज क्लास के बीच में लेट के, फैल के, ब्लैंकेट ओढ़ के और चैटिंग कर रही हूँ।
हैं यार क्या, देखो एक बार, ये भी जरूरी काम होता है। देखिएगा, अगर हम बात करते हैं वाइगोत्स्की की, तो वाइगोत्स्की क्या कह रहे हैं समझते हैं। वाइगोत्स्की कह रहे हैं जिस समाज और संस्कृति में हम रह रहे हैं उसका प्रभाव पड़ेगा हम पे। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी इस बात को समझने में अगर हो रही है तो बता दीजिए, नहीं भी हो रही है तो भी आप बता सकते हैं। थियरीज दोनों करेंगे, दो घंटे लगे, चार घंटे लगे। अभी तक हम अगर देखें तो चार छह घंटे की क्लास हमारी लग चुकी है सीडीपी पे, तीसरा दिन है ये। निशा कौन है? निशा एक भूत है। <clears throat> निशा बेसिकली आपकी पोल वाली दीदी है। जब क्वेश्चंस होते हैं तो पोल लगता है let's learn पे साथ में। देखिएगा, और भी बहुत सारी पहचान इनकी है, बट अभी के लिए इतना ही काफी है। देखिए, तो एक रूसी मनोवैज्ञानिक यानी एक रशियन साइकोलॉजिस्ट, बहुत ही कम एज में इनकी डेथ हो गई थी। यह एक सामाजिक रचनावादी है। हंस रही हो? कर ले, पढ़ लें, बहुत सीरियस बातें चल रही हैं, मजाक सिर्फ मैं कर सकती हूँ। कह रही है, मैंने सोचा मुझे बोला जा रहा है कि बहुत कम एज में डेथ हो गई थी, मतलब सीरियसली भूत बन गई तुम। देख रहे हो लोगों की फैंटेसी कैसी कैसी है। तो रशियन मनोवैज्ञानिक हैं, एक सामाजिक रचनावादी थे, यानी सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट रहे ये। सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट, कंस्ट्रक्टिविस्ट वो व्यक्ति जो कहे कि बच्चा एक्टिवली नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर सकता है, समाज के माध्यम से, समाज में अंतःक्रिया करके, एक्टिविटी करके, हम जिस जिन लोगों के बीच रह रहे हैं, कहा जाता है ना, you are the average of five people you are surrounded with, वही जिन पांच लोगों के आसपास आप रहते हो उन्हीं का औसत हो आप। क्यों? क्योंकि समाज और संस्कृति में इंटरेक्शन से, बातचीत से, रहने से क्या होगा, हमारी बुद्धि, हमारा संज्ञान विकसित होगा। तो थियरी ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट की ही है। मुझे भी लगा खतरनाक लोग हैं। देखिए, तो सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं पर ध्यान केंद्रित इन्होंने किया। भाई एक बच्चा है जो, अभी आपने एक मूवी देखी होगी, अभी आएंगे इस पॉइंट पे, पहले तीन पॉइंट्स इन्होंने सबसे महत्वपूर्ण समझे हैं। अभी हम जमानों से बात कहते आ रहे हैं कि S C L, society, culture और लैंग्वेज, ये क्या है? ये तीन महत्वपूर्ण चीजें हैं। अगर ये तीन चीजें आपके दिमाग में सेट हैं तो 90% चांस है कि आप वाइगोत्स्की के क्वेश्चन को गलत नहीं करेंगे। यानी सोसाइटी, कल्चर और लैंग्वेज, ये तीन चीजें सबसे महत्वपूर्ण है इनकी थियोरी में। अगर हम इसको ऐसे देखें तो सामाजिक सृजनवाद के जनक यानी सोशियो कंस्ट्रक्टिविज्म के फादर ऑफ सोशियो कंस्ट्रक्टिविज्म, रचनावाद के जनक हैं ये। बच्चे द्वारा ज्ञान का सृजन किया जाता है, ये हमें पता है। किसी भी बच्चे का विकास सामाजिक परिस्थिति में ही संभव है, इसलिए इन्होंने एज को महत्व नहीं दिया, या मैं कहूं बायोलॉजिकल एस्पेक्ट को, जैविक परिप्रेक्ष्य को इग्नोर कर दिया वाइगोत्स्की ने। जो जैविक पक्ष है उसको इग्नोर कर दिया वाइगोत्स्की ने। ये इनका क्रिटिसिज्म है, ये इनकी आलोचना है। जैसे कि भाई बायोलॉजी भी कुछ है इसको महत्व नहीं दे रहे, जीन्स भी कुछ है महत्व नहीं दे रहे उस लेवल का जिसका मिलना चाहिए। तो बच्चों का संज्ञानात्मक विकास, जो उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, उनका सोचना समझना, ज्ञान का निर्माण सामूहिक प्रक्रिया यानी ग्रुप में सिखाने से होगा। तो जब भी आपको ऑप्शन में ग्रुप की बात चलती हुई दिखाई दे और वाइगोत्स्की कहीं पूछा हो तो समझ जाइएगा कि यस, वाइगोत्स्की बिल्कुल इस बात को सपोर्ट करेंगे कि बच्चे एक दूसरे के साथ सहयोग करके, कोऑपरेट करके, असिस्ट करके, साथी समूह में पीयर ट्यूटरिंग के थ्रू सीखते हैं, ग्रुप लर्निंग के थ्रू सीखते हैं। ये बात वाइगोत्स्की ने कही है। बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया द्वारा ही सीखते हैं, मतलब सोशल इंटरेक्शन के थ्रू। क्लियर है बात या कोई दिक्कत है? कौन है ये व्यक्ति? निशा दीदी को बहुत बहुत धन्यवाद बोल दीजिए, पर्दे के पीछे उनका हमारे लिए बहुत योगदान है। प्रगति, मेरे ही आंसू आ गए ये सुन करके। अब मैं निशा दीदी को सिर्फ thank you ही बोलूंगी, अब मैं आगे नहीं डिस्कशन कर पाऊंगी। चलो इनको पार्टी दे देती हूँ, मजाक कर रही हूँ, आ जाओ। वाइगोत्स्की सुन रही हो तुम? लड्डू मत हो जाना खुश हो के तारीफ। देखिए वाइगोत्स्की के वाइगोत्स्की के अनुसार ये विकास क्या है? सतत प्रक्रिया। ये एक नंबर का क्वेश्चन है, इस पे ध्यान दीजिएगा। अब बीच में अगर तुमने डिस्टर्ब किया या आप लोगों ने भी देखना एक बार, सतत प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलती है, यानी development is continuous as per Vygotsky. ये क्वेश्चन पूछा गया है कई क्वेश्चंस में, ऑनलाइन में स्पेशली, कि डेवलपमेंट क्या है? कॉन्टिन्यूअस है। इन्होंने कोई एज की बात नहीं की, इसलिए विकास सतत हो गया। पियाजे ने स्टेजेस की बात की है तो वो डिसकॉन्टिन्यूअस कह रहे हैं विकास, किसको? विकास को या डेवलपमेंट को। तो विकास यानी डेवलपमेंट पियाजे के अकॉर्डिंग डिसकॉन्टिन्यूअस है, वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग कॉन्टिन्यूअस है। ये एक इन दोनों का बीच बड़ा डिफरेंस हो गया। और लैंग्वेज एंड थॉट को लेकर के एक डिफरेंस है, बाकी सब सेम है दोनों के बीच, ठीक। तो डिसकॉन्टिन्यूअस यानी अनिरंतर है, स्टेजेस में होता है और पंद्रह साल तक मैक्सिमम हो जाएगा संज्ञान का विकास। ये कह रहे हैं सतत है, कोई स्टेज नहीं चाहिए, किस माहौल में आप रह रहे हैं, किन लोगों के बीच आप रह रहे हैं, वही आपको बना देंगे। एज वेज, अभी हमारी एक लर्नर है, उन्होंने शायद पंद्रह साल की उम्र में सीटेट क्रैक किया था और अच्छे नंबर उनके आए थे, I think Haryana से I think हैं वो, और कभी मौका लगा तो मिलवाएंगे। बहुत सारे लर्नर्स हैं जिनके मेल आते हैं सीटेट से लेके आजकल डीट प्लस भी का रिजल्ट आता है, या जिस भी चीज़ का जिस भी स्टेट में बहुत कम लोग होते हैं जहाँ पे इंटरव्यू हो पाता है, क्योंकि मैं खुद भी बहुत व्यस्त रहती हूँ और बहुत सारे मेल्स तो छूट ही जाते हैं, कई लोग तो इधर उधर से नंबर निकाल करके पता कर लेते हैं। तो कुल मिला के बात यह है, कभी उनसे मिलवाएंगे तो पंद्रह साल की उम्र, ये मेरे लिए भी पहला ही केस था जब मैंने सुना कि पंद्रह साल की उम्र में किसी ने सीटेट किया है, ठीक। और अभी वो पूरी तैयारी में जुटी हुई भी होंगी शायद इस समय आगे के लिए। तो डिसकॉन्टिन्यूअस उन्होंने कहा है कि मेरे आगे जब एग्जाम क्लियर होगा तब मैं आपके साथ डिस्कशन बिल्कुल करने की इच्छुक हूं। तो डिसकॉन्टिन्यूअस और कॉन्टिन्यूअस वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग, तो ये क्या हुआ, age is just a number हो जाएगी एज पर वाइगोत्स्की, ठीक।
तो ये बात हम समझ गए कि जो हमारी थिंकिंग या जो भी हमारी बेसिकली इन्होंने अपने दो बच्चों को देखा और पाया कि जब वो उनके साथ किचन में काम करते थे तो बहुत सारी चीजें आप ऐसे सीख जाते हैं समाज से, अपनी संस्कृति से, है ना, वो आपको कोई अलग से ट्रेनिंग नहीं मिली, ठीक। तो जिस समाज और संस्कृति में हम रह रहे हैं उससे बहुत सारी चीजें सीख जाते हैं। एक चीज है प्रोसेस ऑफ इंटरनलाइजेशन, ये ध्यान रखिएगा, एक क्वेश्चन इस पे बहुत पहले आया हुआ है, तो आजकल ऑनलाइन एग्जाम में भरोसा नहीं है कब कहां से क्या पूछ लें। तो प्रोसेस ऑफ इंटरनलाइजेशन यानी आंतरिकीकरण की प्रक्रिया के दो बच्चे हैं या बच्चे हैं जो ग्रुप में बैठ रहे बैठे हुए हैं, एक बच्चे ने अपना कोई विचार दिया, इसका एक थॉट सुना, दूसरे बच्चे ने भी सुनी ये बात, तीसरे बच्चे ने कुछ बोला और अपने अंदर इस बात को भर लिया और फिर अपना एक थॉट दिया, इसी को इंटरनलाइजेशन कहते हैं। मान लीजिए किसी बात पे चर्चा चल रही है, डिस्कशन चल रहा है और आपको किसी ने कोई तर्क दिया, अब आपने उसकी बात को अपने दिमाग में भरा, इंटरनलाइज किया, उस बात को अंदर जाने दिया और उसके बेसिस पे अपनी एक समझ बना करके चर्चा की, ये है इंटरनलाइजेशन जिसकी बात वाइगोत्स्की कर रहे हैं कि आप मान लीजिए आप रामायण पढ़ रहे हैं, महाभारत पढ़ रहे हैं, जो भी आपकी संस्कृति में ग्रंथ चल रहे हैं, जो भी चीजें चल रही हैं आसपास, उनको आप इंटरनलाइज करते हैं और अपनी एक समझ बनाते हैं। ये बात कौन कह रहा है? वाइगोत्स्की कह रहे हैं। रटना नहीं है इंटरनलाइजेशन का मतलब, आप अंदर जाने दे रहे हैं फिर अपनी एक समझ विकसित कर रहे हैं। तो इंटरनलाइजेशन की जब बात आएगी तो वाइगोत्स्की को याद कर लीजिएगा, ये चीजें हैं जो मिस हो जाती हैं तो एक एक नंबर आपका ये श्योरिटी के साथ यहाँ इंश्योर हो जाएगा। अब तीन चीजें एस सी एल, नोट्स नहीं पढ़े हैं प्लीज पढ़ लीजिएगा, वैसे तो ज्यादातर लोगों ने पढ़ लिए होंगे। सोशल इंटरेक्शन, ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं as per Vygotsky. Social interaction यानी समाज या सामाजिक अंतःक्रिया, यानी समाज में जब हम इंटरेक्ट करते हैं, स्कूल जाता है बच्चा, बात करता है, स्कूल सिर्फ पढ़ने थोड़ी जा रहा है, वो वहां का जो आसपास का समाज है, संस्कृति है, वहां पे डिस्कशन के लिए जाएगा, उससे उसकी समझ विकसित होगी, उससे बहुत सारी चीजें वो सीख जाएगा। ठीक है, सही है बात या नहीं? पंजाब से हूं मैं, ऑफलाइन नहीं ले पाऊंगी, कोई बात नहीं पूजा, कुछ ना कुछ करेंगे, don't worry, इतना सारा सिलेबस तो करा ही रहे हैं। देखिएगा बारह बजे से क्लास चलेगी क्या? मुझे बर्थडे विश कर देना शालिनी, हैप्पी बर्थडे अब तब मनाएगा जब रिजल्ट आ जाए, फिर भी चलो कर देते हैं। देखिएगा हैप्पी बर्थडे। सोशल इंटरेक्शन की अगर हम बात करें, सोशल इंटरेक्शन यानी सामाजिक अंतःक्रिया, यानी जब आप ग्रुप में या चार लोगों में डिस्कशन करते हैं, आसपास रहते हैं जिन लोगों के, जो आपका एक ग्रुप है, इसलिए कहा जाता है बहुत ही वाइजली चूज कीजिए कि जिन लोगों की संगति में आप हैं, संगति महत्वपूर्ण है। तो जिस समाज में, जिस संस्कृति में, अगर आपको लगता है आप एक ऐसे माहौल में हैं जहां बाकी लोग झूठ नहीं बोलते या बाकी लोग क्या नहीं है, वायलेंट नहीं है, हिंसक नहीं है, तो बहुत कम चांसेस हैं कि आप भी हिंसक बनेंगे या आप भी झूठ बोलेंगे, है ना। तो जिस एनवायरमेंट में आप हैं वो सोसाइटी के साथ आपका इंटरेक्शन, और ये आपकी अपनी समझ भी है, जरूरी नहीं है कि आप बस कॉपी करके सीख जाएंगे, हाँ ये नहीं करते तो मैं भी नहीं करता। आप अपनी भी एक समझ डेवलप करेंगे इंटरेक्ट करके कि क्या सही है क्या गलत है, आपको क्या लगता है। तो आपका तर्क, आपका संज्ञान, आपकी थिंकिंग, आपकी रीजनिंग, आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग, आपका डिसीजन मेकिंग, ये सब भी बेहतर होते हैं जब आप इंटरेक्ट करते हैं चार लोगों से। जरूरी नहीं उनका थॉट आप अपने दिमाग में भर ही लेंगे, इंटरनलाइज करके भी आपको अपनी क्या समझ बनानी है ये आपके ऊपर है। लेकिन सोसाइटी का इंटरेक्शन का प्रभाव हमारे डेवलपमेंट पे है। दूसरी चीज है कल्चर यानी संस्कृति। भाई जिस समाज में आज जो करंट स्थिति है, संस्कृति क्या है, पहले से चली आ रही है बहुत सारी चीजें, किस तरह के कपड़े पहने जा रहे हैं, क्या पूजा पाठ हो रही है, क्या कल्चर मतलब क्या नॉर्म्स हैं उस कल्चर में, कौन से फेस्टिवल्स आप सेलिब्रेट कर रहे हैं, कौन से ग्रंथ आप पढ़ रहे हैं, क्या रिचुअल्स हैं, किसी के जन्म में किस तरह से खुशी मनाई जाती है, किसी की शादी में किस तरह से आप खुशी मनाते हैं, या क्या एक्टिविटीज होती हैं। अगर आप राजस्थान जाएंगे वहां अलग तरह के कपड़े हैं, वहां का कल्चर डिफरेंट होगा, आप यूपी जाएंगे वहां कुछ और होगा, है ना। और अगर आप आ, क्या किताबें पढ़ रहे हैं, वो सब चीजें, मतलब जो आपका कल्चर है वो भी तो आपके डेवलपमेंट को प्रभावित करेगा। जैसे आपने वो मूवी देखी होगी, एक मूवी आई है, शायद ना भी देखी हो, गुड बाय करके, अमिताभ बच्चन है उसमें, तो डेथ का सीन दिखाया हुआ है, उनका एक बेटा है जिसकी जो वाइफ है वो फॉरेनर है, ठीक। तो अब वहां पे डेथ में, हमारे यहाँ डेथ में नॉर्मल ज्यादा चटक मटक कपड़े नहीं पहनते हैं, जो बहुत ज्यादा तड़कते भड़कते रंग के हों, व्हाइट कपड़े पहनना पसंद करते हैं मूवीज में तो लोग, असलियत में तो इतना टाइम नहीं होता जब डेथ होती है कि व्हाइट कपड़े पहन करके जाओ। तो <clears throat> उस केस में मतलब इमीडिएटली दूर के लोगों में जा भी सकते हो, तो उस केस में क्या होता है कि बाकी लोग सब व्हाइट कपड़े पहन के आ रहे हैं और उसकी जो वाइफ है, जो उनका <laughs> बेटा है, जो फॉरेनर बहू लेकर के आया है, वो ब्लैक एकदम एक ड्रेस पहन के आती है और चश्मा वश्मा लगा करके, क्योंकि वो उनका कल्चर है, है ना। अब उसको बताया नहीं तो वो एक अलग बात है, वो मूवी में थोड़ा एक फनी सीन क्रिएट करने के लिए मान सकते हैं। तो ये क्या हुआ, कल्चर है, अलग अलग कल्चर में जो यहाँ सही है वो किसी और कल्चर में गलत हो सकता है, जो वहां गलत है यहाँ सही हो सकता है। तो बेसिकली जिस कल्चर में, जिस सोसाइटी में आप रह रहे हैं उसका प्रभाव पड़ेगा। अब इसको सत्तर तरीके से घुमा करके पूछ सकता है, बस दिमाग में ये बात बैठ जानी चाहिए। तीसरी बात है लैंग्वेज। लैंग्वेज को बहुत महत्वपूर्ण माना है इन्होंने, टूल यानी यंत्र माना है। किस चीज के लिए? कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए, आपका संज्ञान, आपकी समझ। भाई आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, लैंग्वेज का यूज करके पढ़ रहे होंगे, मैं और आप बात कर पा रहे हैं, हमारा संज्ञान विकसित हो रहा है, आपको महत्व लग रहा है इस बात का, समझ रहे हैं आप कुछ चीजें, क्वेश्चंस पढ़ रहे हैं, सब कुछ हम क्या है, अगर देखा जाए एक तरह से भाषा बहुत बड़ा यंत्र है हमारी समझ को विकसित करने में। ये समाज और संस्कृति भी ठीक से डिलीवर नहीं हो पाएगा अगर भाषा ना हो तो। तो भाषा भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए एससीएल बहुत महत्वपूर्ण है। सोशल इंटरेक्शन एक फैक्टर है, कल्चर एक फैक्टर है, लैंग्वेज एक फैक्टर है। ये तीन बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर हैं जो बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करते हैं एज पर वाइगोत्स्की। आगे बढ़ते हैं, अगर हम बात करते हैं तो वाइगोत्स्की भाषा विकास को मानते हैं कि सामाजिक अंतःक्रिया से होता है। जब हम सोशली इंटरेक्ट करते हैं, लोगों से बात करते हैं, बच्चा दुनिया में आता है तो वो भाषा को सीख जाता है। और लैंग्वेज क्या है, एक टूल है जिसके माध्यम से हम एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, कल्चर में, सोसाइटी में नॉलेज को ट्रांसमिट कर रहे हैं। भाषा के तीन रूप दिए हैं जिन पे एक क्वेश्चन आता ही आता है, थ्री टाइप्स ऑफ लैंग्वेज। पहला है सोशल स्पीच यानी सामाजिक वाक, यानी जब बच्चा बोल बोल करके समाज में, जैसे वो दो साल का हुआ है, दो प्लस ईयर्स का अगर है, टू प्लस ईयर्स की एज में बच्चा बोलना शुरू करता है, दुनिया में बातचीत करना शुरू करेगा, मम्मी पानी दे दो, पापा खाना दे दो, या पॉटी आई है, what ever it is, बच्चा है दो ढाई साल का, यही सब बातें करेगा ना। तो अगर हम देखें तो सोशल स्पीच क्या है, जब वो भाषा का इस्तेमाल करके दुनिया में इंटरेक्ट करना शुरू कर चुका है। फिर आता है सेकेंड टाइप ऑफ लैंग्वेज, वो है प्राइवेट स्पीच। निज वाक कह देते हैं इसको, मौन वाक कह देते हैं कई लोग, बहुत सारे इसके उदाहरण हैं। तो प्राइवेट स्पीच में तीन प्लस साल के बाद, तीन से छह वर्ष में होती है प्राइवेट स्पीच पे एक क्वेश्चन आता ही है। थ्री प्लस ईयर्स में बोल बोलकर खुद से बात करना। ये मान लीजिए आपका एक रूम है, ये प्राइवेट रूम है या आपका पर्सनल रूम है, इसमें आप बोल बोल करके बातें कर रहे हैं, ये प्राइवेट स्पीच हो गई। मतलब मन में नहीं बोल रहे हैं, बाहर बोल रहे हैं। लेकिन यहां सोशल स्पीच में क्या होता था, लोगों से बोल रहे हैं, यहां आप खुद से बोलकर बातें कर रहे हैं, है ना, बौरा नहीं गए, अपने आप को डायरेक्शन दे रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका दिमाग ठीक नहीं है, ये सेल्फ रेगुलेशन के लिए बच्चा प्राइवेट स्पीच का यूज करता है, स्वयं नियंत्रण के लिए एक नंबर में पूछा जाता है। सेल्फ रेगुलेशन के लिए, स्वयं नियंत्रण के लिए या सेल्फ डायरेक्शन के लिए, खुद को दिशा देने के लिए। कि मान लीजिए आपके पास ये क्वेश्चन पता नहीं कितनी बार आया है कि एक बच्ची है जो टी शर्ट को फोल्ड करते समय खुद से बातें कर रही है, ये क्या है, प्राइवेट स्पीच है। एक बच्ची है जो एक पजल बॉक्स है उसको एक साथ मिक्स करने में खुद से बातें कर रही है, अरे ये वाला शू नहीं यहाँ पे तो ये वाला पैकेट, ये वाला पीस लगेगा, ये क्या है, ये प्राइवेट स्पीच है। खुद से बात कर रहा है बच्चा बोल बोल करके। क्वेश्चन सॉल्व करते हुए, यार अटक रही है ना वीडियो, क्वेश्चन सॉल्व करते हुए आप खुद से बात करते हैं पेपर में भी, अरे अरे हिमांशी ने तो ये बताया था, है ना, लोगों को आवाजें आ रही होती हैं, वो क्या है, प्राइवेट स्पीच है, आप खुद से बोल बोल करके क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। ठीक, साइलेंट इनर स्पीच इसका थर्ड लेवल है, थर्ड टाइप है, जो छह प्लस एटलीस्ट और सात प्लस के बाद भी हमें एट टाइम्स देखने को मिलता है। तो सेवन प्लस ईयर्स में साइलेंट इनर स्पीच, मौक, मौन आंतरिक वाक। अब आपके सामने कोई खड़ा है, जरूरी नहीं आपको बोल के बताना है कि आप उससे कितनी नफरत करते हैं या प्यार करते हैं, आप मन में बोल सकते हैं। ये है साइलेंट इनर स्पीच कि अब आप मन मन में, जैसे आप पढ़ने लगते हैं, आप ट्रेन में जा रहे हैं, जब आप छोटे होते हैं याद कीजिए, अगर आप छोटे बच्चों को कहें जब उसने नया नया पढ़ना सीखा है कि मन में पढ़ लो, उससे पढ़ा नहीं जाता, वो कहता है अरे यार ऐसे कैसे पढ़ लूं मन में, है ना, कि नहीं नहीं मम्मी मेरे से पढ़ा नहीं जाता। वो क्या है, क्योंकि अभी सोशल स्पीच आई है या हद से हद प्राइवेट स्पीच आई है, जब खुद से बोल बोल के बातें करे। साइलेंट इनर स्पीच जब आएगी तो ये स्पीच अंदर चलेगी, वो मन में बोल पाएगा, ठीक है ना। तो ये हुई आपका थर्ड टाइप ऑफ स्पीच। इसमें जो प्राइवेट स्पीच है इससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। इसी प्राइवेट स्पीच को ईगोसेंट्रिक स्पीच पियाजे ने कहा है, और वाइगोत्स्की ने प्राइवेट स्पीच को बहुत महत्वपूर्ण माना है, ईगोसेंट्रिक उतनी नहीं मानी गई, बट इसको एक तरह से कि बच्चा सेल्फ सेंट्रिक है उस तरह से देख लिया गया। तो ये हम यहाँ पे देखेंगे, ये नहीं है कि नकारा ही गया हो। कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं वाइगोत्स्की के कॉन्टेक्स्ट में, अगर वीडियो नहीं अटक रहा है तो आप बता सकते हैं, हम आराम से तसल्ली से करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हिंदी बहुत यूज कर रहे हो, जाकिर कह रहे हैं। अरे इंग्लिश भी कर लेंगे यार, ऐसी क्या बात है। ये नोट्स एक्चुअली ऐसे बने हुए हैं तो जो जिस भाषा में चल रही है बात उसी भाषा में चल रही है। देखिएगा समझ में आ रही है ना बात, हिंदी जाए तेल लेना, इंग्लिश जाए तेल लेना, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि बात समझ में आ रही है नहीं, कुल मिलाकर के, क्योंकि पेपर में बाइलिंगुअल आना है, हिंदी भी आएगी और इंग्लिश भी आएगी। देखिएगा अगर हम बात करें किस चीज की, तीन और इंपॉर्टेंट चीजें हैं। एक है ZPD, zone of proximal development, संभावित विकास का क्षेत्र। ये नोट्स फ्री हैं, एक बार इनकी रीडिंग जरूर लगा लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि आपने एक 200-300 पेज की किताब पढ़ी थी और ये 40-50 पेज के नोट्स पढ़े थे और क्या ज्यादा काम आया अंत में जब आप पेपर देने जाएंगे, है ना। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट यानी संभावित विकास का क्षेत्र, यानी संभावना है कि इस क्षेत्र में आपका विकास हो सकता है। एक चीज है स्कैफोल्डिंग, जिसको हम मचान या पाड़ या ढांचा कह देते हैं, हिंदी में 1700 नाम है इसके, बट इंग्लिश में याद रखिएगा कीवर्ड स्कैफोल्डिंग यानी टेम्परेरी हेल्प, अस्थायी मदद, यानी आप बच्चा अटक रहा था किसी क्वेश्चन पे, आपने हिंट दे दी या प्रॉब्लम को आधा सॉल्व कर दिया, कोई स्टेप सॉल्व कर दिया, तो ये स्कैफोल्डिंग है, जहां बच्चा अटके वहां टेम्परेरी मदद दे देना। ठीक, एक चीज है मोर नॉलेजेबल अदर, यानी ज्यादा जानने वाला व्यक्ति या अन्य, कोई भी व्यक्ति, anybody who knows more in a particular area, यानी कोई भी व्यक्ति जो उस एरिया का एक्सपर्ट हो या आपसे ज्यादा जानता हो, जैसे आपका दोस्त हो सकता है जिसका सब्जेक्ट मान लीजिए सीडीपी उसका स्ट्रांग है, let's learn से पढ़ता है भाई जमानों से, है ना, अब तो पढ़ा भी दी पता नहीं कितने लोगों को, कितने हमारे लर्नर्स हैं जो कोचिंग्स में पढ़ाते हैं। तो अगर हम बात करें या यूट्यूब यूट्यूब पे चैनल्स पे पढ़ाते हैं, तो अगर हम बात करें तो वो एक्सपर्ट है भाई, उसको उसको सीडीपी समझ में आती है, आपको मैथ समझ में नहीं आता, तो आप उससे मैथ सीख रहे हैं तो वो आपके लिए मोर नॉलेजेबल हो गया मैथ सिखाते समय। अगर आप उसको सीडीपी सिखा रहे हैं तो आप मोर नॉलेजेबल हो गए सीडीपी सिखाते समय। एज मैटर नहीं करती, आपसे छोटा हो सकता है व्यक्ति, बड़ा हो सकता है। तो ये हुई बात स्कैफोल्डिंग यानी टेम्परेरी हेल्प। ये स्कैफोल्डिंग जो टर्म है ये दिया ब्रूनर ने था, बट वाइगोत्स्की ही इसको यूज करते आए हैं, तो इन्हीं को साथ में लेकर के चलेंगे। मोर नॉलेजेबल अदर, जो भी आपसे ज्यादा जानता हो व्यक्ति। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट में कई लोग कंफ्यूज रहते हैं, फटाफट से समझेंगे और देखेंगे। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट यानी संभावित विकास का क्षेत्र, ठीक। एक एरिया है ए, इसको कई लोग एक्चुअल डेवलपमेंट बोल देते हैं, हालांकि वाइगोत्स्की ने इसका जिक्र नहीं किया है। तो ये ए जो है, जितना आपको आज आता है, जो आपकी करंट या करंट नॉलेज है, कि आपको सीडीपी में मान लीजिए 30 नंबर का आपकी सीडीपी आती है और आपको 15 नंबर आपके बिना कोई सेशन देखे, बिना कुछ देखे आपके आ जाते थे, तो आपको जितना खुद से आता है वो एरिया है आपका ए।
ये है जो आपको इंडिपेंडेंटली बिना किसी की सहायता के आप खुद कर लेंगे 15 नंबर का। आपको चाहिए थे 30 में से 30, आपने ढूंढा, किसी से पूछा भाई तूने किया था सीटेट, बहन तुमने किया था सीटेट, कैसे किया था? उसने कहा हिमांशी से पढ़ा था, या let's learn देखा था, या ये नोट्स पढ़े थे, या फलानी किताब पढ़ी थी, या कुछ और पढ़ा था, या मैं पढ़ा दूंगी। आपने कहा ठीक है। तो इस केस में जब आपको हेल्प की जरूरत पड़ेगी इस एरिया के बाहर, जितना आपको खुद आता है उसके बाहर आपको हेल्प की जरूरत पड़ेगी। तो हेल्प कहां मिलेगी याद रखिएगा, इस एरिया में, जिसको ZPD कहते हैं। जितना आपको आता है उसके आगे जब आप जाते हैं, संभावना है कि आपके 30 में से 30 आ जाएं, लेकिन अभी 15 आ रहे हैं एक्चुअल में। अब 30 में से 30 लाने के लिए संभावना तो है आपके अंदर, ऐसा थोड़ी कि नहीं आ सकते। जब 15 आ रहे हैं तो इसका मतलब समझ में तो आ रहे होंगे कॉन्सेप्ट्स कुछ तो, ठीक है ना। तो अगर हम ये कहें कि आपका प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट यानी संभावित विकास कहां तक का है, 30 में से 30 लाने का, लेकिन आप अकेले नहीं कर पाएंगे ये काम, आप अकेले 30 में से 30 नहीं ला पाएंगे। या तो कोई किताब पढ़नी पड़ेगी, कोई कोचिंग लेनी पड़ेगी, कोई वीडियो देखनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ आपको हेल्प की जरूरत है। तो ये आपका संभावित विकास है। अब यहां तक आप पहुंच सकते हैं, यहां आप खड़े हुए हैं, बीच की मदद चाहिए, इसी को स्कैफोल्डिंग कहते हैं। ये जो सीढ़ी है ना जहां पे आपको हेल्प चाहिए, यही स्कैफोल्डिंग कहलाती है, जो टेम्परेरी हेल्प है। ऐसा थोड़ी पेपर मैं देके आऊंगी, आप कितना भी मेरे सेशंस देख लीजिए, पेपर आप ही देके आएंगे। बस आपको एक टेम्परेरी हेल्प मिल गई जिससे आपके वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। तो ये स्कैफोल्डिंग है, ये जो टेम्परेरी हेल्प है इसको स्कैफोल्डिंग कहते हैं, मचान कहते हैं। हाफ सॉल्व प्रॉब्लम दे देना, हिंट दे देना, क्लू दे देना कोई, ये स्कैफोल्डिंग कहलाएगा। जो ये स्कैफोल्डिंग देने वाला व्यक्ति है वो मोर नॉलेजेबल अदर कहलाएगा, एज में छोटा हो बड़ा हो, वाइगोत्स्की को कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। क्यों? क्योंकि वाइगोत्स्की कह रहे हैं जिस समाज जिस संस्कृति ने जिसने खुद पे जितना काम किया है, जो माहौल खुद को दिया है, वो वैसा बन गया, ठीक। तो मोर नॉलेजेबल अदर व्यक्ति, अब इस केस में अगर आप let's learn से देख रहे हैं तो मोर नॉलेजेबल अदर मैं हो सकती हूँ। अगर आप किसी किताब से पढ़ रहे हैं कोई कॉन्सेप्ट तो मोर नॉलेजेबल अदर वो चीज हो सकती है, वो आपको स्कैफोल्डिंग दे रही है। तो जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, उसको स्कैफोल्डिंग कहते हैं। जो व्यक्ति या टेक्नोलॉजी है वो एमकेओ है, मोर नॉलेजेबल अदर, ये ध्यान रखना है। तो ZPD क्या है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, जितना आप स्वयं कर सकते हैं और जितना आप किसी की सहायता से कर सकते हैं, दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, ZPD है। तो ए पॉइंट वो है जो आप लर्नर खुद से कर सकता है, ZPD वो है जहां पे अगर आपको सपोर्ट मिल जाए, विद सपोर्ट जो आप कर सकते हैं, और बी एक पॉइंट है जो आप कर ही नहीं सकते, चाहे सपोर्ट मिले या ना मिले। अब आप साइंटिस्ट तो कल अचानक से नहीं बन जाएंगे, तो कुछ चीजें आपकी एबिलिटी के बाहर ही हैं, तो ZPD के भी बाहर हैं, ठीक है। और ऐसा नहीं है ZPD बढ़ नहीं सकती, ये डायनेमिक फील्ड है। पेपर में इस बार पूछा गया था कि क्या ये डायनेमिक है या नहीं है, तो अगर हम देखें तो ZPD बिल्कुल डायनेमिक है, गतिशील है। एक बात बताइए, जब आपके 10 नंबर नहीं आ रहे थे, आपने एक वीडियो देखा, एक सेशन देखा, आपके आने लग गए 20 नंबर या 15 नंबर या 12 नंबर आए, आपको लगा यार समझ में तो आ रहा है कुछ कुछ, अब आपने चैप्टर वाइज पढ़ना शुरू किया, नोट्स पढ़ लिए, वीडियो देखा, मैराथन सेशन देख लिया, क्या हुआ, वो संभावना बढ़ गई कि यार अब तो मैं 25 भी ले आऊंगा और 25 आ रहे हैं तो 30 भी आएंगे कल। तो ये क्या हुआ, गतिशील है। ZPD क्या है, बढ़ती या टाइम के साथ चेंज हो सकती है, चेंजेबल है, फ्लेक्सिबल है, गतिशील है। इसीलिए हम कहते हैं एबिलिटी is increasable, यानी हम एबिलिटी को, क्षमता को बढ़ा सकते हैं यदि हम खुद पे काम करें। तो ये एक बात हुई। आगे बढ़ते हैं। तो ZPD is the difference between what a child can do independently और विद सपोर्ट और विदाउट सपोर्ट। तो बच्चा क्या कर सकता है विद और विदाउट सपोर्ट, उसके बीच का डिफरेंस ZPD है। चलिए, वो दायरा जहां अगर आपको हेल्प मिल जाए तो आप कुछ कर जाएंगे। जैसे ये आपने देखा है, नोट्स में भी गिवन है, ZPD scaffolding MKO में बहुत कंफ्यूजन होती है लोगों को। तो यहाँ पे एक फादर हैं जो साइकिल चलाना सिखा रहे हैं अपने बच्चे को। हम सभी ने साइकिल ऐसी सीखी है, मैंने बहुत सारे लोगों को सिखाई है बचपन में। तो वो पीछे से पकड़ते हैं साइकिल तब तक, आजकल तो अलग अलग तरह की आ गई है, जब तक बच्चा खुद नहीं चलाने लगता, फिर धीरे धीरे छोड़ देते हैं और आप चलाना सीख जाते हैं। फिर आप पीछे मुड़ के देखते हैं यार मम्मी ने धोखा दे दिया, चली गई वो तो पहले तो पकड़ी हुई थी साइकिल, तो लेकिन आप सीख चुके होते हैं। जब ये हेल्प आपको मिल रही होती है, ये दायरा है आपका ZPD जिसमें आप साइकिल चलाना सीख रहे हैं कि आप सीख सकते हैं। ये जो हेल्प देने वाला व्यक्ति है यानी फादर, यहां पर वो MKO है। फादर क्या है, MKO है। बच्चा बच्चा ही है, बच्चे का अपना कोई नाम नहीं है वाइगोत्स्की की भाषा में। यहाँ स्कैफोल्डिंग क्या है, ये जो प्रोसेस ऑफ हेल्प मिल रही है, ये जो पकड़ा जा रहा है पीछे से साइकिल को, ये स्कैफोल्डिंग है। साइकिल को पकड़ना स्कैफोल्डिंग है, लिखा हुआ है मैंने। ZPD क्या है, बालक को मदद मिलने पर सीखने का जो दायरा है कि वो साइकिल सीख सकता है, यही ZPD है, ठीक। और ये टेम्परेरी हेल्प है। स्कैफोल्डिंग तब तक ही तो दी जाएगी जब तक आप खुद नहीं सीख रहे, अदरवाइज छोड़ देंगे। मतलब अदरवाइज ऐसा थोड़ी बच्चा साइकिल चला रहा है, आप जीवन भर उसके पीछे भाग रहे हैं, ये तो नहीं होता ना। और ये तो हम बात कर चुके हैं कि ZPD क्या है, किसी की मदद से विकास की संभावना को बढ़ाना। MKO कोई भी वो व्यक्ति जो आपसे ज्यादा जानता हो, जिससे भी आप ज्ञान ग्रहण कर रहे हैं। स्कैफोल्डिंग टेम्परेरी हेल्प है, क्षणिक मदद है, जब तक आप खुद कर रहे होंगे तब तक आपको हेल्प मिलेगी, मतलब जब तक इनिशियली जब आप खुद से नहीं कर पा रहे होंगे तब हेल्प मिलेगी। किसी स्टेप पे अटक गए आप मैथ सॉल्व करते समय, वो स्कैफोल्डिंग है आपके लिए, ठीक। कुछ और टर्म्स हैं जो जनरली हम अवॉइड कर देते हैं, ये पढ़िएगा एक बार, वाइगोत्स्की को ही लेकर के ये टर्म्स हैं। जब भी आपको पेपर में दिखे ग्रुप लर्निंग की बात हो रही है, सोशल लर्निंग की बात हो रही है, कोऑपरेट करके सीखने की बात हो रही है, ये सब क्या है, यानी एक दूसरे का सहयोग करके, ये वाइगोत्स्की की बात हो रही है। कहीं ना कहीं वाइगोत्स्की सोसाइटी, कल्चर, लैंग्वेज, इनके थ्रू सीखने को महत्व देते हैं। तो कोऑपरेटिव लर्निंग क्या है, बच्चे एक दूसरे का सहयोग कर रहे हैं ग्रुप में, कोऑपरेटिव लर्निंग है। कोलैबोरेटिव भी कि कोलैब करके एक दूसरे की सहायता करके सीख रहे हैं, बहुत माइनर सा डिफरेंस होता है। कोलैबोरेटिव में क्या है, सब साथ में आकर के सीख रहे हैं। कोऑपरेटिव में ज्यादा सहयोग मिल जाता है कोलैबोरेटिव से, बात लगभग सेम है। तो चाहे कोलैबोरेटिव लिखा हो, कोऑपरेटिव लिखा हो, असिस्टिव लर्निंग लिखा हो। असिस्टिव क्या है, कोई आपको असिस्ट करे, जैसे इंटर्नशिप्स लेते हैं लोग, तो वहां कोई असिस्ट आप किसी को कर रहे होंगे या तो, तो किसी की मदद लेना, असिस्टिव लर्निंग भी इन्हीं से जुड़ा हुआ है। पीयर ट्यूटरिंग एक वर्ड है, पेपर में बहुत पूछा गया, सहपाठी अधिगम कह देते हैं इसको या समूह अधिगम। पीयर का मतलब ही आपकी उम्र का व्यक्ति, यानी बच्चे के क्लासमेट्स हो सकते हैं। सहपाठी अधिगम, सहपाठी अधिगम क्या है? यानी एक दूसरे के साथ बच्चे सीख रहे हैं। अच्छा तुमको मैथ्स का ये वाला सवाल आता है? हाँ उषा मुझे आता है। तो वो कह रहा है अच्छा पीयूष मैं समझा देता हूँ अगर तुमको नहीं आता है तो। ये क्या है? पीयर ट्यूटरिंग है, आपस में बच्चे एक दूसरे के साथ सीख रहे हैं। अब कई लोग पीयर ट्यूटरिंग को ही ग्रुप मान लेते हैं। हाँ ग्रुप लर्निंग है अपने आप में पीयर ट्यूटरिंग, लेकिन ग्रुप में टीचर भी इन्वॉल्व हो सकता है, लेकिन पीयर का मतलब है आपस में पीयर्स एक दूसरे को सिखा रहे हैं, जरूरत पड़ने पर टीचर के पास जा रहे हैं। रेसिप्रोकल टीचिंग भी वाइगोत्स्की ही इसके बारे में बात करते हैं। परस्पर शिक्षण, परस्पर शिक्षण क्या है भाई? परस्पर शिक्षण, रेसिप्रोकल टीचिंग। कई लोगों के सर में दर्द हो रहा होगा, वो कह रहे होंगे यार सोसाइटी कल्चर लैंग्वेज पढ़ा के छुट्टी कर देते, क्या जरूरत थी इतनी कहानियां बताने की? क्योंकि पेपर ऑनलाइन है, कॉन्सेप्ट्स बहुत क्लियर होने चाहिए आपके। दस चीजें दस जगह से पढ़ने से अच्छा है आप एक चीज दस बार पढ़े। इस टाइम पे अगर कॉन्सेप्ट अच्छे नहीं हुए, पेपर में थियरी पढ़ी भी होगी तो भी सॉल्व नहीं हो पाएगा। गर्ल्स स्कूल जेंडर बायस का उदाहरण है, जेंडर इक्विटी का। शालिनी, ये नीड थी उस समय की, इसको आप इक्विटी भी कह सकते हो, बट यहाँ पे बायसनेस नहीं कह सकते, वो अपने आप तर, की अपनी तरह की संस्था है कि समाज की वो नीड थी कि जरूरत पड़ी है ना, तो ना तो उसमें बायसनेस है, इक्विटी कुछ हद तक आप कह सकते हो। देखिएगा ये ऑनलाइन की दुनिया में स्पेशली मैं तो इतना फ्री डिस्कशन कर चुकी हूँ पास्ट में, धीरे धीरे क्या हुआ है यूट्यूब पे बहुत मुश्किल हो जाता है डिटेल डिस्कशन समझ पाना, है ना, क्योंकि बैचेस में तो जो लोग आते हैं वो बहुत ऑलरेडी सीरियस हैं, वो बैठने ही आए कि हमें एक डेढ़ घंटा पढ़ाओ रोज। अदरवाइज यूट्यूब पे ये हो जाता है कि यार फटाफट फटाफट या तो नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, या फिर जितना हो सके शॉर्ट में बता के निकल जाओ। तो उस केस में आप लोग इतनी हिम्मत से टिके हुए हैं तीन दिनों से, वो बहुत बड़ी बात है। चलिए अब आते हैं कोहलबर्ग पे। ये बात हुई वाइगोत्स्की की। कोहलबर्ग की जब हम बात कर रहे हैं तो कोहलबर्ग ने किसकी थियरी दी? नैतिक विकास की। नैतिक विकास किसके अंतर्गत आता है? सोशल डेवलपमेंट के। सामाजिक विकास के अंदर आता है मॉरल डेवलपमेंट, या सामाजिक विकास से ही जुड़ा हुआ है, क्योंकि एनिमल्स को तो जरूरत नहीं है क्या सही और क्या गलत, ना उनके लिए झूठ सही ना उनके लिए कुछ और सही, वो तो सही करते हैं जो उनके नेचर के हिसाब से होता है, जो उनके सर्वाइवल के लिए जरूरी होता है। ह्यूमंस में मॉरल डेवलपमेंट की जरूरत पड़ी, ये लास्ट थियरी है, आधा घंटा मुश्किल से समझने में लगेगा मेरे ख्याल में, भरोसा मेरा कुछ नहीं है मैं कितना डिटेल में किस चीज को ले जाऊं, है ना। वैसे मैं कंट्रोल कर रही हूँ कि सीटेट के लेवल से बहुत ज्यादा, बट ये थियरीज ऐसी हैं कि आप एक ही बार पढ़ लीजिए अच्छे से, क्योंकि अब सीटेट में भी लेवल ठीक ठाक हो गया है इनको लेकर के। आए तो सीधा क्वेश्चन आ जाए, नहीं तो घुमा के खूब भरपूर क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपको मैं एक दिन एक अलग सेशन में क्वेश्चंस भी करा दूंगी इसके, ठीक है ना। देखिएगा।
हाँ, अब देखो रुद्र यादव कह रहे हैं हे पार्थ, संसार में कितने विचित्र विचित्र प्रकार के प्राणी विचरण करते हैं। बिल्कुल सच है ये, है ना। देखिए इंडिविजुअल डिफरेंसेस कहते हैं पार्थ इनको। देखिए मॉरल डेवलपमेंट यानी क्या, नैतिक विकास। कि एक समाज है, हमने विकास के चार प्रकार पढ़े थे, आपको फिर से याद दिलाना चाहूंगी मैं। विकास के चार प्रकार पढ़े थे, पी सी एस ई, और चारों ही एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इंटर रिलेटेड हैं। ये बेसिक्स नहीं भूलने, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि वो जो स्टेटमेंट और रीजनिंग वाले क्वेश्चन आएंगे उनमें आप गड़बड़ कर देंगे अगर ये बेसिक्स खराब हुए तो। तो अंतः संबंधित हैं एक दूसरे से। आप गाड़ी चला रहे हैं, इसमें आपका फिजिकल डेवलपमेंट भी यूज हो रहा है, आपका शरीर भी यूज हो रहा है, और संज्ञान, दिमाग भी यूज हो रहा है, ध्यान भी रख रहे हैं आप, अटेंशन भी आपकी यूज हो रही है, जरूरत पड़ी तो प्रॉब्लम सॉल्विंग भी यूज हो सकती है, एक डिसीजन मेकिंग भी यूज हो सकती है, कहाँ कट लेना है अचानक से अगर लेना पड़ा तो रिफ्लेक्सेस भी यूज होंगे। यानी फिजिकल डेवलपमेंट, कॉग्निटिव, सोशल क्या है, लोग रोड पे चल रहे हैं, आपको पता है कि भाई इंडिया में अगर आप चला रहे हैं गाड़ी तो किस तरह से बिहेव करना है, और अगर बाहर चला रहे हैं तो वहां अलग इमोशंस आपके अलग तरह से काम करेंगे, है ना। यहाँ तो लोग आधे टाइम तो गाड़ी रोड पे चल रही है और गालियां भी साथ में चल रही हैं, तो मतलब हर जगह के अपने सोशियो इमोशनल पर्सपेक्टिव होगा। यानी चारों प्रकार के जो विकास हैं वो जुड़े हुए हैं। और यहाँ पे कॉग्निशन और इमोशन को भी अगर आप जोड़ दें तो भाई अगर आपका जिस दिन मूड ठीक नहीं है तो उस दिन आपका संज्ञान, जो गाड़ी आप रोज चलाते थे उसको भी आप कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत प्रॉब्लम में आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपका संज्ञान, आपका दिमाग, आपका कॉग्निशन आपके इमोशंस को प्रभावित कर रहा है। ठीक, एक आपका प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशन होता है विकास का सिद्धांत, यहीं पे समझ लीजिएगा। इंटर रिलेशन यानी आपस में जुड़े हुए हैं, physical, cognitive, social, emotional. Sir पे चोट लगेगी, दिमाग भी प्रभावित होगा, what ever it is. एक होता है इंटीग्रेशन, प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन। इस बार पेपर में नहीं पूछा गया है बट पूछ सकता है क्योंकि ये बहुत ही कॉमन है, एकीकरण का सिद्धांत। अब इंटर रिलेशन और एकीकरण में क्या अंतर है? इंटर रिलेशन है कि भाई हाँ, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल सब आपस में जुड़े हुए हैं, शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक, संवेगात्मक सब जुड़े हुए हैं। इंटीग्रेशन क्या है? ये सब जुड़ करके एक सिंगल एंटिटी के रूप में काम कर रहे हैं। जब आप साइकिल चला रहे हैं तो आपके दिमाग भी यूज हो रहा है, आपके हाथ भी यूज हो रहे हैं, जब आप बैडमिंटन खेल रहे हैं तो फिजिकल एक्टिविटी भी। तो ये चारों मिलकर के एक सिंगल एंटिटी के रूप में जब काम करें तो इंटीग्रेशन का सिद्धांत। जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं तो प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन है। इंटर रिलेटेड क्या है? हाँ भाई सारे आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं, लेकिन जब आप एक एक्टिविटी कर रहे हैं जिसमें सारे विकास के प्रकार एक साथ काम कर रहे हैं तो वो इंटीग्रेशन है। तो ये मेन डिफरेंस है। आते हैं अपने सोशल और इमोशनल जुड़े हुए हैं, ये हमें पता है, वैसे तो सारे ही जुड़े हुए हैं बट ये तीन भी कई बार कह दिए जाते हैं, पीसीएस मान लिया जाता है इनको। सोशल डेवलपमेंट की जब हम बात कर रहे हैं तो सोशल डेवलपमेंट से साफ साफ जुड़ा हुआ है मॉरल डेवलपमेंट, या इसी का हिस्सा है अगर मैं कहूं, क्योंकि मॉरल डेवलपमेंट अलग से तो कोई टाइप नहीं था वहां पे चार में। तो क्योंकि हम सोसाइटी में रहते हैं और सोसाइटी के कुछ नियम कायदे कानून तौर तरीके हैं, क्या सही होगा क्या गलत होगा, किन चीजों को एक्सेप्टेबल मानेंगे किन चीजों को एक्सेप्टेबल नहीं मानेंगे, क्या कल्चर, क्या चीजें चलेंगी सोसाइटी में क्या नहीं, तो इसलिए हमें कुछ मॉरल डेवलपमेंट या मॉरल एथिक्स या प्रिंसिपल्स की जरूरत पड़ती है, सिद्धांतों की जरूरत पड़ती है कि क्या सही है और क्या गलत है। ये हमें मॉरल डेवलपमेंट बताता है। या मॉरलिटी क्या है, नैतिकता क्या है, सही और गलत के बारे में समझना या सिद्धांतों को समझना, सही गलत के सिद्धांतों को समझना। तो मॉरल डेवलपमेंट की एक बहुत ही फेमस थियरी है कोहलबर्ग की। ये पियाजे से हल्के से इंस्पायर्ड थे, पहले पियाजे ने थियरी दी थी, फिर बाद में इन्होंने थियरी दी। और अगर इनकी हम माने तो इनकी जो थियरी है, ये कहते हैं कि जो कॉग्निटिव मैच्योरिटी है, ये ध्यान से समझिएगा, इस पे क्वेश्चन प्रीवियसली पूछे जा चुके हैं, इसको हम इग्नोर कर देते हैं। जो कॉग्निटिव मैच्योरिटी है, कॉग्निटिव मैच्योरिटी, ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, इनको समझते जाएंगे। कॉग्निटिव मैच्योरिटी बोले तो संज्ञानात्मक परिपक्वता, यानी जो हमारा संज्ञान है, जो अभी हम पियाजे की थियरी में पढ़ रहे थे कि जो हमारे स्टेज या एज के अकॉर्डिंग जो डेवलपमेंट हो रहा है, उससे जो परिपक्वता आ रही है, या बायोलॉजिकली भी जो एज के साथ हमारे अंदर परिपक्वता आ रही है, उसका प्रभाव आपके मॉरल डिसीजन पे या मॉरल रीजनिंग पर पड़ता है, है ना। इसमें बहुत कंफ्यूजन होती है, मॉरल रीजनिंग या मॉरल डिसीजन मेकिंग पर पड़ता है, नैतिक तर्क पर पड़ेगा या मॉरल डिसीजन पे पड़ेगा। जो भी आपने निर्णय लिया है वो डिपेंड करेगा कि आप संज्ञानात्मक रूप से कितने मैच्योर हैं। अगर आप पंद्रह साल के व्यक्ति हैं तो हो सकता है आपको एक व्यक्ति जो मैनिपुलेट कर दे, आपको लगे जो आपके लिए सही है वो पच्चीस साल की उम्र में सही ना हो, क्योंकि कॉग्निटिव मैच्योरिटी आ गई। तो जो कॉग्निटिव मैच्योरिटी आप किस एज में हैं, इससे भी फर्क पड़ेगा आपके लिए सही और गलत क्या है, है ना। देखा जाता है ना, एज के साथ लोग बदल जाते हैं, अपनी जवानी में उन्होंने कुछ भी किया हो, बुढ़ापे तक आते आते सब संत हो जाते हैं, ये एक कहावत है जो चलती है, ठीक। तो वो कॉग्निटिव मैच्योरिटी है, एज के साथ आ रही है, बहुत बार ऐसा होता है। और क्योंकि ये थियरी पियाजे की थियरी पर बेस्ड है, तो ये क्या हुआ, इसमें कुछ नेगेटिव नहीं है, ये नेचुरल प्रोसेस है अगर देखा जाए तो। ये कॉग्निटिव मैच्योरिटी यानी संज्ञानात्मक परिपक्वता मॉरल डिसीजंस को, कि आप कितने साल के हैं, किस स्टेज में हैं डेवलपमेंट की, उससे भी निर्धारित होगा कि आपके डिसीजंस आपके लिए सही और गलत क्या होगा। दूसरा, आपका तर्क उसी तरह का होगा। जो रीजनिंग या थिंकिंग प्रोसेस लगती है डिसीजन लेने में सही और गलत के, उसको रीजनिंग कहते हैं। तो आपका जो तर्क है वो किस पे बेस्ड होगा, कॉग्निटिव मैच्योरिटी पे। तो ये ध्यान रखिएगा, इसमें घुमा देता है क्वेश्चन। चलिए समझते हैं हम फटाफट से, छोटी छोटी चीजें जो जो एक्स्ट्रा में याद आती जाएंगी मैं बताते हुए चलूंगी। अच्छा, इनकी थियरी है मॉरल डेवलपमेंट की। मॉरल डेवलपमेंट का सिंपल मतलब होता है सही और गलत के कुछ सिद्धांत। सही गलत को पहचानना क्या है, नैतिकता है कि राइट टर्न लें के रॉन्ग टर्न लें, लेफ्ट लें के राइट लें, ये क्या है, नैतिकता है। इन्होंने अपने प्रयोग में केवल पुरुषों को लिया, यानी ये जेंडर बायस थियरी है, ऐसा कोहलबर्ग की ही स्टूडेंट कैरल गिलिगन ने कहा, अभी भी जीवित हैं और कोहलबर्ग ने सुसाइड कर लिया था if I am not wrong, but वो मैटर नहीं करेगा। यहाँ याद रखना है आपको कि कैरल गिलिगन, कैरल गिलिगन एक महिला है और इनकी स्टूडेंट है, उन्होंने कहा कि ये थियरी जो है वो फेमिनिस्टिक पर्सपेक्टिव्स को, यानी नारीवादी नैतिकता का ध्यान नहीं रखती, कि जो फीमेल्स की मॉरलिटी है वो केयर बेस्ड होती है या वो इमोशनली भी थोड़ा सा चीजों में इन्वॉल्व होती हैं या केयरिंग एस्पेक्ट ज्यादा होता है, मेल्स की मॉरलिटी जस्टिस बेस्ड है। ऐसा एक तर्क आप भरपूर कई क्वेश्चंस देखेंगे पेपर में मिल जाएगा आपको। तो फेमिनिस्टिक पर्सपेक्टिव को इग्नोर किया गया इस थियरी में, ये इसकी एक आलोचना है कैरल गिलिगन के द्वारा की गई है। नैतिक तर्क यानी, और एक और चीज है कि ये क्या है, अभी इसमें लास्ट में तीन चीजें हैं इसकी आलोचना में जो आती हैं वो हम समझेंगे, लेकिन ये समझना जरूरी क्योंकि इस बार भरपूर क्वेश्चंस इनकी आलोचना पे आए हैं, इसलिए सबसे पहले यही लिखा हुआ है। अब नैतिक तर्क क्या होता है, यानी मॉरल रीजनिंग क्या होती है, मॉरल डिसीजन लेने के लिए, यानी आप फंसे हुए हैं कि पिताजी का साथ दें या अपनी माताजी का साथ दें, इसमें जो भी डिसाइड करना है आपको, उसमें जो थिंकिंग प्रोसेस लगेगी, जो भी तर्क लगेगा, उसको मॉरल रीजनिंग कहते हैं। ठीक, तो दुविधा एक एक चीज है मॉरल डिलेमा। कॉल कौन करता है इतनी रात को? मॉरल डिलेमा यानी आप दुविधा में हैं कि आप ये वाली स्ट्रीम चूज करें, ये वाला करियर चूज करें, लेकिन आपका दोस्त इसमें जा रहा है और आपको ये करना था बट उसके साथ भी रहना है, what ever what ever, इस तरह की बहुत सारी सिचुएशन हो सकती है। आप एक बोट में बैठे हुए हैं, ऐसी सिचुएशंस, ऐसी दुविधाएं, ऐसी कहानियां कोहलबर्ग ने अपने स्टूडेंट्स को सुनाई, और एक तरफ आपके पिताजी हैं, एक तरफ आपके पति है, या एक तरफ आपकी माताजी हैं और एक तरफ आपकी पत्नी है, तो आप किसको बचाएंगे? ये है दुविधा कि अब आप धर्म संकट में हैं या फिर क्या है, नैतिक दुविधा में है, डिलेमा में है कि आप क्या चूज करेंगे। उस डिलेमा में जो आप चूज करेंगे उस थिंकिंग प्रोसेस को मॉरल रीजनिंग कहा जाता है। एक बार फिर से समझ लीजिए, दो तीन चीजें हैं यहाँ पे जो हमने समझी हैं। सबसे पहले है मॉरलिटी यानी नैतिकता क्या है, तो सही और गलत के लिए जिन सिद्धांतों को हम यूज कर रहे हैं वो है मॉरलिटी, या कोई भी एक डिसीजन लेने के लिए सही और गलत के लिए कुछ सिद्धांत बने हुए हैं जिसको हम मॉरलिटी कह रहे हैं, और ये एज के साथ हमारा डेवलपमेंट होगा, कॉग्निटिव मैच्योरिटी मैटर करेगी, उस हिसाब से हमारी मॉरल डिसीजन होंगे। मॉरल डिसीजन लेने के लिए एक तर्क का हम प्रयोग करते हैं, उसको रीजनिंग कहते हैं, और ये रीजनिंग एज के साथ चेंज होती है। ठीक, तो मॉरल रीजनिंग के थ्रू, तर्क के थ्रू हम क्या करते हैं, डिसीजन मेकिंग हमारी होती है। भाई एक व्यक्ति है, अगर चोरी भी करेगा तो कुछ तो तर्क उसने खुद को दिया होगा कि अरे यार क्या हुआ। मान लीजिए एक मेड है और वो खुद को तर्क देती है कि मैं, इनके पास तो इतना पैसा है, मेरे जो काम, मेरे जो एम्प्लॉयर हैं इनके पास तो इतना पैसा है, मैं थोड़ा कुछ लेके भी चली जाऊंगी बिना बताए, तो क्या फर्क पड़ रहा है इनको। ये क्या हुआ, ये रीजनिंग है, ये चोरी करने की भी रीजनिंग देते हैं लोग खुद को। ये मॉरल रीजनिंग है। एक डिसीजन को या एक एक्टिविटी को करने के लिए आप कुछ ना कुछ तर्क, कुछ ना कुछ कहानी तो खुद को सुनाता ही है ना व्यक्ति। तो ये मॉरल रीजनिंग है जो हम डिसीजन मेकिंग में यूज करते हैं। ठीक।
और कई बार आप डिलेमा में फंसे होते हैं तब तो आप यूज करेंगे ही। डिलेमा क्या है? दुविधा। इनकी जो थियरी है ये दुविधा बेस्ड ही है। इन्होंने इतनी सारी डिलेमास बच्चों को सुनाई और टीन एज तक के बच्चे थे इनके पास, मतलब सैंपल में इस थियरी को, रिसर्च को प्रूव करते समय। तो दुविधा है, इन्होंने कई सारी दुविधाएं बच्चों को सुनाई अलग अलग, और उनसे उस दुविधा में फंसा करके कि अच्छा इधर जाना सही होगा या इधर जाना सही होगा, और इधर जाना सही होगा तो क्यों होगा, और उसके बेसिस पे ये पूरी थियरी बनाई गई। तो मल्टीपल डिलेमास इन्होंने दी, जिसमें से एक फेमस डिलेमा है हाइंस डिलेमा, यानी हिंज की दुविधा कह देते हैं हिंदी में, हाइंस डिलेमा। हाइंस डिलेमा में क्या है, उसकी वाइफ को यमराज लेने के लिए तैयार खड़े हुए हैं हाइंस की, और वो जो है बहुत ही खराब स्थिति में है कि अगर अगर दवा नहीं मिली, कोई डेडली डिजीज हो जाती है हाइंस की वाइफ को, जिससे उसकी जानलेवा बीमारी जिसको हम कहते हैं वो हो जाती है। अभी मैं हाइंस को दिखा देती हूँ, यहीं कहीं होंगे, यस। तो ऐसी बहुत सारी डिलेमास प्रस्तुत करते थे कोहलबर्ग, और कोहलबर्ग ने कहा है कि मॉरल डेवलपमेंट किससे होगा, तो ये थियरी कहती है कि मॉरल डिस्कशंस कराइए क्लासरूम में, चर्चा कराइए, उससे सही और गलत का जो सही समझ है सही और गलत की वो विकसित होगी। यानी चर्चा से भी बेहतर होगा आपका नैतिक विकास। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो ये हाइंस डिलेमा क्या है, ये है हाइंस और ये है उनकी धर्मपत्नी यानी वाइफ। ठीक, अब हाइंस को क्या चाहिए, हाइंस को वाइफ को बचाना है और पीछे यमराज खड़े ही हुए हैं, है ना, और ये कहना कि लेके तो जाएंगे, लेकिन हाइंस कह रहा है भाई दवा मिल जाए तो बचा लें हम, बाद में आ जाना कुछ साल। अब डेडली डिजीज है, पूरे शहर में एक ही व्यक्ति है जिसके पास वो मेडिसिन है या वो केमिस्ट है जिसके पास वो ड्रग है, दवाई है जिससे उसकी जान बच सकती है उसकी वाइफ की, हाइंस की। हाइंस जाता है उसके पास और वो कह रहा है दस रुपए में दवाई बनाइए, मैं बेचूंगा एक हजार में, सौ गुना ज्यादा प्राइस लूंगा, कर लो क्या कर लोगे, है ना। तो ये दस रुपए की दवाई को वो सौ रुपए में देने को तैयार है, भाई एटलीस्ट टेन टाइम्स तो दो मुझे, तब तो फायदा है, या हजार रुपए दो दस रुपए की दवाई के। तो ये कहता है यार वाइफ की जान चली जाएगी, उधार कर लो या फिर कुछ अपने साथी संगियों से मांग करके ले आता है, और जितना उसको फिफ्टी परसेंट का ऑफर देता है, दुनिया भर के ऑफर उसको देता है कि भाई इतने में काम चला लो, बाद में दे देना, ये कर लेना, है ना, पहले जान बचा लेता हूँ, ये कर लेता हूँ। वो कहता है नहीं नहीं, मैंने तो इन्वेंट किया दवाई, ऐसे कैसे हल्के में ले लेंगे, दिस इज बिजनेस, ऐसा कह रहा है वो। वो मीम है ना आजकल जो चलता है। फाइनली हुआ क्या कि वो मानता नहीं है, वो व्यक्ति मानता नहीं है, जो केमिस्ट वाला है, जो दवा देने वाला व्यक्ति है, वो कहता है मैं तो दूंगा नहीं, मुझे तो इससे पैसे बनाने हैं, कुछ भी करो पैसा पूरा दो, नहीं तो जाओ मजे करो, है ना। अब हाइंस क्या है, हम्म।
ये देखो नेहल अहमद ऑफिशियल कहना टाइम से आइएगा, है दस मिनट बाद शुरू की थी हमने, दस मिनट तो लग जाते हैं यार कई बार शुरू करने में, है टाइम नहीं है क्या स्टूडेंट्स का, है मजबूरी में बिठा के रखे हैं आपको, कैसी बातें करते हैं, है बाद में देख लीजिएगा रिकॉर्डेड क्लास। देखिएगा दुखी लोग हैं कई, तो इनको कोई टेंशन नहीं है, इतना क्यों गर्म हो रहे हैं। तो अब हाइंस है दुविधा में कि एक है राइट और एक है लेफ्ट, एक तरफ है राइट एक तरफ है लेफ्ट। रास्ते की बात हो रही है, राइट सही और गलत वाला राइट नहीं, कि या तो मैं वाइफ को बचा लूं, चोरी कर लूं रात को आकर के इसको दुकान तोड़ करके ब्रेक इन करूं और ले जाऊं, या फिर चोरी ना करूं और मरने दूं वाइफ को। अब नेचुरली ये बहुत ही मुश्किल होता है कि आप मरने दें, तो हाइंस ने चोरी कर ली और फिर बच्चों से पूछा गया क्या बच्चों हाइंस की चोरी करना सही बात थी या नहीं थी? अपनी पत्नी की जान बचाने के लिए हाइंस ने जो चोरी की क्या वो सही था? अब कुछ बच्चे कहेंगे हाँ जी सही था क्योंकि वो केमिस्ट की गलती थी। कुछ बच्चे कहेंगे कि नहीं उसको तो सरेंडर कर देना चाहिए था अपने आप को चोरी करने के बाद, तो गलत किया। अलग अलग तरह के लोग। कुछ बच्चे कहेंगे कि पनिशमेंट मिलेगी हाइंस को इसलिए उसको चोरी नहीं करनी चाहिए। बच्चों को फर्क नहीं पड़ रहा हाइंस गलत कर रहा है सही कर रहा है, उसको पनिशमेंट से मतलब है बच्चे को, तो वो पहली स्टेज में है। कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं सरेंडर कर देना चाहिए, तो वो फोर्थ स्टेज में हो सकते हैं। तो इस तरह से इन्होंने अलग अलग स्टेजेस दी इस डिलेमा के आधार पे, ऐसी बहुत सारी डिलेमास दी गई। अब आते हैं, इन्होंने ये सारे डिलेमा का निचोड़ निकाल करके तीन स्तर हैं या तीन लेवल हैं जिसमें सिक्स स्टेजेस हैं, यानी हर एक लेवल पे दो दो स्टेजेस दी गई। सबसे पहला लेवल है प्री ऑपरेशनल यानी पूर्व परंपरागत। पूर्व परंपरागत क्या कहानी है देखते हैं। प्री ऑपरेशनल, ऑपरेशनल की आदत हो रही है, प्री कन्वेंशनल, इसमें कन्वेंशन वर्ड बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि कन्वेंशन का मतलब है सोसाइटी या ट्रेडिशंस। प्री कन्वेंशनल या परंपराएं। एक लेवल है आपका सिर्फ कन्वेंशनल, क्योंकि प्री हट गया अभी कन्वेंशनल है ये, यानी परंपरागत अवस्था हो गई। लेवल की बात हो रही है, हर एक लेवल पे दो दो स्टेजेस हैं, यहाँ पे भी दो स्टेजेस होंगी, फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज। यहाँ पे इस लेवल की पहली स्टेज, लेकिन वैसे थर्ड और फोर्थ स्टेज हो जाएंगी। और तीसरा लेवल है पोस्ट कन्वेंशनल, यानी कन्वेंशंस के परे, ट्रेडिशंस के परे, परंपराओं के परे, ठीक, पोस्ट कन्वेंशनल लेवल, ठीक है जी। अब इसमें फिफ्थ और सिक्स्थ स्टेज होंगी क्योंकि हर एक लेवल पे दो दो स्टेजेस हैं। तो टोटल स्टेजेस अगर पेपर में पूछी जाए आप कहेंगे पांच और एक छह स्टेजेस हैं, अगर लेवल यानी चरण पूछे जाएं तो तीन हैं, ठीक। अब मुख्य जो अंतर है ये जनरली, वैसे इसमें एज वेरिएशन मिलता है अलग अलग बुक्स में, अलग अलग रिसोर्सेज में आपको मिल जाएगा, लेकिन ये सबसे ज्यादा ऑथेंटिक है जो चलता है। चार से दस ये प्राइमरी वाले जो बच्चे होते हैं। फिर अगर हम बात करें, ये है आपका पहला प्री कन्वेंशनल लेवल, दस से तेरह और थर्टीन एंड अबव जो है आपके वो पोस्ट कन्वेंशनल, उत्तर पारंपरिक में आएंगे। प्री कन्वेंशनल में एक सिंपल बात है कि बच्चे की मॉरलिटी लगभग जीरो है, वो कन्वेंशन से पहले ही है, अभी उसको बस डांट फटकार का फर्क पड़ रहा है, बाकी किसी चीज का नहीं। तो उसकी खुद की मॉरलिटी जीरो होती है, बाहर से एक्सटर्नली मॉरलिटी इंपोज्ड होती है बच्चे पे, बाहर से थोपी गई मॉरलिटी है। अगर हम बात करें इस चीज पे, खुद की कोई मॉरलिटी नहीं है, डर में या फिर पनिशमेंट में वो करेगा। कन्वेंशनल लेवल है वो ट्रेडिशनल सोसाइटी के अकॉर्डिंग चलेगा पूरी तरह से, क्योंकि सोसाइटी जरूरी है, इसलिए नहीं कि पनिशमेंट मिलेगी ही मिलेगी। क्या है, सोसाइटी के अकॉर्डिंग, कन्वेंशंस के अकॉर्डिंग, ट्रेडिशंस के अकॉर्डिंग चलेगा। कन्वेंशनल लेवल का मतलब ये है कि ट्रेडिशंस के अकॉर्डिंग चलेगा, परंपराओं के अनुसार चलेगा जो समाज में चल रहा होगा। पोस्ट है उसके सेल्फ चोजन प्रिंसिपल्स होंगे, खुद के द्वारा बनाए गए सिद्धांत होंगे जिनको वो फॉलो करेगा। तो ये अंतर है। यहाँ पे टोटली एक्सटर्नल है, अब वो पनिशमेंट ड्रिवन हो सकती है, रिवॉर्ड ड्रिवन हो सकती है। कन्वेंशनल में सोसाइटी ड्रिवन है और ये अथॉरिटी ड्रिवन माना जाता है इसको, या जीरो मॉरलिटी भी कई बार कह देते हैं कि भाई पहले स्तर में खुद की मॉरलिटी उसकी जीरो है, बाहर से इंपोज्ड है। यहाँ ट्रेडिशन या सोसाइटी और फिर यहाँ सेल्फ। फटाफट से समझेंगे। पहले ही स्तर पर जब हम देखते हैं पूर्व परंपरागत यानी प्री कन्वेंशनल लेवल, चार से दस साल, दो चरण हैं। दो चरण कौन से हैं फटाफट से समझेंगे। एक है पनिशमेंट एंड ओबीडियंस, जिसको आज्ञाकारिता और दंड अभिविन्यास कहते हैं। इनके कई नाम हैं बट इंग्लिश में याद रखेंगे, इंग्लिश में भी इवन इनके कई नाम हैं बट इंग्लिश में फिर भी हम याद रखेंगे। ओबीडियंस एंड पनिशमेंट ओरिएंटेशन, यानी बच्चे को कहा मानना है माँ बाप का, क्यों? क्योंकि पनिशमेंट मिलेगी इसलिए आज्ञा का पालन करना है। तो यानी इस थप्पड़ से बचने के लिए, थप्पड़ से ही डर लगता है यहाँ, प्यार व्यार की कोई बात नहीं है, ठीक। <laughs> तो तो अगर हम बात करें तो ये थप्पड़ से बचने के लिए क्या है, बात मानेगा मम्मी की। क्यों? क्योंकि दंड ना मिल जाए। हाइंस अगर चोरी कर लेता तो उसको जेल जाना पड़ता। इस बात का जिसको दुख है इसका मतलब वो स्टेज वन पे है। इसको इस बात का दुख नहीं है कि चोरी करना बुरी बात है, समाज में नहीं होनी चाहिए, किसी का हक मारा जाएगा, वॉट एवर वॉट एवर, ऐसा कुछ नहीं है। बच्चे का एक तर्क है, आपको सिर्फ तर्क देखना है पेपर में कि कहा क्या गया है। कि अगर हम बात करें तो ये जो तर्क है वो क्या है कि पनिशमेंट से बचना है, पनिशमेंट से बचना है। मैं pedagogy फोर की क्लास ली हूं, हाँ इनफ हो जाएगा केसीपी। देखिएगा अगर हम बात करते हैं किसकी, पनिशमेंट से बचने के लिए आज्ञा का पालन करना। आपने देखा होगा मम्मियां बात करना छोड़ देती हैं, अरे तुम मेरे बच्चे नहीं हो आज से, जाओ यहां से, है ना, अब तुमसे बात नहीं की जाएगी, तुमने मेरी बात नहीं मानी थी, अब पनिशमेंट मिल गई, मम्मी दो दिन तक बात नहीं कर रही, अगली बार बच्चा सेम चीज रिपीट ही नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि पनिशमेंट मिली है इसलिए आज्ञा का पालन करना है। तो दंड से बचने के लिए आज्ञा का पालन करना फर्स्ट स्टेज है, ठीक।
तो उसके लिए सही और गलत वो है जिसमें दंड ना मिले वो सही, और जिसमें दंड मिले वो गलत है, बाकी उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक, अगर किसी बच्चे को थोड़ी ज्यादा डिटेल में नहीं, नहीं जाते हैं। स्टेज टू है इसका mutual exchange, tit for tat वाली स्टेज, जिसको इंडिविजुअलिज्म एंड एक्सचेंज या पर्सनल रिवॉर्ड ओरिएंटेशन कहा जाता है। इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी से आते हैं। टिट फॉर टैट यानी जैसे को तैसा, जैसे को तैसा, tit for tat give and take की स्टेज है ये। यानी अगर मैंने तुमको पेन दिया है आज, तो कल तुमको भी अपनी इरेजर अगर जरूरत पड़ी मुझे तो बदले में देनी पड़ेगी। अगर मम्मी दुकान से दो रुपए का सामान मंगाए तो दो रुपए खुद की पॉकेट उसके लिए भी चाहिए, रिश्वत के रूप में जाने के लिए, कि मुझे क्या मिलेगा। तो वो सेल्फ इंटरेस्ट देखता है। यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हैं कि बच्चा अपना इंटरेस्ट देखेगा, सेल्फ इंटरेस्ट, कि स्वयं लाभ की अवस्था है ये, कि मुझे क्या मिलेगा बदले में। ठीक, my attitude will always be based how you treat me. ये कई लोगों का पुराने जमाने में क्या होता था, फेसबुक पे वो लगा के रखते थे लोग कवर पेज। हाँ देखो मैडम जी अभी भी कह रही हैं, इनकी भी मॉरलिटी ज्यादा आगे गई नहीं है। देखिएगा अगर हम बात करें तो इंडिविजुअलिज्म एंड एक्सचेंज, अब कई बार जीवन में ऐसा होता है कि हमें कुछ लोगों के लिए ये पॉलिसी का पालन करना पड़ता है, कुछ लोगों के लिए कोई पॉलिसी ही नहीं होती, डिपेंड करता है। तो individualism and exchange, personal reward orientation, tit for tat, you scratch my back and I will scratch yours and what's in it for me. अगर कोई भी एक काम है तो उसमें मेरे लिए क्या है, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या फायदा किसी चीज को करने में। अभी फायदा फायदा करते हुए हम लोग किसी का दो रुपए का फायदा नहीं करना चाहते आज की दुनिया में, ये गलत हो गया फिर तो। व्यक्तिवाद या ये क्या हो गया, नैमित्तिक अभिविन्यास है टिट फॉर टैट। इसमें एक क्वेश्चन आता है कि एक बच्चा है जो आपस में लड़ रहे हैं और उससे टीचर ने पूछा क्या हुआ कि मैडम इसने मेरी नोटबुक फाड़ दी थी कल, तो मैंने आज इसका पेन तोड़ दिया, पेंसिल तोड़ दी। या फिर एक बच्चा है जो कह रहा है आज अपना लंच शेयर करो क्योंकि मैंने भी तुमसे कल अपना टिफिन शेयर किया था। तो ये क्या हुआ, ये टिट फॉर टैट है कि अच्छा मेरे बर्थडे पे तो मैंने तुमको गिफ्ट दिया, तुमने दिया नहीं। ये बच्चों में बहुत चलता है, कॉमन है। तो ये सेकंड स्टेज हो गई आपकी। अब आता है, पहला लेवल कंप्लीट हो गया क्योंकि दो ही स्टेज है हर एक लेवल पे। अब दूसरा लेवल आता है कन्वेंशनल लेवल। कन्वेंशनल लेवल 10 से 13 वर्ष की आयु है, 10 से 13 वर्ष की आयु है। दो चरण इसमें भी होंगे, समझते हैं क्या कहानी है। ये आयु थोड़ी बहुत इधर उधर मिल जाएगी आपको, आयु बहुत महत्वपूर्ण नहीं है इस थियरी में, जितना महत्वपूर्ण ये समझना है कि कहानी चल क्या रही है और लगभग किस स्टेज में होगा बच्चा। तो इसमें थर्ड स्टेज है या सेकंड लेवल की पहली स्टेज है जिसको थर्ड ही कहते हैं। यहां से भी खूब क्वेश्चन आते हैं। Good boy nice girl orientation, अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास। इसमें बच्चा अप्रूवल के लिए काम करेगा, ऑनेस्ट भी है तो अप्रूवल के लिए है, प्रेज के लिए है, प्रशंसा के लिए है कि उसकी तारीफ की जाएगी, तो उससे कुछ भी करा लो, दिन भर धूप में भी खड़ा रहेगा यदि तारीफ मिले तो। ठीक, तो ये इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स या good boy nice girl orientation इसका नाम है।
कि वो ग्रेड ए लेकर के आया है बच्चा रिपोर्ट कार्ड में, क्योंकि मम्मी कहेंगी शाबाश मेरी बच्ची, तुम तो मेरी सबसे अच्छी बच्ची हो। ये क्या हुआ, ये आप, आपके पेरेंट्स आप पे गौरवान्वित महसूस करेंगे, प्राउड फील करेंगे यदि आप सच बोलते हैं। तो ये सारी चीजें जो भी अप्रूवल के लिए हैं, जो भी तारीफ के लिए हैं, जो भी प्रशंसा के लिए हैं, वो क्या है, इसी लेवल पे आएंगी। क्यों? क्योंकि इन नियमों से क्या होगा, आप एक वे में ढल जाते हैं समाज में, हार्मफुल नहीं होंगे किसी के लिए एटलीस्ट। अब इसके अपने फायदे नुकसान हैं। आगे बढ़ते हैं, अब आता है फोर्थ लेवल। अब थोड़ा थोड़ा आगे जाने की बात हो रही है, लॉ एंड ऑर्डर स्टेज, यानी मेंटेनिंग द सोशल ऑर्डर कह देते हैं इसको, या फिर लॉ एंड ऑर्डर की स्टेज कह देते हैं, कानून और व्यवस्था अभिविन्यास या अनुपालन। इसमें है क्या, रूल्स आर रूल्स, है ना, rules are rules, rules are rules. कैसे? आप स्कूल में जाते होंगे, अगर यूनिफॉर्म पहन के नहीं गए और आपका फ्रेंड है जो डिसिप्लिन इंचार्ज है, वो कहेगा बेटा तुम शूज नहीं पहन के आए हो, तुम टाई नहीं लगा के आए हो, चाहे तुम मेरे कितने भी अच्छे दोस्त हो, लेकिन तुमको पनिशमेंट मिलेगी, चाहे मेरे हाथ में है पनिशमेंट बचाना, बट पनिशमेंट तो मिलेगी। मतलब अगर आपने रेड लाइट ब्रेक की है तो हर हाल में या तो फाइन हो या आपको उसकी सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि अगर एक व्यक्ति रेड लाइट ब्रेक करेगा तो समाज में इसी तरह से नियमों का, नियमों की धज्जियां उड़ाई जाती हैं। तो ये क्या हुआ, रूल्स आर रूल्स, ठीक। अच्छा, इसमें मुझे एक और चीज याद आई है, अगर जैसे होते हैं ना कुछ लोग, चालान लगा है इसलिए वो रूल्स का पालन कर रहे हैं, हेलमेट इसलिए लगाया, ज्यादातर जनता का यही हाल है क्योंकि चालान ना कट जाए, वो पनिशमेंट एंड ओबीडियंस वाली ही स्थिति है उनकी, फिर अभी वो यहां नहीं होंगे। रूल्स इसलिए फॉलो करना है क्योंकि समाज में एक नियम बना रहे और रूल्स को बदला नहीं जा सकता, रूल्स आर फिक्स्ड, वो यही स्टेज है, फोर्थ स्टेज, ठीक। तो भाई सिंपल बात हो गई कि रूल्स को नहीं बदला जा सकता चाहे आप कोई भी हो। ये हुई बात, एक व्यक्ति रूल्स को तोड़ेगा तो सब तोड़ेंगे, ये फोर्थ स्टेज है, यहां से भी क्वेश्चन आता है। अब आता है थर्ड लेवल जो कि हाईएस्ट लेवल है, इसके बाद आपकी छुट्टी। देखिएगा, उत्तर पारंपरिक यानी पोस्ट कन्वेंशनल लेवल, उच्चतर आयु सीमा के बच्चे यानी थर्टीन एंड अबव, तेरह के ऊपर, फिर आप निकल ही जाते हैं स्कूल से उसके बाद। इसमें भी दो चरण हैं, इसको थोड़ा सा हायर लेवल कहा जाएगा उत्तर पारंपरिक में, क्योंकि सेल्फ चोजन प्रिंसिपल्स हैं, खुद के द्वारा निर्धारित मॉरलिटी यहाँ है, यानी इंडिविजुअलिस्टिक के आपके भी कुछ मॉरल प्रिंसिपल्स हो सकते हैं स्वयं के, बजाय कि डर से ना बने हुए हों। तो सेल्फ चोजन मॉरलिटी यहाँ होती है। सेकंड लेवल में सोसाइटी डिसाइड कर रही थी, फर्स्ट में तो बेचारे को जीरो मॉरलिटी थी, जिससे दंड मिल रहा है वो गलत, जिससे दंड ना मिले वो बढ़िया, यही सब कहानी थी। ठीक है जी, इतना शॉर्ट में क्यों जा रहे हैं, इसको शॉर्ट कह रहे हो या लॉन्ग कह रहे हो? बहुत बढ़िया, कमेंट्स अभी देखेंगे, सेशन के बाद में बात करेंगे आपसे, डोंट वरी। आपकी इजाजत हो तो एक घूंट पानी पी लिया जाए।
देखिएगा, अगर हम बात करें सामाजिक अनुबंध यानी सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन, ये फिफ्थ स्टेज है और लेवल थ्री की ये पहली ही स्टेज है। Social contract orientation and individual rights, fights नहीं होगा, हमारे टाइपिस्ट जी ने इसको फाइट्स बना दिया है क्योंकि उनको सीडीपी के सी से कोई मतलब नहीं है, उनको जो दे दिया जाए वो टाइप कर देते हैं, कई बार खुद से भी टाइप कर देते हैं, दैट्स ओके. इंडिविजुअल राइट्स, ठीक। तो सामाजिक अनुबंध, अगर आपको ऐसी गलती दिखे तो समझ जाइएगा कि कुछ तो कमाल किया है निखिल जी ने। देखिएगा, अगर हम बात करें स्टेज फाइव की तो social contract and individual rights. अब ये क्या है कि भाई समाज का एक नियम है, कॉन्ट्रैक्ट है, समझ में आता है, बट इंडिविजुअल के भी राइट्स हैं, तो यानी जरूरत पड़े तो नियमों में बदलाव किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है। इसीलिए देखते हैं हम कितने सारे कानून परिवर्तित होते रहते हैं टाइम टू टाइम। या फिर अगर हम बात करें तो आपके मान लीजिए जैसे अभी रेड लाइट की बात हो रही थी, तो रेड लाइट तोड़ना क्या है, खराब बात है, वहां पे आपको सजा मिलती ही मिलती। लेकिन यहाँ क्या है, इंडिविजुअल के कुछ राइट्स भी हैं, समाज का एक ऑर्डर है लेकिन राइट्स भी हैं। अगर आपको किसी की वो झूठ जो किसी की जान बचाने के लिए बोला गया हो झूठ नहीं होता, ये इसी इस तरह की बात है कि इंडिविजुअल के भी कुछ राइट हैं, एक्सेप्शन भी हो सकते हैं, या समाज की भलाई के लिए नियम बनाए गए हैं, अगर वो भला ना कर रहे हो तो उनमें बदलाव संभव है। तो ये क्या हुआ, इंडिविजुअल के राइट्स है भाई। अगर चार लोग ले रहे हैं रिश्वत, इसका मतलब ये नहीं कि आप देंगे। जरूरत पड़े किसी की जान बचाने के लिए तो आप अगर एम्बुलेंस में है तो रेड लाइट भी तोड़ के जा सकते हैं, या वैसे भी अगर आपको लगता है कि जान बचानी पड़ी तो एक्सेप्शंस कैन बी देयर, ऐसी बात इस स्टेज पे होगी। इसमें फिर आप देखते हैं लोग प्रोटेस्ट भी करते हैं, चीजें होती हैं कि कोई अगर लॉ पास कराना है, कोई घटना घट गई है, उस पर कोई नियम में बदलाव लाना है, संशोधन करना है, तो ये सारी चीजें यहाँ पे होती है क्योंकि इंडिविजुअल्स के भी अपने राइट हैं, समाज का तो एक ऑर्डर है ही। अब आती है हाईएस्ट लेवल ऑफ मॉरलिटी, जो लेस देन बहुत ही एक दो परसेंट लोगों में पाई जाती है, कि यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल अल्का, ये क्या है, सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत। यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल यानी व्यक्ति अपनी जान पर भी खेल जाएगा एक बड़ी मास पॉपुलेशन के लिए, उनके भले के लिए, या फिर जिन चीजों में, जिन सिद्धांतों में वो विश्वास रखता है रखता है उसके लिए। महात्मा गांधी, नेल्सन मंडेला, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, ये इस तरह के लोग हैं जिन्होंने मासेस के लिए अगर जरूरत पड़ी तो खुद को भी सेक्रीफाइस कर देंगे। तो सिर्फ अपनी लड़ाई नहीं है, मासेस की लड़ाई है यहाँ पे, या फिर आप जिन चीजों में सच में बिलीव करते हैं उनके अगेंस्ट जाने की लड़ाई है। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी? अब हम क्वेश्चंस तो नहीं करेंगे बट इन, इनका इनकी आलोचना एक बार देख लेते हैं, दो मिनट लगेंगी। आलोचना वैसे मैंने शुरुआत में आपको थोड़ी थोड़ी बता दी क्योंकि इस बार आलोचना बहुत आई है पेपर में और आलोचना हम करते हैं, लेकिन ये इस तरह से आप देख लीजिएगा इसको, ये याद रहेगी। तीन मुख्य आलोचनाएं हैं जिसमें से दो कैरल गिलिगन कहती हैं, एक तो है ये बायस्ड सैंपल्स हैं, यानी जेंडर बायस थियरी है। इसमें जितने भी सैंपल्स चर्चा के लिए, डिस्कशंस के लिए लिए गए वो सारे मेल सैंपल्स थे, यानी लड़कियों को इसका हिस्सा नहीं बनाया गया चर्चा का। तो लिंग रूढ़िबद्धता पाई गई इस थियरी में, फेमिनिस्टिक पर्सपेक्टिव को, केयर पर्सपेक्टिव को, नारीवादी परिप्रेक्ष्य को शामिल नहीं किया गया। कौन कह रहा है ऐसा? कैरल ग्लिगन कह रही हैं, कैरल ग्लिगन कह रही हैं। ठीक है जी बात। हाइपोथेटिकल सिचुएशंस हैं, यानी इमेजिनरी सिचुएशंस हैं। अगर देखा जाए कि मतलब कुछ हद तक आपने रीजन लगा लिया, अब आप मेरे से पूछें कि अच्छा जी आप तो मैडम कभी झूठ नहीं बोलती, कि जी हाँ नहीं बोलती। अच्छा जान पे बात आई तो बोलेंगी? मैंने कहा नहीं। एक दिन जान पे बात आई, मैंने फटाफट से बोल दिया। तो ये क्या है? ये हाइपोथेटिकल सिचुएशन है कि इमेजिनरी सिचुएशंस हैं। जब ग्रुप में बिठा करके क्वेश्चंस पूछे गए या बातें हुई या चर्चाएं हुई तो किसी ने कुछ भी कह सकता है, कोई भी, लेकिन रियलिटी में जब सिचुएशन आएगी तो क्या वो व्यक्ति वैसा करेगा या नहीं, तो ये तो तभी पता लगेगा। तो इस बात पे भी इसकी आलोचना हुई इस थियरी की कि भैया इमेजिनरी सिचुएशन है, एक रूम में बैठ के क्या जाता है, कितनी सिद्धांत की बातें कर लो, रियलिटी में जब अप्लाई करने की बात आएगी तब देखा जाएगा। ठीक। फिर है not applicable in all cultures. Gilligan कह रहे हैं कि भाई सभी संस्कृतियों पर लागू नहीं होती। दुनिया भर में, भारत में जो चीज सही है वो कहीं गलत हो सकती है, जो कहीं गलत है वो यहां सही हो सकती है। तो संस्कृति का भी डिफरेंस आएगा सही और गलत के आधार पे, है ना। कहीं पर शॉर्ट्स पहन के घूमना एकदम नॉर्मल बात है, कहीं इस बात पे भी दंगे हो सकते हैं। तो सबकी नैतिकता का भी अलग अलग पैमाना है या संस्कृतियों का प्रभाव पड़ता है सही और गलत के चुनाव पर। इतनी बात क्लियर है या कुछ और पूछना है तो बता दीजिए, है ना। कोई कह रहा आप तो हमेशा गुड गर्ल ही रहे होंगे, लगता है आपको देता है ना। अभी एक एक कोट है जो चलता है कि good girls don't make history, bold ones do, या फिर हम्म खैर देखिएगा, हाँ इतने तो तूफान नहीं, ठीक है छोड़ो यार मेरी मॉरलिटी छोड़ दो, बट हाँ ठीक ठाक ही <laughs> चीजें हैं, है ना। तो गुड और बैड में अगर हम फंस के रह जाएंगे फिर तो कोई भी जीवन में या दुनिया में परिवर्तन नहीं आएगा, अगर आप सिर्फ good boy good girl orientation में रहेंगे तो, है ना। तीन दिनों से इतना इंपॉर्टेंट डिस्कशन कर रहे हैं, कुछ लोग फालतू कमेंट कर रहे हैं। प्रभा देखो कुछ लोग हमेशा रहेंगे। अब ये इतना इंपॉर्टेंट फ्री डिस्कशन हो रहा है, बैचेस में आइए आप, कोई फालतू बकवास नहीं करता, सब तमीज से पढ़ते हैं। यहाँ पे भी मेजोरिटी लोग बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, लेकिन कुछ लोगों का दिमाग में दर्द हो जाता है, जैसे इतनी भारी भारी होती है बातें, उनको लगता है कमेंट में कुछ भी कहानी लिखना शुरू कर दो, ठीक है ना। मिनी रावत कह रहे हैं मुझे तो बिल्कुल नहीं लगता। चलिए खैर, अच्छा इस पे क्वेश्चन आता है एक फिफ्थ लेवल को लेकर के कि एक व्यक्ति है जो ये कहते हैं कि मैं ऐसी गवर्नमेंट को इनकम टैक्स पे नहीं करूंगा जो चोरी करती है टैक्स की, या फिर मतलब जिसका सही उपयोग नहीं हो पाता, वो डैम्स बनाने में बेफिजूल में पैसे उड़ा देती है, तो वो फिफ्थ लेवल है। उसमें स्टेज नहीं पूछेगा लेकिन फिफ्थ लेवल है, ठीक। और <clears throat> ये बेसिक बात हुई आपकी।
वो इंडिविजुअल राइट्स को परफॉर्म कर रहे हैं, अगर देखा जाए तो वो फिफ्थ लेवल होगा और थर्ड लेवल है आपका और फिफ्थ स्टेज है, ठीक है, फिफ्थ स्टेज होगी, बट वो लेवल के हिसाब से पूछता है। तो आपको लगे जैसे कुछ बदलाव की बात हो रही है, कोई व्यक्ति अड़ा हुआ है तो थर्ड लेवल। चलिए अब कल मिलेंगे, और कल मिलेंगे, कल नौ बजे मिलेंगे। कल नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, और हम क्या करने वाले हैं कल आपकी आरटीई इंक्लूसिव एजुकेशन, ये सब हम करेंगे। फिर उसके बाद हम क्वेश्चंस पे आएंगे, और पेपर से एक हफ्ता पहले, क्योंकि आपको नोट्स तो सारे मिल जाएंगे उससे पहले, एक हफ्ता पहले हम फिर बाकी सब्जेक्ट्स की मैराथन लगाएंगे, क्योंकि अभी ऑफलाइन क्लासेस भी हैं, केवीएस के भी बैच स्टार्ट हो रहे हैं, तो थोड़ा सा अभी बीच में पॉज लेंगे मैराथन सेशंस के। शाहिद हसन कह रहे हैं मैम मेरा सीटेट फॉर्म में इमेज डिस्क्रिपेंसी आया था और उससे करेक्ट नहीं कर पाया, क्या मेरा एडमिट कार्ड आएगा, प्लीज़ बताएं मैम, बहुत डिप्रेस्ड हूँ। अब तो मुझे लग रहा है डेट भी निकल गई होगी उसकी करेक्शन की। यार अब देखो इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, ये ऐसी वाली स्थिति है, बहुत कम चांसेस है आए, हो सकता है आए भी, तो फिफ्टी फिफ्टी कहेंगे इसको, बहुत कम भी नहीं कहेंगे, ठीक है। गुरमीत कह रहे हैं मैम आपकी पेन वाली बात सुनकर मेरा ट्विंस ट्विन बेबीज ने मेरे बारह पेन पर साइंटिस्ट बन गए हैं और मना करने पर आपकी वीडियो दिखाते हैं मुझे, देखो मम्मा। गुरमीत उनको कहिएगा कि ठीक है, उनको दो, तो अपने नहीं, उनके स्पेशल अपने उनके लिए पेन ला के दो और अपने पेनों की रक्षा करो, है ना, तो वो होगा। देखो हर चीज का every action has equal and opposite reaction ना, तो ऐसा तो होगा ही ऑफ कोर्स, ठीक है ना। तो कुछ नुकसान तो झेलना ही पड़ता है माँ बाप को, या फिर बच्चों को कुछ और दे दीजिए, है ना। और आकाश अहिरवार कह रहे हैं मैम इंग्लिश pedagogy में प्रॉब्लम आ रही है, how can I improve my score in this subject. Notes एक बार पढ़िए और क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए, तीसरा और कोई रास्ता नहीं है। या टॉपिक्स, तीसरा रास्ता वही हो सकता है जो आप प्रीवियस ईयर करेंगे, वहीं से जो नए टॉपिक लगे उनको ढूंढ के पढ़ते जाओ। शेरिन शीन क्या कह रहे हैं मैम वर्किंग मेमोरी टाइप वाला टॉपिक भी समझा दो प्लीज, लास्ट टाइम एग्जाम में आया था। ठीक है समझा देंगे, वो तीन टाइप की मेमोरी समझा देंगे, डोंट वरी. चलिए ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए childhood and growing up Lakshmi की बुक सफिशिएंट रहेगी या कोई और बुक उसके साथ ऐड करनी पड़ेगी? यार हर्ष वशिष्ठा वशिष्ठ ये तो ये कोई लोकल बुक है I think, मतलब लोकल मीन्स जो लोकल राइटर्स हैं, इंडियन राइटर्स की होती है। मुझे इसके बारे में आइडिया नहीं है कि आप कौन सी बुक के बारे में ये बात कर रहे हैं। अगर आप ऑथेंटिक बुक्स पढ़नी चाहते हैं तो बहुत सारी हैं आपकी। इवन सीटेट के लिए तो मत ही पढ़ो ना यार, सीटेट के लिए बुक ही नहीं पढ़नी है आपको, स्पेशली चाइल्ड डेवलपमेंट ये नोट्स दिए हैं इतना पढ़ लो यार, प्रीवियस ईयर कर लो, क्यों चक्कर में पड़े हो। चलो खैर आज के लिए इतना ही रखते हैं। ऑफलाइन क्लास में मिलेंगे संडे को और कल मिलेंगे उससे पहले तो नौ बजे। टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद आपका। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके कमेंट में अपने विचार आप बता के जाइएगा। गुड नाइट, धन्यवाद। जो।